सब्सक्राइब नहीं किया है तो चनल को सब्सक्राइब और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा दोफतो नमस्कार बहुत बहुत श्वाकत करता हूँ मैं अनिकेद गश्वामी अपने यूटिव चनल पे दोफतो नमस्कार बहुत बहुत स्वाकत करता हूँ मैं अनिकेद गोष्वामी अपने यूटीव चनल पे तो वो कैसा रहा है सभी रिपोर्ट जो है वो लागातार हम इस यूटीव चनल के बाद दम से प्रोबाइड कराएंगे दोस्तों दोनों ही टीमों के बिज जो है वो देखना होगा कैसा मैश देखने को मिलता है हाला कि ये नकाउट मुकाबला है और जो भी टीम इस मैश को जीते में से जो भी टीम जीते है वो सिड्नी सिक्सर्स के साथ जो है वो दो फरवरी को चैलेंजर मुकाबले को खिलेगी और उस मैश में जो भी टीम जीतेगी वो पर्त इस कोचर्स के साथ जो है वो फाइनल खिलती हुई दिखाई देने वाली है दोस्तों तो नीची तोर पर ए प्सले बुकाबले को भुल कर जो है इस मैस में उतरने की प्रयास जरूर करेगी और देखना होगा कि क्या इस मैस को कौन से टीम जिती है बात करें Melbourne Renegades की टीम की दोस्तों तो Melbourne Renegades की टीम इस से पहले पिसले मैच की बात करें तो पिसला मैच Melbourne Renegades की टीम ने Adelaide Strikers के साथ खेला था और उस मैच को 6 विक्टों से Adelaide Strikers से जीता था Melbourne Renegades की टीम की बात करें उस मैच में हलाखी मेलबॉन रेनिगेर्स की तीम की तरब से मंटिन गप्टिल ने 8 तरण बनाये थे सौन मार्स ने जीरो, शाम हारपर ने एक, एरून फिन्स ने 63, मैथू क्रिस्टली ने 25 और जोनाथन वेल्स ने नबाद 20 रनों के संदार पारी खिली थे वही गिंदबाजी में देखा जाए मेलबॉन रेनिगेर्स की तीम की तरब से तो टॉम रोजर्स ने 4 अपर में 12 रन देकर एक बिकेट, कैन डिचर्सन को एक बिकेट मिला था, विल्स सदर्लेंड जो है वो 4 अपर में 42 रन करद से किये थे, कोई बिकेट नहीं मिला था, कोरी रोखेल को एक बिकेट मिला था, फवाद अहमद को तीन बिकेट मिला था, मैथू क्रिस्टली को, जो है वो कोई बिकेट मिला नहीं था दोस्तों, तो आज केस में अश्वभी आपको मेलबॉन एलिगेट्स की टीम की तरब, शेमर्टिन, गब्तिल और शेमहर पर गे जोड खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं, साथवे पैदान पे देखा जाए, तो रोखेल खेलते हुए दिखाई देंगे, आठवे पैदान पे विल सदरलेंगे, नवे पैदान पे कैन बिचर्सन, दसवे पैदान पे टॉम रोजर्स और एक रहवे पैदान पे फवाद अहमद जो है वो खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं दोस्तों वही बात कर लेते हैं दूसरी तरफ ब्रिस्पेन हीट की टीम की दोस्तों तो ब्रिस्पेन हीट की टीम जो है वो पिसला मैच जो है अपना जो खेला था उस मैच में कहीं न कहीं कहें दोस्तों तो ब्रिस्पेन हीट की टीम ने आठ रनों से जीता था DLS मैथट के हिसाब से Sydney Thunder की टीम से क्योंकि Brisbane Heat ने 203 डनों का 204 स्कोर खणा किया था और उस टारगेट को चेस करते हुए 6.5 अभरों में Sydney Thunder की टीम ने 52 डन बना लिये थे और DLS मैथट के हिसाब से आठ रनों से Brisbane Heat की टीम ने जीत लिया था दोस्तों पिछले मैच में हला की Brisbane Heat की टीम के दरब से Joshua Brown ने तीन रनों बनाया थे उश्मान क्वाजा निनाबाद संदार बहतरीन बल्लेबाजी की ती और 55 गंदो पर 10 चोके और रनों के संदार बल्ली किल के लिती मोन्नोस लमचे ने 48 गंदो पर चोके और पिसले मैंस में तो कहीन कहीं मिचल नियासर ने एक दस मेंलों पांच वरम नौरन खराच किया था जॉंसन ने दो अबरो में 23 गाजली ने एक उबरो में तीन दन देकर एक बिगेट मैथो कोहनमें ने एक उबरो में 10 मिचल शुप्षन जो है वो एक उबरो में 5 रन खर्चे करते हुए दिखाई दिये थे दोस्तों तो आज के इस मैच में भी हमें ब्रिस्पेन हीट की टीम की तरब से जोश्वा ब्रोन और उश्मान ख्वाजा की जोड़ी जो है वो ओपनिंग करते हुए दिखाई दे सकते हैं मॉनूस लमचेंड जो है आपको तीसरे पैदान पे खिलते हुए दिखाई दे सकते हैं चोथे पैदान पे आपको मैट रैंचों खिलते हुए दिखाई दे सकते हैं पाचवे पैदान पे जैमी पियर्सन जो है वो खिलते हुए दिखाई दे सकते हैं जोसतों तो तेज गनभाजी का जिम्मा आपको जॉंसटर और मैसल नेयाशर के साथ जरम करते हूए दिखाए देंगे वह सपिनकों के साथ रेंचो और लंचेन जो है जहाँ पर इस पिन दाजिका जिम्मा संब्धागे देंगे दूसरी सिंस पे放心 कन दाजिके प्रोचर्स जो है वो दिखाई देंगे और कहीं न कहीं दोस्तों जहाँ पर मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम थोड़ी सी यहाँ पर मजबूत इस्थिती में दिखाई दरी है हाला कि बात करें दोस्तों ग्राउंड की तो दोकलेंड्स स्टेडियम में यह मैच खेला चा रहा है और अभी तक इस ग्राउंड पे 69 मैच इसे पहले खेले गए हैं और इन 69 मैचों में कहीं 28 मैच जो है वो पहले बैटिंग करने वाली टीम न जीता है वही 31 मैच जो है वो से तामन डन बनाया था 10 बिक टोकन अकुषान पे वही स्कोरिंग पैटर्न की बात कर दो तो तो 150 की नीचे जो है इस ग्राउंड पे 16 बार बनता हुआ दिखाये दिया है 150 से 179 की बीच 21 बार इस ग्राउंड पे बना है वही 170 से 189 की बीच 15 बार बना है और 190 के ऊपर भी आप बार बनता हुआ दिखाये दिया है तो कुल मिलाकर अच्छा ग्राउंड रहता है दोस्तों एबरेजी स्कोर आपको 160 के करीव रहता है तो कहीं न कहीं आपको पहले बैठिंग करने बारी टीम भी अच्छी खासी बल्ले बादी कर सकती है और यहाँ पर आपको बताना दोस्तों कि अगर 170 से 180 रन डोकलेंड स्टेडियम में बनते हैं तो एक बढ़िया मुकाबला हमें देखने को मिल सकता है दोनों ही टीमों के दरव्यान हाला कि अभी तक जो है जितने भी मैच्छे खेले गए हैं इनमें अधिकतर मुकाबले में जो है वो टार्गेट जो है चेस होता हुआ दिखाए दिया है और देखना होगा कि क्या आज के इस मैच में टार्गेट को चेस कर पाने में शफल हो पाती है या नहीं दोनों ही टीमों में से कौन सी टीम आखिरकार गिंद बाजी या फरबले बाजी करते हैं उनके लाँ बात करें वेदर अपडेट की करीब तापमान जो है आपको देखने को मिल सकता है आज के इस मैच की बात कर जाए उनके लाँ बात करें पीज रिपोर्ट की तो आपको जो है स्पीनर्स को इस क्राउंड पे कहीं न कहीं बहुत ही कम नमात्र के बराबर इस पिन यहाँ पर देखने को मिलते हैं हलागे ते इसमें हीट के सामने कैसी performance करते हुए दिखाई देती है दोस्तों उनके लाबात करें winning percentage की तो आज के मैच में हमें जहां तक लग रहा है कि Melbourne एनिगेट्स की टीम इस मैच को जित सकती है हाला कि कहना बड़ी मुश्किल है क्योंकि दोनों ही टीमे तीसरे और चौथे पैदान जो है वो इस tournament में जो है शमापन अपने आपको किया है और अगर इस मैच को जो भी टीम जीतेगी वो challenger मुकाबले को जो है challenger मुकाबले में Sydney Sixers के शामने जो है वो भिरती हुई दिखाई देगी और देखना होगा कि क्या इस मैच को जीत कर Sydney Sixers के साथ जो है वो देंगे Melbourne Renegades की टीम में वही जेवी पियर्सन जो है विकेट किपिंग का जीमा जो है वो शम्हालते हुए दिखाई देंगे Brisbane Hit की टीम में दोस्तों उनके लावाद करें बल्ले बाजों की तो बल्ले बाजों में ओश्मान क्वाजा पिसले मैस में शुरान मेरनों की संदार पारी के लिती जोश्वा ब्रोन तेस्तरार बल्ले बाजी करते हुए दिखाई देते हैं और मैट रैंसो जो है आपको बल्ले बाजी करते हुए दिखाई देंगे Brisbane Hit की टीम में वही दूसरी तरफ Melbourne Renegades की टीम में सैम हरपर, मर्टिन गप्टिल, जोनातन वेल्स और एरुन फिंच जो है वो आपको बल्ले बाजी करते हुए दिखाई देंगे कहीं न कहीं कहें जहां पर आज के इस मैस में Melbourne Renegades की टीम में दोस्तों, दूसरी तरफ देखा आल राउंडर्स की बात कर लेते हैं, तो आल राउंडर्स की लिस्ट में आपको Will Sutherland जो है वो खेलते आल राउंडर्स करते हुए ब्रिस पैन हीट की टीम में दोस्तों, उनके लाँ बात करें यहां पर गेंद बाजों की, तो गेंद बाजों में आपको स्पॉंचर जोंचन, लेफ्ट टाम फास्ट मिडियम, तेज गेंद बाज, बहुत ही लाजवाब गेंद बाजे, मिचल अहमद और रोखेली जो है, वो सभालते हुए दिखाई देंगे दोस्तों, तो इस करो या मरो के मुकाबलों में देखना होगा कि क्या, जहां पर आज के मैच में कौन सी टीम जित्ती है, ब्रिसमेन हीट की टीम जित्ती है, जा फिर रेनिगेट्स की टीम इस मैच को जित्त कोमेंट्स पोक्स में अपनी राय जो है, वो लिखना देना ना भूलेगा, और चैनल पे भी नए हैं, दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना विडियो को लाइक नहीं किया है, दोस्तों, मकाबला जो है, हलाकि अच्छा देखने को मिलने वाला है, दिलचस्पर जो है, हम बिग बैस लिग 2022 थे इसके नोकाउट मुकाबले को फीर एक पार हम आप सभी को लेकर हाची रहो चुके हैं दोस्तों और इस मैस से जोड़ी पलपल की रिपोर्ट जो है हम आप सभी को साथ प्रोबाइट कराएंगे जैसे कि पीछ रिपोर्ट हो ग्राउन रिपोर्ट हो जा फिर पिसले मैस में दोनों ही टीमों का प्रोबेंट जो है वो कैसा रहा है सभी रिपोर्ट जो है वो लगातार हम इस यूटीब चनल के बाद देम से प्रोबाइट कराएंगे दोस्तों दोनों ही टीमों के विज जो है वो देखना होगा कैसा मैस देखने को मिलता है हाला कि ये नोकाउट मुकाबला है और जो भी टीम इस मैच को जीतेगी वो आगे जो है वो जाएगी और जो भी टीम इस मैच को हारेगी दोस्तों वो सीधे जो है वो बाहिर का रास्ता देखती हुई दिखाई देगी क्योंकि आगर मेलबॉन रेनिगेट्स और बिर्शमेन हीट की टीम में से जो भी टीम जीती है वो सिड्नी सिक्सर्स के साथ जो है वो दो फरवरी को चैलेंजर मुकाबले को खिलेगी और उस मैच में जो भी टीम जीतेगी वो पर्त इस कोचर्स के साथ जो है वो फाइनल खिल तीवी दिखाई देने वाली है दोस्तों तो नीची तोर पर एक बढ़िया मैच जो है वो हमें देखने को मिलने वाला है और देखना होगा कि क्या इस रोमांच चक और शंदार मुकाबले में किसका पल्ला भारी लगता है हाला कि मेलबॉन रेनिगेट्स और ब्रिस्पेन लगते हैं दोनों ही अपने पिसले मुकाबले भूल कर ऋए मैच में उतरने की प्रJures क्या जरूर करेगी और देखना होगा कि क्या इस मैच को कौन से टीम जिती है बात करें मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम की दोस्तों तो मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम इस से पहले पिसले मैच की बात करें तो पिसला मैच मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम ने एडिलेज स्ट्राइकर्स के साथ खेला था और उस मैच को 6 विक पो से एडले स्प्राइकर से जीता था मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम की बात कर जा है उस मैच में हलाकि मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम की तरब से मंटिन कप्टिल ने 8 तरण बनाये थे सौन मार्स ने जीरो, शाम हारपर ने एक, एरुन फिन्स ने 63, मैथू क्रिस्टली ने 35 और जोनाथन वेल्स ने नबाद 20 रनों के संदार पारी खिली थे वही गिंदबाजी में देखा जाया, मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम की तरब से तो टॉम रोजर्स ने 4 अपर में 12 रन देकर एक बिकेट, कैंड बिचर्सन को एक बिकेट मिला था विल्स सदरलेंड जो है, वह 4 अपर में 42 रन करद से कोई बिकेट नहीं मिला था कोरी रोखेल को एक बिकेट मिला था, फवाद अहमद को तीन बिकेट मिला था, मैथू क्रिस्टली को, जो है वह कोई बिकेट मिला नहीं था दोस्तो तो आज के इस में अश्वभी आपको मेलबोर एरिगेट की टीम के तरफ शे मर्टिन गप्तिल और शेम हरपर के जोड़ी ओपनिंग करते हुए दिखाई दे सकते हैं तीसरे पैदान पर शोन मार्स आ सकते हैं, चौथे पैदान पर आपको कप्तान एरून फिंच खिलते हुए दिखाई दे सकते हैं पाचवे पैदान पर जोनाथन विल्स जो है वह खिलते हुए दिखाई दे सकते हैं चटे पैदान पे आपको जो है वो मैथू क्रिस्टली जो है वो आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं साथवे पैदान पे देखा जाए तो रोखेल खेलते हुए दिखाई देंगे तो Brisbane Heat की टीम जो है वो पिसला मैच जो है अपना जो खेला था उस मैच में कहीं न कहीं कहें दोस्तों तो Brisbane Heat की टीम ने आठ रनों से जीता था DLS Method के हिसाब से Sydney Thunder की टीम से दोस्तों क्योंकि Brisbane Heat ने 203 रनों का 240 स्कोर ख़णा किया था और उस टारगेट को चेस करते हुए 6.5 अभरों में Sydney Thunder की टीम ने 52 रन बना लिये थे और DLS Method के हिसाब से आठ रनों से Brisbane Heat की टीम ने जीत लिया था दोस्तों मौनूस लमंचेन ने 48 गंदों पर 7 चोके और 2 गंदों चुमी चको की बदलत 73 रनों के संदार पारी खेली थे मैट फ्रेंचों ने 8 गंदों पर 1 चोके और 3 चको की बदलत 24 शैम हैन ने 2 गंदों पर 1 और जीमी पियर्सन ने 1 गंदों पर 1 रन बनाते हुए दिखाए यह दिया थे अला कि बात करें गंदाजी की पिसले मैंच में तो कहीं न कहीं मिचल नीयासिर ने 1 गंदों 5 अबरों नो रन खरद किया था जॉन्सन ने 2 गंदों परों में 23 वैजली ने 1 गंदों ने 3 दन देकर एक बिगेट मैथू कुहनमें ने 1 गंदों 10 मिचल शुप्सन जो है वो एक उब्रो में पांच रन खर्चे करते हुए दिखाई दिये थे दोस्तों तो आज के इस मैज में भी हमें ब्रिस्मेन हीट की टीम की तीम की तरब से जोश्वा ब्रोन और उश्मान ख्वाजा की जोड़ी जो है वो ओपनिंग करते हुए दिखाई दे सकती है मौनूस लवचेंड जो है आपको तीसरे पैदान पे खिलते हुए दिखाई दे सकते है चौथे पैदान पे आपको मैट रैंसो खिलते हुए दिखाई दे सकते हैं सिंह निल्टन के साथ मिखान आं सर जैन्स बाइसली का सिंह वह दूसरी दरह देखा जाए दो प palate हमाद ब बादी का 유ा को समहाइब ही प्रश्कृ क्रेस्टली के साथ और उनके साथ ढेंड हो कि Its जिमां जो है वो समथ ते हुए दिखाए देंगे मैं Tswar Qrestley के साथ और उनके साथ जो है रोखेल भी अच्छी किनबाजी करते हुए दिखाए देंगे वही तेज किनबाजी में विल्स अदरलैन और टॉम रोचर्स जो है वो दिखाए देंगे और कहीं न कहीं दोस्तों जहां पर मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम थोड़ी सी यहां पर मजबूत इसी तीमें दिखाई दरी है हलाकि बात करें दोस्तों ग्राउंड की तो डोकलेंड्स स्टेडियम में यह मैच खेला चा रहा है और अभी तक इस ग्राउंड पे 69 मैच इसे पहले खेले गए हैं और इन 69 मैचों में कहीं 28 मैच जो है वो पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है वही 31 मैच जो है वो सेकेंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है average score की बात करें first inning 160 का रहता वही high score इस crown पे Melbourne Renegades की team के द्वारा 222 run बनाय गया था 4 big token अक्सान पे वही low score जो है इस crown पे 57 run बनाय गया था 10 big token अक्सान पे वही scoring pattern की बात कर दो तो 150 की नीचे जो है इस crown पे 16 बार बनता हुआ दिखाए दिया है 150 से 179 की बीच 21 बार इस crown पे बना है वही 170 से 189 की बीच 15 बार बना है और 190 के उपर भी आपको इस crown पे 7 बार बनता हुआ दिखाए दिया है तो कुल मिलाकर अच्छा crown रहता है दोस्तों average score आपको 160 के करीव रहता है तो कहीं न कहीं आपको पहले बैटिंग करने बारी टीम भी अच्छी खासी बल्ले बादी कर सकती है और यहाँ पर आपको बजाना चाहूंगा दोस्तों की अगर 170 से 180 रन डोकलेंड स्टाडियम में बनते हैं उनके लाँ बात करें वेदर अपडेट की दोस्तों तो डोकलेंड स्टाडियम में यह मैच खेला जाने वाला है चांसे चरूर है कि 20% इस मैच में बारिस हो जाए हाला कि 45% हमेटी आपको देखने को मिल सकते है और 22 तसमरों 6 डिगरी के करीब तापमान जो है आपको देखने को मिल सकता है आज के इस मैच की बात के जाए उनके लाँ बात करें पीज रिपोर्ट की तो आपको जो है स्पीनर्स को इस क्राउंड पे कहीं न कहीं बहुत ही कम नमात्र के बराबर इस पिन यहां पर देखने को मिलते हैं हला कि तेज गिंदवाज उचाल से विकेट लेते हुए दिखाई दे सकते हैं तो आज के इस मैच पे तेज गिंदवाजो का ही बोल वाला हमें देखने को मिल सकता है और देखना होगा कि क्या आखिरकार इन जहां पर मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम जो है वो ब्रिस्पेन हीट के सामने कैसी पुफोर्मेंस करते हुए दिखाई देती है दोस्तों उनके लाबात करें विनिंग परसेंटेज की तो आज के मैच में हमें जहां तक लग रहा है कि मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम इस मैच को जित सकती है हाला कि कहना बड़ी मुश्किल है क्योंकि दोनों ही टीमें तीसरे और चौथे पैदान पे जो है वो इस टूनामेंट में जो है शमापन अपने आपको किया है और अगर इस मैच को जो भी टीम जीतेगी वो चैलेंजर मुकाबले को जो है चैलेंजर मुकाबले में सिडनी सिक्सर्स के शामने जो है वो भिरती हुए दिखाई देगी और देखना होगा कि क्या इस मैच को जीत कर 76ers के साथ चैलेंजर्स मुकाबले में कौन सी टीम जाती हुए दिखाई देती है उनके लाव बात करें यहाँ पर विकेट कीपर की तो विकेट कीपर की लिस्ट में आपको शैम हारपर जो है विकेट कीपिंग करते हुए दिखाई देंगे मेलबॉन रेनिगेट की टीम में वही जेवी पियर्सन जो है विकेट कीपिंग का जिम्मा जो है वो शम्हालते हुए दिखाई देंगे Brisbane Heat की टीम है दोस्तों उनके लावाद करें बल्ले बाजों की तो बल्ले बाजों में उश्मान क्वाजा पिसले मैस में 94 रणों की संदार पारी कहले थी जोश्वा ब्रोन 13 बल्ले बाजी करते हुए दिखाई देते हैं और मैट रैंसो जो है आपको बल्ले बाजी करते हुए दिखाई देंगे Brisbane Heat की टीम में वही दूसरी तरफ Melbourne Renegades की टीम की बात करें Melbourne Renegades की टीम में Sam Harper, Martin Guptill, Jonathan Wells और Aaron Finns जो है वो आपको बल्ले बाजी करते हुए दिखाई देंगे कहीं न कहीं कहे जहाँ पर आज के इस मैस में Melbourne Renegades की टीम में दो दूसरी तरफ देखाई आल राउंडर्स की बात कर लेते हैं तो आल राउंडर्स की लिस्ट में आपको Will Sutherland जो है वो खेलते हुए दिखाई देंगे Renegades की टीम में मैंत्यू क्रिस्टली जो है वो खेलते हुए दिखाई देंगे टॉस तो है वो हो चुका है और टॉस तो है वो कहीं न कहीं देखे तो ब्रिस्पेन हीट की टीम ने आज के इस मैस में टॉस जित लिया है जी हाँ Melbourne Renegades की टीम को पहले बल्ले बाजी करने के लिए दोस्तों तो देखना होगा कि पहले बल्ले बाजी करती हुए Melbourne Renegades की टीम आखिरकार आज के इस मैस में कैसी पुक्मेंस करती हुए दिखाई दी है नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ तो टॉस जो है वह हो चुका है और टॉस जो है वह Brisbane Heat की टीम ने जित लिया है और पहले गेंद बाजी करने का फैसला जो है वह Brisbane Heat की टीम जो है वह करती हुए दिखाई दी है बात करें दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की दोस्तों आज के स्मैज में तो मेलबॉंड एंडिगेट्स की टीम में आज के स्मैज में देखाई आज शौन मार्स, मर्टिन गप्टिल, शैम हार्पर, एरोन फिन्स, मैथू क्रिस्टली, जोनाथन वेल्स, विल सदलैं, टॉ बॉली रोखेल, डेविट मुडे और फवाद अहमत खेल रहे हैं यानि एक चेंजस हमें देखने को मिला है हमारे प्लेइंग 11 के अनुषार रिचर्ड्सन के जगपर डेविड मुडे जो है वो खेल रहे हैं और दूसरी तरफ देखा जाए ब्रिस्पेन हीट की टीम में त smoothie कोहन में और स्पांशर जो है वो खेल रहे हैं जानी आज के इस मेच में कहीं न कहीं एक चेंजस चरूर जहाँ पर अभी देखने को मिला है ब्रिस्पेन हीट की टीम में जो है वो आज के इस मैच में स्विप्शन के जगपर ब्रैकलेट को मौका दिया गया है तो और रेनिगेट्स की टीम जो है वो कैसी performance करते हुए दिखाई देती है दोस्तों बात करें तोनों ही टीमों के प्लेयरों की states की बारे में बाते कर लेते हैं तो बात करें यहां पर मर्टिन गप्टिल जी हाँ दोस्तों कही न कही देखे जहां पर रेनिगेट्स की टीम की उपनिंग की तो शैन मार्च जो है वो बात करें 73 मैचों में 2547 रन बनाया है पिसले मैच में हाला कि कोई रन बनाया नहीं था लेकिन उसे पहले लगातार बैक टू बैक तीन जो है वो 30 से जादर रन चोवन 32-35 रन बनाते हुए दिखाए दिये हैं 73 मैचों में 2547 रन बनाया है और 128 का इस ट्राइक रहता है हाई एस जो है 991 रहता है उनके लावा बात करें मर्टिन कप्टिल की तो 10 मैचों में 164 रन अमर्टिन कप्टिल ने बनाया है स्प्राइक लेक 111 का रहता है हाई स्कोर 112 रहता है और पिछले 5 मैचों में कही न कहीं दोस्तों 30 रन एक में बनाते हुए दिखाए दिये हैं उनके अलावा कोई बड़ा सौट बड़ा मैच जो है वो खिलते हुए दिखाए दिये नहीं है Melbourne Renegates की टीम जो है वो जीती थी और इस मैच को भी Melbourne Renegates की टीम जो है देखना होगा कि जीती है रही 101 मैच वें 3236 रहं रहे 134 के स्ट्राइक रगसाथ हाईस जो है 111 रहं पिछले 5 मैचों में देखा जाये तो पिछले 2 मैचों में 2 बड़ी पारिया दोनों ही मैचों बेहतरी इन बल्ले बाजी की थी 140 रणों के करीब चो है 140 रण पिछले दो ही मैचों बनाए है उससे पहले 22, 13 और 2 रण बढ़ाते हुए दिखाए दिये है उनके लावा बात करेश शैम हारपर की 77 मैचों में 1521 रण पिछले 5 मैचों में दो बड़ी पारिया 51 और 63 की संदार बल्ले बाजी शैम हारपर भी करने के लिए जाड़े जाते हैं उनके लावा मैथ्यू क्रिस्टली की बात करें तो गिंद और बल्ले दोनों से कमाल की पुफ़विंद मैथ्यू क्रिस्टली चो है कभी तक करते हुए दिखाए दिये है पिछले 5 मैचों में 105 रणाया है 140 के स्ट्राइकर के साथ वही हाईस चो है 35 रणाया है पिछले 5 मैचों में देखा जाए 35, 12, 23, 23, 23, 2 बड़ी पारिया और गेंद बादी में भी खासा प्रभावित अपनी टीम के लिए किये है मैथ्यू क्रिस्टली की बात करें उनके अलावा जोनाथन वेल्स की बात कर लेते हैं 125 मैचों में 28, 29, 122 के स्ट्राइकर 7, 27, 73 रता है पिसले 5 मैचों में कही न कहीं 25, 44, 26 और 22 रण बनाते हुए दिखाए दिये है तो फिर एक बार आप सभी को बताना चाहूंगा दोस्तों कि याद ब्रिस्पेन हीट की टीम ने टॉक्स जित लिया है और पहले गेंदबादी करने का फैसला जो है ब्रिस्पेन हीट की टीम करती हुए दिखाई दी है दोस्तों उनके लाब विल सदरलेंड की बात करें तो 43 मैचों में 320 रण स्ट्राइकर 113 का विकेट 20 चटकाए है पिछले 5 मैचों में एक विकेट विल सदरलेंड चटकाते हुए दिखाए दिये हैं टॉम रोजर्स के बात करें उन 40 मैचों में 50 विकेट पिछले 5 मैचों में देखा जाए तो 7 विकेट चटकाए हैं अच्छी गेंदबाजी टॉम रोजर्स कर लेते हैं और आज के इस मैच में भी हमें उमीद होगी कि बेहतरीन गेंदाजी टॉम रोजर्स करते हुए दिखाए देंगे उनके लावा कैन डिचर्सन आज के इस मैच को मिस कर रहे हैं क्या संदार गेंदाजी रोखेल के द्वारा देखने को मिला है आज के इस मैच में भी उमीद होगी कि अच्छी गेंदाजी रोखेल करेंगे और आकरी में डेविड अमुडे आठ मैच में जो है वो कही नग गही नौ भीकर चटकाएं हैं और एक नुवी जो है साथ करता है पिछले पाँच में जो मैं देखाए आप तीन एक फवाद हमद की बात करते हैं तो चटकाते हुए दिखाए दिए हैं दूसरी दरब बात करें दोखतों यहाँ पर ब्रिसम ब्रोज जोहेवा खिलते हुए दिखाए दिये नहीं हाला कि उश्मान ख्वाजा की बात करें पिछले मैच में लगातार संदार बल्ले बाजी 66 मैचों में एक हजार नो सो अड़ तीस रम डाये हैं और पिछले पांच मैचों में हला कि पिछला मैच का एड़ नहीं हुआ है इसमें हम एड़ नहीं कर पाए हैं लेकिन 90 रन पिछले मैच में 90 से जादा बनाते हुए दिखाए दिये ते नाबाद 24, 13, 24, 18 और 14 रन बनाते हुए दिखाए दिये हैं उनके लावा बात करें 373 रन स्ट्राइक 112 और पिछले मैच में मरनुस लमचेन ने भी क्याब बिहतरीन बल्लेबादी जो है वो किया था दोस्तों मरनुस लमचेन जो है वो पिजले मैच में आप सभी को बताते जले कि 73 रनों के संदार पारी खेली थी उश्मान ख्वाजा ने 94 रनों की संदार पारी खेलते हुए दिखाई दिये थे उनके अलावा बात करें जहां पर जेमी पियर्सन की तो 130 मैचों में 1669 रन जहां पर बनाते हुए दिखाई दिये हैं और पिछले मैच में एक रन बनाकर रन आउट जरूर होते हुए दिखाई दिये थे उनके अलावा मैच रेंचों की बात करें तो 60 मैचों में 1301 रन स्ट्राइक ड़े 122 और 90 का हाई स्कोर रहा है और गेंद बाजी और बल्ले बाजी दोनों ही मैच रेंचों जो है वो करने के लिए जाने जाते हैं दोस्तो उनके लावा देका जाए जैयम्स वैसले की बात करें 15 मैचों में 30 बिकेट पिछले 5 मैचों में 5 बिकेट अची गेंद बाजी कर लेते हैं उनके अलावा मिछल न impose में कोई विकेट नहीं मिलाथा तो पताना चाहूंगा दोस्तु फीर अक्मार की टॉस्त गार्टो है वहाई मिल्स्पेट की टीम ने जीता है और पहले गेंद बाती करने का फैसला कि यहाँ दोनों ही टीमों में चेंजे सिरूर देखने को मिले हैं कैन डिचर्ट सन के जगब डेविड मुटे खेल रहे हैं आज के समेज में वही दूसरी तरफ ब्रिस्पैन हीट की टीम में सुप्सन के जगब पर ब्रैट लेट जो है वाज के समेज में खेलते हुए दिखाई देंगे दोस्तों तो अगर आपको क्या लगए दोस्तों इस नॉक आउट मुकाबले में किसका पलना भारी लगेगा कौन सी टीम इस मैंच को जितेगी कॉमेंच बोक्ष में अपनी राय जो है वा लिखना ना भुड़ेगा और चैनल पर अभी नहीं है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भुड़ेगा वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं कहση कि दोस्तों बेहत बहुत स्वागत करता हूँ तो टॉस जो है वह हो चुका है और टॉस जो है वह ब्रिस बैन हीट की टीम ने जित लिया है और पहले गेंद बाजी करने का फैसला जो है वा ब्रिस्बेन हीट की टीम जो है वा करती भी दिखाय दी है बात करें दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की दोस्तों आज के समयच में तो Melbourne Renegades की टीम में आज के स्मैस में देखा दाज शॉन मार्स, मर्टिन, गप्टिल, शैम हारपर, एरोन फिन्स, मैथू क्रिश्टली, जोनाथन वेल्स, विल सदलैंड, टॉम रोजर्स, कॉली रोखेल, डेविट मुडे और फवाद अहमत खेल रहे हैं जानी, एक चेंजस हमें देखने को मिला है, हमारे प्लेइंग 11 के अनुषार, रेचर्ट्सन के जगपर, डेविड मुडे जो है, वो खेल रहे हैं, और दूसरी तरफ देखा दाए, ब्रिस्बेन हीट की टीम में, तो ब्रिस्बेन हीट की टीम में आज के स्मैस में, उश्मान के स्मैस में, कहीं न कहीं, एक चेंजस चरूर, जहां पर भी देखने को मिला है, ब्रिस्बेन हीट की टीम में, जो है, वो आज के स्मैस में, स्विप्शन के जगपर, ब्रैटलेट को मौका दिया गया है, तो दोनों ही टीमों में, एक एक चेंजस हमारे प्लेइंग 11 के अन स्टेट्स की बारे में बाते कर लेते हैं, तो बात करें यहां पर, बट्टिन का प्लिजी हां दोस्तों कहीं न कहीं देखे, जहां पर रेनिगेट्स की टीम की ओपनिंग की, तो शैन मार्स जो है, वो बात करें, 73 मैचों में 2547 रण बनाया हैं, पिसले मैच में, हाला कि स्टेट्स की बात करें, पिसले दोनों ही मैच, बड़े मैचों में बड़े मैचों में बड़ा पारी खिलते हुए दिखाई देते हैं, और वैसा ही हमें ऐरोन फिन्स के द्वारा देखने गुबला, पिसले मैच में बात करो या मरों के मुकाबलों में, मैलबॉन रेनिगेट्स की टीम जो है वो जीती थी, और इस मैच को भी मैलबॉन रेनिगेट्स की टीम जो है वो देखना होगा कि जीती है रहीं, हाला कि 101 मैचों में 3236 रम राएं, 134 के स्ट्राइकर गसाथ, आईएस चो है, 111 राएं, पिछले 5 म मैचों में दो बड़ी पारिया, दोनों ही मैचों बेहतरीन बल्लेबाजी की थी, 140 रनों के करीब चो है, 140 रन पिछले दो ही मैचों मराएं हैं, उससे पहले 22, 13 और दो रन बढ़ाते हुए दिखाए दिये हैं, उनके लावा बात करें, शायम हारपर की, 77 मैचों में 1521 पिछले 5 मैचों में 105 रनाया है, 140 के स्ट्राइकर के साथ वही हाईस चो है, वो 35 रता है, पिछले 5 मैचों में देखा जाया, 35, 12, 23, 23, दो बड़ी पारिया और गिंद बाजी में भी खासा प्रभावित अपनी टीम के लिए किये हैं, मैथू क्रिस्टली की बात करें, उनके पिछले 5 मैचों में देखा जाया, तो 7 मैचों में अच्छी गेंद बाजी टॉम रोजर्स कर लेते हैं, और आज के स्मैस में भी हमें उमीद होगी कि बेहतरीन गेंद बाजी टॉम रोजर्स करते हुए दिखाए देंगे, उनके अलावा कैन डिचर्सन आज के स्मैस को मिस कर रहे हैं, कौरी रोखेल जो है वागत तीन मैचों में 5 मिकेट चटकाए हैं, क्या संदार गेंद बाजी रोखेल के द्वारा देखने को मिला है, आज के स्मैस में भी उमीद होगी कि अच्छी गेंद बाजी रोखेल करें में तो जो अश्वा प्राउन जो है हाला कि सुरवास बहुत ही लाजवा बल्लेवाजी की थी 11 मैचों में 175 अश्वा प्रॉन बनाते हुए दिखाये दिए है 62 रन जो है उनका high score रहा है हाला कि पिछले 5 मैचों में कोई बड़ी पारिया जो अस्वा भ्रोज जो है वा खिलते हुए दिखाए दिये नहीं हाला कि उश्मान ख्वाजा की बात करे पिछले मैच में लगातार संदार बल्ले बाजी 66 मैचों में 1,938 रन बड़ाए है और पिछले 5 मैचों में हला कि पिछला मैच का एड नहीं हुआ है इसमें हम एड नहीं कर पाए है लेकिन 90 रन पिछले मैच में 90 से जादा बनाते हुए दिखाए दिये नवाद 24-3, 24-18 और 14 रन बनाते हुए दिखाए दिये हैं उनके लावा बात करें शैम हैंड की दोस्तों 6 मैचों में 213 रन स्ट्राइक डेक्सों 40 का विकेट 17 और साथ ही साथ लास्ट पांच मैचों में जो है वह कहीं ने कहीं देखे 176, 173, 305 रन बनाते हुए दिखाए दिये हैं उनके लावा मरनुस लमचेन की बात करें 24 मैचों में 373 रन स्ट्राइक 112 और पिछले मैच में मरनुस लमचेन में भी क्याब बिहतरीन बल्लेबादी जो है वो किया था दोस्तों मरनुस लमचेन जो है वो पिजले मैच में आप सभी को बताते जले कि 73 रनों के संदार पारी खेली थी उश्मान ख्वाजा ने 94 रनों की संदार पारी खेलते हुए दिखाए दिये थे उनके अलावा बात करें जहांपर जेमी पियर्सन की तो 130 मैचों में 1669 रन जहांपर बनाते हुए दिखाई दिये हैं और पिछले मैच में एक रन बना कर रन आउट जरूर होते हुए दिखाई दिये थे उनके अलावा मैच फ्रेंचों की बात करें तो 60 मैचों में 1301 रन स्ट्राइक ड़े 122 और 90 का हाई स्कोर रहा है और गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों ही मैच रेंचों जो है वो करने के लिए जाने जाते हैं दोस्तों उनके लावा देखा जाए जैम्स वैसली की बात करें 30 मैचों में 30 बिकेट पिछले 5 मैचों में 5 बिकेट अच्छी गेंदबाजी Jams वाजली कर लिते हैं उनके लाबा मिचल ने इसर के बात करें पिसले मैच में कोई Wicket नहीं मिला थ है अच्छी गेंदबाजी मिचल नैसर करते हैं 85 मैचों में कहीं और कहीं न कहीं 500 से ज़ी ज़ाधा नंवानाया है और मैथ्यू कोहनमें जो है उपिसले पांच में जो एक बिकेट चटकाते हुए दिखाए दिये हैं तो बताना चाहूंगा दोस्तों फिर एक बार की टॉस्ट जो है वो बिरिस्पेन हीट की टीम ने जीता है और पहले गेंद बाती करने का फैसला कि यहां दोनों ही टीमों में चेंजे सिरूर देखने को मिले हैं कैन डिचर्ट सन के जगब डेविड मुटे खेल रहे हैं आज के स्मेज में वही दूसरी तरफ बिरिस्पेन हीट की टीम में स्विप्शन के जगब पर ब्रैट लेट चो है वाज के समेज में खेलते हुए दिखाई देंगे दोस्तों तो अगर आपको क्या लगए दोस्तों इस नॉक आउट मुकाबले में किसका पलना भारी लगेगा कौन सी टीम इस मैंच को जितेगी कॉमेंस बॉक्श में अपनी राय जो है वा लिखना ना भुड़ेगा और चनल पे अभी नहें है दोस्तों चनल को सब्सक्राइब करना ना भुलेगा वीडियो को लाइक नहीं कहा है दोस्तों बहुत स्वागत करता हूँ तो टॉस जो है वो हो चुका है और टॉस जो है वो ब्रिस्पेन हीट की तीम ने जित लिया है और पहले गेंद बाजी करने का फैसला जो है वो ब्रिस्बेन हीट की टीम जो है वो करती भी दिखाए दी है बात करें दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की दोस्तों आज के स्मेश में तो मेलबॉंड रेनिगेट्स की टीम में आज के स्मेश में देखा दा जो शॉन मार्स मर्टिन कप्टिल शैम हारपर ए दूसरे तरब देखा दाए Brisbane Heat की टीम में तो Brisbane Heat की टीम में आज के स्मैज में उश्मान ख्वाजा जोस्वा प्रॉन मॉद्नु स्लमचेंज बैट फ्रेंचो शैम हैं जिमी पियर्शन जैम स्मैजली मिचल नयासिर एक्समर्ड बैटलेट खेल रहे हैं मैंतु कोहनमेर और स्प के जगह पर ब्रैटलेट को मौका दिया गया है तो दोनों ही टीमों में एक एक चेंजिस हमारे प्लेइंग 11 के अनुसार देखने को मिले हैं दोस्तों और देखना होगा कि क्या आज के इस मैज में आखिरकार पहले बल्ले बाजी करती हुई Melbourne Renegates के तीम जो है वो कैसी performance करत देखाई देती है दोस्तों बात करें दोनों ही टीमों के प्लेयरों के स्टेट्स की बारे में बाते कर लेते हैं तो बात करें यहां पर बट्टिन गप्टिल जी हां दोस्तों कहीं न कहीं देखे जहां पर Renegates की टीम की opening की तो शैन मार्च जो है वो बात करें 73 मैचों में 25 2547 रण बनाये हैं पिसले मैच में हाला कि कोई रण बनाया नहीं था लेकिन उसे पहले लगातार बैक टू बैक तीन जो है वो 30 से जादर रण चोवन 32 35 रण बनाते हुए दिखाय दिये हैं 53 मेचों में 2547 रण बनाये हैं और 128 का स्ट्राइकल रहता है हाईएशर 99 रहता है उनके बらबात करें अमर्ठिन कप्टिल की तो 10 मेचों में 164 रण अमर्ठिन कप्टिल ने बनाये हैं स्ट्राइकल 111 कर राता हाई स्कूर 112 रहता है और पिछले पांच मैचों में कहीं न कहीं दोस्तों 30 रन एक में बनाते हुए दिखाए दिये हैं उनके लावा कोई बड़ा मैच जो है वह खिलते हुए दिखाए दिये नहीं है मैलबॉन रेनिगेट्स की टीम जो है वह जीती थी और इस मैच को भी मैलबॉन रेनिगेट्स की टीम जो है वह देखना होगा कि जीती है नहीं हाला कि 101 मैचों में 3236 रम राएं 134 के स्ट्राइकर गसाथ हाई एस चो है 111 राएं पिछले 5 मैचों में देखा जाए तो पिछले 2 मैचों में 2 बड़ी पारिया दोनों ही मैचों 72 बल्ले बाजी की थी 140 रणों के करीब चो है 140 रण पिछले 2 ही मैचों बनाए हैं उससे पहले 22, 13 और 2 रण बढ़ाते हुए दिखाए दिये हैं उनके लावा बाद करेश शैम हारपर की 77 मैचों में 1521 पिछले 5 मैचों में 2 बड़ी पारिया 51 और 360 की संदार बल्ले बाजी शैम हारपर भी करने के लिए जाने जाते हैं उनके लावा मैथ्व क्रेश्टली की बात करें तो गिंद और बल्ले दोनों चे कमाल की पुफ़विंद मैथ्व क्रेश्टली चो है कभी तक करते हुए दिखाए दिये हैं पिछले 5 मैचों में 105 नमराए है 140 के स्ट्राइकर के साथ वही हाईस चो है वो 35 रता है पिछले 5 म मैचों में 25, 40, 26 और 22 रता है दिखाए दिये हैं तो फिर एक बार आप सभी को बताना चाहूंगा दोस्तों कि याद ब्रिस्पैन हीट की टीम ने टॉक्स जित लिया है और पहले गेंद बादी करने का फैसला ब्रिस्पैन हीट की टीम करते हुए दिखाई दिये हैं दोस्त पांच मैचों में देखा जाए तो साथ विकेट चटकाए हैं अच्छी गनबाजी टॉम रोजर्स कर लेते हैं और आज के समयच में भी हमें उमीद होगी कि बेहतरीन गनबाजी टॉम रोजर्स करते हुए दिखाए देंगे उनके लावा कैन रिचरसन आज के समयच को मिस् अच्छी गनबाजी रोखेल के द्वारा देखने को मिला है आज के समयच में भी हमेद होगी कि अच्छी गनबाजी रोखेल करेंगे और आकरी में डेविड अमुडे आठ मैचों में जो है वो कही ने कही नो भीकेट चटकाए हैं और एकनो मी जो है साथ कराता है पिसले प 75 रन जो अस्वा प्रोन बनाते हुए दिखाए दिये हैं 62 रन जो है उनका है इसको रहा है हाला कि पिछले 5 मैचों में कोई बड़ी पारिया जो अस्वा प्रोन जो है वो खिलते हुए दिखाए दिये नहीं हाला कि उश्मान ख्वाजा की बात करें पिछले मैच में लगात 18 और 14 रन बनाते हुए दिखाए दिये हैं उनके लावा बात करें शैम हैंड की दोस्तों 6 मैचों में 213 रन स्ट्राइक डेक्स चालिस का विकेट 73 और साथ ही साथ लास्ट पांच मैचों में जो है वह कहीं ने कहीं देखें मर्नुस लमचेन जो है वह पिजले मैच में आप सभी को बताते जले कि 73 रनों के संदार पारी खेली थी उश्मान ख्वाजा ने 94 रनों की संदार पारी खेलते हुए दिखाए दिये थे उनके अलावा बात करें जहां पर जेमी पियर्सन की तो 103 मैचों में 1669 रन जहां पर बनाते हुए दिखाई दिये हैं और पिछले मैच में एक रन बना कर रन आउट जरूर होते हुए दिखाई दिये थे उनके लावा मैच रेंचों की बात करें तो 60 मैचों में 1301 रन स्ट्राइक रें 122 और 90 का हाई स्कोर रहा है और गेंद बाजी और बल्ले बाजी दोनों ही मैच रेंचों जो है वो करने के लिए जाने जाते हैं दोस्तों उनके लावा देखा जाए जैम्स वैसली की बात करें 30 मैचों में 30 बिकेट पिछले 5 मैचों में 5 बिकेट अच्छी गेंद बाजी जैम्स वैसली कर लेते हैं उनके लावा मिचल नयासर की बात करें पिछले मैच में कोई विकेट नहीं मिला था अच्छी गेंद बाजी मिचल नयासर करते हैं पिछासी मैचों में कहीं नहीं 500 से ज्यादा नुझ नहीं नहीं ओपकेople तो बताना चाहूंगा दोस्तों फिर एक बार की टॉस्ट जो है वो ब्रिस्पेन हीट की टीम ने जीता है और पहले गेंदबादी करने का फैसला कि यह दोनों ही टीमों में चेंजे जरूर देखने को मिले हैं कैन डिचर्ट सन के जगह पर डेविड मुटे खेल रहे हैं आज के समेज में वही दूसरी तरफ ब्रिस्पेन हीट की टीम में सुप्सन के जगह पर ब्रैट लेट जो है वो आज के समेज में खेलते हुए दिखाई देंगे दोस्तों तो अगर आपको क्या लगए दोस्तों इस नॉकाउट मुकाबले में किसका पलना भारी लगेगा कौन्सी टीम इस मैंच को जितेगी कॉमेंच बोक्ष में अपनी राय जो है वो लिखना ना भुडेगा और चैनल पर अभी नहीं है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बुडेगा वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भुलेगा दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ तो टॉस्त जो है वह हो चुका है और टॉस्त जो है वह ब्रिस्पेन हीट करने का फैसला जो है वह ब्रिस्पेन हीट की ट टॉम रोजर्स, कॉली रोखेल, डेविट मुडे और फवाद अहमत खेल रहे हैं यानि एक चिंजस हमें देखने को मिला है हमारे प्लेइंग 11 के अनुषार रेचर्ट सन के जगपर डेविट मुडे जो है वो खेल रहे हैं और दूसरी तरफ देखा जाए ब्रिस्बेन हीट क खेल रहे हैं मैंतु कुहनमेर और स्पांशर जॉन्सन जो है वो खेल रहे हैं जानी आज के इस मैच में कहीं न कहीं एक चेंजस चरूर जहां पर भी देखने को मिला है ब्रिस्बेन हीट की टीम में जो है वो आज के इस मैच में स्विप्शन के जगपर ब्रैटलेट को मौ बात करें दोनों ही टीमों के प्लेयरों की स्टेट्स की बारे में बाते कर लेते हैं तो बात करें यहाँ पर बटिन गब पिल जी हां दोस्तों कहीं न कहीं देखें जहाँ पर रेनिगेट्स की टीम की उपनिंग की तो शेंड मार्च जो है वो बात करें 73 मैचों में 2547 रन बनाया है पिसले मैच में हाला कि कोई रन बनाया नहीं था लेकिन उसे पहले लगातार बैक टू बैक तीन जो है 30 से जादर रन चोवन 32-35 रन बनाते हुए दिखाए दिये हैं 73 मैचों में 2547 रन बनाया है और 128 का पिसले दोनों ही मैच बड़े मैचों में बड़ा पारी खिलते हुए दिखाए देते हैं और वैसा ही हमें Iron Fins के द्वारा देखने को बिला पिसला मैस में भी करो या मरो के मुकाबलों में Melbourne Renegades की टीम जो है वो जीती थी और इस मैच को भी Melbourne Renegades की टीम जो है वो देखना होगा कि जीती है रही हाला कि 101 मैचों में 3236 रूम राए 134 के Striker गसाथ हाई इस जो है 111 राए पिछले 5 मैचों में देखा जाए तो पिछले 2 मैचों में 2 बड़ी पारिया दोनों ही मैचों 72 बल्लेबाजी की थी मैचों में 105 रूम राया है 140 के Striker के साथ वही हाई इस जो है वो 35 राता है पिछले 5 मैचों में देखा जाए 35 तो बारह 23 और 33 सनी दो बड़ी पारिया और गिंदाजी में भी खासा प्रभावित अपनी टीम के लिए किये है मैथू क्रिस्टली की बात करें उनके अलावा जो बिरिस्टली की टीम ने टॉस जित लिया है और पहले गंदबाजी करने का फैसला जो है और बिरिस्टली की टीम करती हुए दिखाई दी है दोस्तों उनके लाव विल सदरलेंट की बात करें तो साथ मैचों में अच्छी गंदबाजी टॉम रोजर्स कर लेते हैं और आज क करते हैं तो चटकाते हुए दिखाई दिये हैं दूशरी दर बात करें दोख्तों यहाँ पर बिरिस्टली की टीम में है तो जो अश्वा प्रोन जो है हाला कि शुरुआत में बहुत ही लाजवा बल्लेबाजी की थी 11 मैचों में 175 रन जो अश्वा प्रोन बनाते हुए दिखाई दिये हैं 62 रन जो है उनका हाइस को रहा है हला कि पिछले पांच मेचों में एक कोई बड़ी पारिया जो अस्वा ब्रोन जो है वा खिलते हुए दिखाई दिये नहीं हला कि उश्मान ख्वाजा की बात करें पिछले मैच में लगातार संदार बल्ले बाजी 66 मेचों में 1938 रन राये हैं और पिछले पांच मेचों में हलाकि पिछला मैच का एड नहीं हुआ है इसमें हम एड नहीं कर पाए हैं लेकिन 90 रन पिछले मैच में 90 से ज़्यादा बनाते हुए दिखाए दिये तेनाबाद 24, 13, 24, 18 और 14 रन बनाते हुए दिखाए दिये हैं उनके लावा मौनुस लमचेंट की बात करें 24 मैचों में 373 रन इस्ट्राइक लेक सो 12 हो और पिछले मैच में मरनुस लमचेंट ने भी क्याब भीहतरीन बल्लेबादी जो है वो किया था दोस्तों मरनुस लमचेंट जो है वो पिजले मैच में आप सभी को बताते जले कि 73 रनों के संधार पारी खेली थी उश्मान ख्वा रन आउट जरूर होते हुए दिखाए दिये थे उनके लावा मैट फ्रेंचो की बात करें तो 60 मैचों में 1301 रन स्ट्राइक ड़े 122 90 का हाई स्कोर रहा है और गेंद बाजी और बल्ले बाजी दोनों ही मैट फ्रेंचों जो है वो करने के लिए जाने जाते हैं दोस्तों उनके लावा देखा जाए जैंस वैसली की बात करें 30 मैचों में 30 विकेट पिछले 5 मैचों में 5 विकेट अच्छी गेंद बाजी जैंस वैसली कर लेते हैं उनके लावा मिचल नयासर की बात करें पिछले पाँच मैचो में चार विकेट इसपॉंशर जॉंसन ने चटका है वही में चल शुप्षन आज के समैच को मिस्ट कर रहे हैं और मैथ्यू कोहनमें पिछले पाँच मैचो एक बिगेट चटकाते हुए दिखाए दिये हैं तो बताना चाहूंगा दोस्तों फीरेट पार की टॉस्ट जो है वो ब्रिस्पेन हीट की टीम ने जीता है और पहले गेंद बादी करने का फैसला कि यहाँ दोनों ही टीमों में चेंजे चरूर देखने को मिले हैं कैंडी चर्सन के जगह पर डेविड मुटे खेल रहे हैं आज के समेज में वही दूसरी तरफ ब्रिस्पेन हीट की टीम में सुप्सन के जगह पर ब्रैटलेट जो है वाज के समेज में खेलते हुए दिखाई देंगे दोस्तों तो अगर आपको क्या लगए दोस्तों इस नौ भागत करता हूँ तो टॉस जो है वह हो चुका है और टॉस जो है वह ब्रिस्पेन हीट की टीम ने जिद लिया है और पहले गेंद बाजी करने का फैसला जो है वह ब्रिस्पेन हीट की टीम जो है वह करती भी दिखाई दी है बात करें दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की द देखने को मिला है हमारे प्लेइंग 11 के अनुषार रेचर्ड्सन के जगह पर डेवीड मुडे जो है वो खेल रहे हैं और दूसरी तरफ देखा जाए ब्रिस्पेन हीट की टीम में आज के इस मैच में उश्मान ख्वाजा जोस्वा प्रॉन मॉद्नू स्लमचेंज बैट फ्र अभी देखने को मिला है ब्रिस्पेन हीट की टीम में जो है वो आज के इस मैच में स्विप्शन के जगह पर ब्रैटलेट को मौका दिया गया है तो दोनों ही टीमों में एक एक चेंजिस हमारे प्लेइंग 11 के अनुसार देखने को मिले हैं दोस्तों और देखना होगा कि क् अनुसार बात जींग करते हुई मेलबॉन रेनिगेट्स के टीम जो है वोग ऐसी करते हुए दिखाई देती है दोस्तों बात करें दोनों ही टीमों के प्लेयरों के स्टे incidents की बारे में बाते कर लेते हैं तो बात करें यहां पर मर्टिन गप्टिल जी हां दोस्तों कहीं न कहीं देखे जहां पर रेनिगेट्स की टीम की उपनिंग की तो शैन मार्च जो है वो बात करें 73 मैचों में 2547 रन बनाया है पिसले मैच में हाला की कोई रन बनाया नहीं था लेकिन उसे पहले लगातार बैक टू बैक तीन जो है व बात करें मर्टिन कप्टिल की तो 10 मैचों में 164 रन अमर्टिन गप्टिल ने बनाया है स्ट्राइक लेक्वे 111 कराता है हाई स्कूर 112 रन आता है और पिसले पांच मैचों में कहीं न कहीं दोस्तों 30 रन एक में बनाते हुँ दिखाए दिये हैं उनके अलावा कोई बड़ा मैस में भी करो या मरो के मुकाबलों में Melbourne Renegades की टीम जो है वो जीती थी और इस मैच को भी Melbourne Renegades की टीम जो है वो देखना होगा कि जीती है रही हाला कि 101 मैचों में 3236 रुम राए 134 के स्ट्राइकर गसाथ हाइए 111 राए पिछले 5 मैचों में देखा जाए दोनों ही मैचों 72 बल्लेबाजी की थी 140 रणों के करीब चो है 140 रण पिछले दो ही मैचों बनाये हैं उससे पहले 22-23 और 2 रण बढ़ाते हुए दिखाए दिये हैं उनके लावा बात करें शैम हारपर की 77 मैचों में 1521 पिछले 5 मैचों में दो बड़ी पारियाई क्यावन और 63 की संदार बल्ले बाजी शैम हारपर भी करने के लिए जाड़े जाते हैं उनके लावा मैथ्यू क्रेश्टली की बात करें तो गिंद और बल्ले दोनों चे कमाल की पुफवें मैथ्यू क्रेश्टली चो है कभी तक करते हुए दिखाए दिये हैं पिसले 5 मैचों में देख पिसले 5 मैचों में देखा जाए 35, 12, 23, 23, दो बड़ी पारिया और गिंद बाजी में भी खासा प्रभावित अपनी टीम के लिए किये हैं मैथ्यू क्रेश्टली की बात करें उनके लावा जोनाथन वेल्स की बात कर लेते हैं 125 मैचों में 2809 रन, 122 का स्ट्राइक रग 7, 24, 73 रता है पिसले 5 मैचों में कहीं 25, 46, 26 और 22 रन बनाते हुए दिखाए दिये हैं तो फिर एक बार आप सभी को बताना चाहूंगा दोस्तों कि याद ब्रिस्पेन हीट की टीम ने टॉस जित लिया है और पहले गेंद बाजी कर करें, 49 मैचों में 50 मिकेट, पिसले 5 मैचों में देखा जाए तो 7 मिकेट चटकाए हैं, अच्छी गनबाजी टॉम रोजर्स कर लेते हैं, और आज के इस मैच में भी हमें उमीद होगी कि बेहतरिन गनबाजी टॉम रोजर्स करते हुए दिखाए देंगे, उनके अलावा कै पिसले 5 मैचों में 9 पिकेट चटकाए हैं, और एकनोबी ञाए साथ कर रहता है, पिसले 5 मैचों में देखा जाए तीन तीन एक फवाद अहमत की बात करते हैं, तो चटकाते हुए दिखाए दिखाए दिए हैं, दूसरी दर बात करें दोखतों, यहाँ पर बिसमेंई हीट क तो जो अश्वा प्रोन जो है हाला कि शुरुआत में बहुत ही लाजवा बल्लेबाजी की थी 11 मैचों में 175 रन जो अश्वा प्रोन बनाते हुए दिखाए दिये हैं 62 रन जो है उनका हाइस को रहा है हाला कि पिछले 5 मैचों में कोई बड़ी पारिया जो अश्वा प्रोन जो ज्यादा बनाते हैं तो दोनों ही ओपनर पर लिबास दोस्तों ग्राउंड में अब इंट्री करते हुए दिखाई देता है और इस रोमांचक और संदार मुकाबले का अगार्ट जो है अब से महज़चंद मिन्टों के अंदर अंदर ये मैच स्ट्राट हो जाएगा दोस्तों भूलेगा दोस्तों ताकि आने वाले हर मैच की कमेंटर जो हब सबसे पहले इस चैनल के बाद धिमज़ाब आप सभी के साथ लगातर लाते रहेंगे दोस्तों सुनाते रहेंगे दोस्तों मैच चोहब संदार दिल्चस्प रोमांचक और लाजबाब होने वाला है और देख सबसे पहले इस चैनल के माद धिमज़ाब आप सभी के साथ लगातर लाते रहेंगे दोस्तों सुनाते रहेंगे दोस्तों दोनों ही बलने बात जो है वो ग्राउन में इंट्रे कर चुके हैं और जहां पर देखना होगा कि क्या इस रोमांचक और शंदार मुकाबले को कौन कौनची टीम जो है वो जीत दरजगर पाड़े में शफल हो पाती है आपको क्या लग रहा है कोमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जो है वो लिखना ना बुलेगा और चैनल पर अभी नहीं है चैनल को सब्सक्राइब जो है वो करना ना बुलेगा दोस्तों ताकि आने वाले जगर पाड़े में शफल हो पाती है तो लगातर हमारा साथ पर पर देएमर् भॉनेन रैनिगेट्स की टीम जो है आज के समेज में पहले बल्लेबाजी कर रही है टौस जो है वो जीदा था कहीं बिरिस्पेन हीट की ठीम और पहले गेंद बाजी करने का फैस्ला जो हो है प प्रिस्पेन हीट की धीम करती हुई दिखाई दी है दोस्तों तो निचे तोर पर एक बढ़िया मुकाबला जो है हमें देखने को मिलने वाला है और ये दोनों ही बल्ले बात जो है वो देखना होगा कि क्या आज के स्मैस में कैसी पुखमिंज करते हुई दिखाई देते हैं घैंद करने के लिए पहर कहीं देखे एक बढ़िया को मिला जो है वो चली गई के बाहर 4 आनों के लिए दोस्तों तो इस चौके के साथ ही स्कूर जो है वो जहां पर देखे तो इस कूर जो है एक गन्दो का खेल जो है वो हो चुका है आज के इस मैंज की बात करे और दौनों ही वल्यवाज जो है अभी देखना होगा इज़ी बीचे गांट और सकेंट को फिर एक बार देखा बल्यवाज बाएद लके हाथ उस खेला आज केश मैच कोई पाले में सफ़ल पाती है शोर मार्श ने दो गिंदो पर 5 रण बनाये है मंटिन गप्ह्टिल ने जीरो गिंदो पर 0 बनाखर किसरे वजूद है मिचल नैशीर्ड ने दो गिंद किया है पाँच रण खरच किया है क्या इस स्केंट पर हमें कोई बड़ा सौर देखने को मिलेगा या नहीं दोस्तों आपके क्या राय है कोमेंस बॉक्स में अपनी राय सो है वो लिखना देना ना भुलेगा और चनल पर भी नए है दोस्तों चनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद करता हूँ नोकाउट मुकाबला आज जो है वह खेला सा रहा है इस नोकाउट मुकाबले में देखना होगा की कौन सी टीम जितती है इस नोकाउट मुकाबले को जबी देखना दिल्चस्पों का हाला कि स्कूर जो है अभी भी देखा जाए तीन गिंदों का खेल ह बराकर ग्रिस्म मुझूद है मैसल नयाशिर इस और में चोथी मरतबाалась गिन्बाजी करने के लिए त Dingeं करने के लिए τियार हुंगे मैसल नयाशिर की बात करें और शामना करेंगे बल्लेबाद के बात के जाए दोस्तों अच्छी बल्लेबाद से यहाँ पर ये दोनों ही बल्लेबाद जो है वो करते हुए दिखाई देने हैं और देखना होगा कि क्या इस रोमान चक और संदार मुकाबली को कौन सी टीम जित्ती है सौन मार्स ने तिन गंदो पर पांच मर्टिन कप्टिल ने एक गंदो पर एक रन बढ़ा कर ग्रस्प मुझूद है चार खिंदो का खेड हो चुका है चे है स्कोर दोस्तों बीना कोई पिकेट के दोस्तों और अभी भी जित्तों नहीं बल्यबाद सो है वो देखना होगा कि कदरी तेजी के साथ रणो की कती को बढ़ाते हो दिखाई देते हैं और कौन सी टीम आकरकार आज के इस मैच को जित तर्जकर पाने में सफल हो पाती है जबी देखना दिल चस्प होगा दोस्तों तो चनल पर दोस्तों रहे हैं चनल को सब्सक्राइब जरू कद जगा आगली गेंद करने के लिए फिर अकबार के इन बहाते आरी ये गेंद बहुत ही लाज़ बाप गेंद टपा खाकर अंदर की और आई ये गेंद और लेफटेंडर बल्यबाज के लिए बाप कद जगा कोई मौकाद नहीं था दोस्तों तो लगातार हवारा साथ बने दिये दोस्तों धेर सारा प्यार जो हो दितरी और चनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है चनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरू कर लेजगा वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया दोस्तों वीडिय पर देखना होगा कि क्या इस रोबान चक और बहतरीन और बहतरीन और जंदार मुकाबले को कौन जी टीम जीद दर्जगर पाने में शफल हो पाती है तो इस स्कोर जो है अभी भी देखा जाए दोस्तों एक उब्रू किसमापती के बाद साथ है स्कोर बिना कोई बिकेट के औ पर बाद बाद साथ बाद बमले बाहले में दोस्तों और हम जाएँ वर्दय करते हैं लेफ्टेंडर वल्यबाज के लिए बाहर की और निकलती हुई ये गेंट दिखाए दी और इस गेंट को शॉन मार्च ने देखा और कवर के दिसा में खेला रंज हो लने का भी भी कोई मौका नहीं था एक दश्मरों एक उफ्रों के समापती के बाद साथ है स्कोर एक बिना क कोई बिकेट के देखा जाए दोस्तों आज के समयस में और अभी भी जित दरजगर पाड़े में शफल हो पाती है जबी देकना दिल्चसप होगा आपको क्या लग रहा है कॉमेंट्स बॉक्स में अपनी राय चो है वो लिखना अपनी राय को साजा करना ना भूलेगा और अब दोस्त ने हैं चनलन को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा अगली केंद करने के लिए बहुती बेहत्रेन केंद फिरे पार इस केंद को खेला था सीधे बल्लेशे और अपनी ही फॉलत रूम में ब्रैटलेट ने इस केंद को अपने हाथों में कैद कर लिया रम जो है वो स्कूर को कितनी तेजी के साथ पढ़ाएंगे कौन सी टीम इस मैच को जितेगी कोमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएगा चनल पर दोस्तों नहीं है चनल को सब्सक्राइब जो कर लिजएगा वीडियो को दोस्तों अभी भी लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक टीम के स्कूर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाते हुए दिखाई देंगे और कौन सी टीम आखिरकार आज के समयच को जित दर जिगर पाणे में शफल हो पाएगी कोमेंट्स बॉक्स में अपनी राय को साजा करना ना भुलेगा और वीडियो को भी लाइक नहीं किया है भी भी आठे स्कूर एक देश मलो तीन उबरो की समापती हो चुगी है दोस्तों स्कूर जो है भी भी आठे स्कूर इसी बेस एक्स ब्रैटलेट इसोबर की अगली गैंद करने के लिए फिर एक बार दोड़ना स्ट्राट के या मसल मार्स के लिए गैंद हो की देखना होगा मसल मार्स जो है इस केंद पर क्या फिर एक पार हमें कोई बड़ा स्ट खेलते हुए दिखाई देते हैं या नहीं क्या इस केंद को जी हाँ इस केंद को उठाकर खेलना चाहते तेमा आपके जगा मर्टिन गप्तिल और यहां पर कैच आउट जी हाँ दोस्तों कवर के दिश मैख जहां पर कफर के दिशा में लिया गया और मठिन कप प्टिल का पारी का समापन होता हुआ दिखाई दरा है तो एक दश्मरों 4 प्रों की समाप्ति के बाद 8 स्कोर और पहला बीकेट गिरता हुआ दिखाई दरा दोस्तों निचे तोर पर एक बड़ा बीकेट का पतन न हो चुका है और देखना होगा कि क्या इंडियन टेम जो है वो आखिरकार आज के इस मैस में कैसी पो कमेंस करते हुई दिखाई देगी दोस्तों कमेंस बॉक्स में जरूर बताएगा और चनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया प्रोमांच चक और शंदार वेहत्रीन और जंदार मुकाबले को कौन सी टीम जितेगी कॉमेंट्स बॉक्स में अपनी राय सो है बोले देना ना भूलेगा और चैनल पर विपने हैं चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब दूकर जगा स्कोर जो है बल अगाधर वरता जारा दोस्तों देखना होगा क्या यहां से यह दोने ही बल्ले बाजों की जोड़ी जो है अपनी टीम के स्कोर को किदनी तेजी के साथ बढ़ाती है और कौन सी टीम इस मैच को जितपाने में सपल अपाते हैं ना गेंट बल्ले बाज आ चुक पास्ट मेडियम ब्रेटलेट जो है गनबाजी कर रहे हैं दोस्तों बहुत ही अच्छी सठीक लाइन के साथ जो है ब्रेटलेट गनबाजी करते हुए दिखाई देर हैं और देखना होगा कि क्या इस रोमन चक और संदार बुकाबले में किसका पढ़ला भारी लगता हुआ दिखाई देता है और कौन सी टीम आखिरकार आज के इस मैच को जितबाने में सफल हो पाती है शामहर पर एक गनबाज ने नो गनबाजी किया और एक बिकेट अभी तक एक ब्रेटलेट को मिलता हुआ दिखाई दिया है दोस्तो देखना होगा दो फ्रो के सबापती के बाद नो है स्कोर और एक बिकेट गिरा है मेलपोन रेनिगेट्स के टीम का शॉन मार्स ने नो गिंदो पर छे और वही शाम हार्पर ने एक गिंदो पर एक रन बड़ा कर रिक्रेस पर मुझूद है लगातार हमारा साथ बन दोस्तो दोस्तो और देखना होगा कि क्या इस रोमांचक और संदार मुखाबले को कौन सी टीम जीद दर्जगर पाड़े में शफल हो पाती है जबी देखना दिल्चस्प रहेगा दोस्तो आपको क्या लग रहा है कोमेंस बॉक्स में अपनी राय देना ना भुलेगा अग अभी ये दोने ही बल्लेबाद देखना होगा कि कितनी तेजी के साथ रनों की गती को बढ़ाती हो दिखाए जाते हैं अगली गैंद करने के ले पर अकबार में सलने असर किया गैंद अच्छे गैंद इस गैंद को देखा बल्लेबाद सुरा छात मकंदास सखेला पेर कौन जिटी माकिरकार आज के स्मैच को जितर जगर पाने में शफल हो पाती है जबी टेकना दिल्चस्पर रहेगा दोस्तों आपको क्या लग रहा है कॉमेंट्स बॉक्स में अपनी रायत सो है वह लिखना ना भुलेगा और चैनल पे दोस्तों नहीं है चैनल को सब्सक्राइ है तो जाएए फटाफ़ट हमारे टेलिग्राम के साथ जुड़ जाएए चैट बॉक्स के साथ सा डिस्क्रिप्सन में भी आपको हमारा टेलिग्राम का लिंक बल जाएगा वहाँ पर बैक टु बैक जो है वो बैस रिपोर्ट जो है आप सभी को हम प्रोबाइड करा रहे है आज के मैच में कौन सी टीम जीतेगे इस मैच को कमेंच बॉक्स में अपने राय चो है वो लिखना ना भूलेगा दोस्तो और चैनल पर भी नहीं है दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को अभी लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलेगा द दोस्तों क्योंकि हमारे टीम में जो है मर्टिन गर्टिल सामिल नहीं थे और आप जो है वो खुद हमारे फेलिग्राम के साथ जूड़ कर आप देख सकते हैं कि हमारे टीम में कौन-कौन से प्लेयर सामिल थे और आज के मैस में कौन से प्लेयर को सबसे जादा बिकेट मिले व हो चुगी है स्वान मार्स जो है वो 9 गंद अबर 6 नमरा कर अभी वी क्रेस्प मजूद है दोस्तों और अभी भी देखा जाए ये तो नहीं बल्ले बाद जो है वो देखना होगा कितनी तेजी के साथ रणों की गति को बढ़ाते हुए दिखाई देते हैं और कौन सीटीम जो है अभी तक मैचल अन्याशिर को मिलता हुआ दिखाई दिया नहीं है दोस्तों क्या लग रहा है जहां से दोने ही बल्ले बाद जो है अपनी टीम के स्कोर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाते हुए दिखाई देंगे और कौन सीटीम आखिरकार आज के स्मेच को जित तरजिकर पाड़े में स्टफल हो पाएगी कॉमेंस बॉक्स में अपनी राय जो है वो लेता देखा जा दोस्तों तो अभी भी ये तो नहीं बल्ले बाद कितनी तेजी के साथ रनों को बढ़ाते हुए दिखाई देती है और कौन सीटीम आखिरकार आज के स्मेच को जित पाड़े में सब लपाती है जबी देखना तिलचस्प रहेगा दोस्तों मुकाबला जो है बहत्रेद शंदार रोमान चक और जंदार हमें देखने को मिलने वाला है और अभी भी तेरा है स्कोर एक पिकेट गिरे है तीन देश मलों एक उपर गिसमापती हो चुकिए दोस्तों शान मार्स शामहार पर साथ गंदू पर पाँच इसी बेसे गेंज और असकेट को फिर अकबार देखा बल्लेबाज हल के हां तो सकेला यहां पर एक वक्त ऐसा लग रहा था कि गेंज वह बिक्टो पर जाकर फिनिश हो जाएगी क्योंकि गेंज वह टपा खाकर अंतर की और आई थी और गेंज जो है पहले बेटों पे टकराई उसके बाद पेडों पे टकराई और धीरे धीरे ही सही लेकिन विक्टे की ओर तो है वा जाते हुए दिखाए दी और जैसे तैसे जहां पर बसते हुए दिखाए दिया है बल्लेबाज मार्स के बाद का जा दोस्तों आपकर जगा और अभी भी स्कोर है तेरा रन एक विकेट गिरे हैं तीन दश्मरों दो प्रो किसमापती हो चुगी है इस वेच्मिट ओन के दिखामे स्केंद को खेला था वल्लेबाज ने शीने वल्लेश एक रन और लेने का मौका था दोस्तों आपकर जगा लिया नहीं र अभी एक विकेट गिरे हैं तीन दश्मरों तीन प्रो किसमापती होचकी दोस्तों सॉन मार्स ने बारा केंद ओपर छेर नम राये हैं वही दूसरी तरफ देखा जाए यहां पर चौका पिसली गेंद पर हमें लगता हुआ दिखाए दिया था और इस चौके के साथ 17 हो चुके हैं स्कोर एक विकेट गिरे हैं तीन दश्मरों चार ओंगरों की समापती हो चुकी है चौंसन गेंद बाजी कर रहे हैं और कहीं न कहीं सौन मार्च ने तेरा गेंद पर 10 वही सामहार पर जो है वो साथ गेंद पर पांच रनम नागर कर दिखाए एक वक्त ऐसा लग रहा था दोस्तों कि इस गेंद को कैस किया जा सकता है मिरॉन के दिशा में प्रियाश बर्च चौंसन गेंद इंडिया तो इस चौंसन गेंद पर पांच रनम नागर कर दिखाए और अभी देखा जाए दोस्तों यहां से दोने ही वल्लेबास कि दिखी के साथ रनम की गति को बढ़ाते दिखाए देते हैं यह भी देखना दिल्चस्प होगा दोस्तों एक किस है स्कूर एक विकेट गिरें हैं तीन दस्वालों पांच उफ्रों किसम आपती हो चुगी है सैम हार पर चौदा गंदो पर चौदा वही वाकट जगा साथ गंदो पर पांच वही मिसल मार्स चौदा गंदो पर चौदारन बनाकर क्रिस पे मौचू था दोस्तों और देखना होगा कि क्या जहां से भी यह दोने ही वल्लेबास कितनी तेजीतरन बढ़ाते हैं गूप टिल ड्रोप किया हम ने स्ट्रीम अत्याग भाई हम भी हमने भी ड्रोप किया दोस्तों अगर आप भी हमार अपने टीम बनाना चाहते हैं तो अभी तक हमारे टेलिग्राम चैनल फैंटसी बाबा के साथ जुड़े नहीं है तो जाईए हेड टो हेड ग्रैंड लिंग स्मॉल लिंग सभी जो है वो टीमें आपको हमारे टेलिग्राम के माध्यम से मिल जाएगी तो 22 हो चुके है स्कोर पर एक बार जॉन्चन की अगेंट और यहाँ पर एक और यहाँ पर बाल बाल बस्ते हुए दिखाई दे रहे हैं मिल मार्च वह इस खेंद को उठा कर खेरा था लेकिन इस खेंद को शौट फाइन लेकिन गेंद को कैस नहीं कर पाए और एक जीवनता अमलता हुआ निश्चे तोर पर कहा सकते हैं दोस्तों कि एक बड़ा बिकेट का पतन लगबग होते होते जो है वो बस्ते हुए दिखाई दे रहे हैं जहां पर बल्लेवाज की बात करें दोस्तों तो देखना होगा कि क्या अभी भी जहां से ये दोने ही बलंळबाजों की जोड़ कि झोड़ जो है अपनी टीम के स्कोर को कितीनतेजी के साथ पढ़ाती वदिकाई देती है लगातार हमारे साथ बने दिये दोस्तो धीर सरा प्यार जो हो क्योंकि टेलीग्राम के माध्यम चाहिए हमारे एक्सपर्ट हमारे एनलिस्ट हमारे पैनलिस्ट जो है वैक टो बैक आप सभी को रिपोर्ट जो है वा प्रोबाइट करा रहे हैं दोस्तों स्कोर है 22 रन एक पिकेट गिरे हैं चार अपरो के समापती हो चुकि है मार्स ने 15 गिंदो पर 14 हर पर ने 7 गिंदो पर 5 रन बना कर क्रिस्प मुझूद है जैमस बाजली जीरो तस आया है गन पाजी करने के लिए पहली गिंद करेंगे जहां पर बिल्लेवाज की बात करेंगे पर जो कि 7 गिंदो पर 5 रन बना कर क्रिस्प मुझूद अगली गिंद बहुती अच्छी गिंद इस गिंद को देखा बल्ले बास सुराचात मकंदा से फिर एक मार खेला है रन जो हम लेने का भी भी कोई मौका नहीं था स्कोर है 22 रन एक पिकेट गिरा है 4 दश्मरों एक उ ब्रिस्पन हीट की तीम ने जीता था और पहले आज के इस मैच में गिंद बाजी करने का फैसला किया था मंतर दिया था मैलबॉन रेनिगेट्स की तीम को पहले बल्ले बाजी करने के लिए दोस्तों और पहले बल्ले बाजी करते हुए मैलबॉन रेनिगेट्स की तीम जो ह पर किया और लॉंगार्ण के दिसा में खेला था एक रन और तोड़ कर दोने ही बल्ले बाजों ने पूरा किया दोस्तों गुल मिलाकर अभी भी तेजी के साथ बढ़ाती भी निखाई देदी है और कौन सी टीम आखिरकार आज के समय पाणे में शफल हो पाती है और कोमेंट्स बॉक्स में अपनी राए जो हवे लिखना ना पुलेगा अगले केंद करने के लिए फिर एक पार जैम्स वाजली अत्यार होंगे और मिसल मार्स ने इसकेंद को देखा सुरा छात मगंदा से फिर एक पार खेला रन जो हवे लिने का मौका था एक रन और तेजी के साथ बढ़ाते हो दिखाई देते हैं और कौन सी टीम अखिरकार आज केस मैच को जीत दर्जिकर पाड़े में शफल हो पाती है जबीडियक न दिल्चस्प होगा हाला कि चनल पना है चनल को सब्सक्राइब करना ना भůलेगा और विडियो को अभी भी लाइक नहीं किया है विडियो को दोस्तों लाइक करना ना भूलेगा दोस्तों 24 से इस दोपे कि रिए हैं चार। तश्मल तीनी फुर के समापती हो जगी है और गेंड जो है बच चले गई थे शीमा रेखा के बाहर छे रनों गलिए और चक्के के साथ ही 30 हो चुके है स्कोर एक बिकेट गिरे हैं और अभी भी जे दोरों ही बल्लेबाद जो है वो बहुत ही सूजबूज के साथ बल्लेबाद ही करते हुए दिखाई दिरा है दोस्तों बहुत थे लाज़ पाफ सौट यहां पर शाम हारपर के द्वारा तेखने को मिला और गेंड को सीधे दर्चकोद रिखा में भेजते हुए दिखाई दिये दोस्तों शाम हारपर की बात करें तो स्कोर जो है अभी भी देखा जा दोस्तों तो 34 हो चुके है स्कोर एक स्कोर के ऊपर से स्केंद को खेला था बल्लेबाज शाम हारपर ने और गेंड चो है वो चली गई थी बाउंडर लाइन के बाहर चार रणों के लिए दोस्तों इस चौके के साथ ही 16 हो चुके है स्कोर 16 न बढ़ाया है शाम हारपर वही मिसल मार्स जो है वो 16 गंदो पर 15 स्केंद को खेला था बल्लेबाज शाम हारपर वही मिसल मार्स ने 16 गंदो पर 15 हारपर ने 12 गंदो पर 18 गंदो पर 18 गंदो बना कर पर मखुद है और अभी ये दोने ही 11 जो है वो बहुत ही सांधार लासबाब बेहत्रेन और जंदार बल्लेबाजी करते हो दिखाई दे रहे हैं दोस्तों तो देखना होगा दोस्तों आपको क्या लग रहा है जहां से दोने ही बल्ले बादों की जोड़ी जो है अपनी टीम के स्कूर को कितने तेजी के साथ बढ़ाते हुए दिखाए देंगे और कौन सी टीम आखिरकार आज के इस रोमन्चक और संदार मुकाबले को जित दरजगर पाड़े में शफल हो पाएगी कोमेंट्स बॉक्स में अपनी रायजो है वर लिखना ना भूलेगा देना ना भूलेगा और चैनल पर अभी नहीं हैं आज के इस मैच को जीत दरजगर पाड़े में शफल हो पाती है अभी भी स्कोर है 36 रन एक बिकेट ग्रे है पांच अब्रो की समाप्ती हो चुकी है स्पीनर चोहेव फिर पार मैथू कोहन में गेंद बाजी करने के लिए आ चुके हैं और देखना होगा इसी बिजवर के अगली गेंद करने के लिए मैथू कोहन में दोड़ना स्टार्ट के अराइटाम और में गेंद बाजी करेंगे पहली गेंद इस गेंद को मार्स ने खेला हलके हाथों से जब तक ही गेंद को फिल्ड कर जाता एक रन और दोड़कर दोने ही बनलेबाज के लिए और कहीं यहां से अभी बनलेबाज के जोड़ी जोड़ी ज़ो है वा देखना होगा कितनी अनिके दुश्वामी तहे दल्चे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ धन्यवाद करता हूँ अपने यूटीब चैनल पे और अभी भी देखना होगा कि यहां से यह तो नहीं बल्लेबाज कितनी तेजीश रन मटाते हैं अलाकि चीवी चोहर की दूसरी गेंद अच्छी गेंद इस गेंद को देखा बल्लेबाज सुरा चात्मा कंदास से फिरक बार खेला रन जो है वलेने का मौका था एक रन और दोड़कर दोनों ही बल्लेबाजों ने पूरा किया और इसे एक रनों के साथ ही 3800 के है स्कोर एक प गेंद के शिमा रखा के बाहर 6 रनों के लिए लॉंग ऑन के उपर से इस गेंद को ठाकर खेला था मार्स ने और गेंद जो हवा चली गई थी बांडर लाइन के बाहर 6 रनों के दोफ्तोर चक्ते के साथ ही 4400 के हैं स्कोर एक बिकेट ग्रे हैं पास तश मलो तीन उफ्रों क स्वापती हो चुगी है अभी भी आठ रन प्रती ओपर के हिसाब से करन्ट रनेट मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम का चलना अगले गेंद फिर अकबार स्केंद को देखा बल्लेबास हलके हाथों से खेला जरूर है और एक रन और तोड़कर दोनों ही बल्लेबास ने पूर आखरकार आज के स्मैच को जीत तरजगर पाड़े में शफल हो पाती है जबी देखना दिल्चस्प रहेगा दोस्तों आपको क्या लग रहा है कॉमेंस बॉक्स में रुखताएगा और चैनल दोस्तों नहीं है चैनल को सब्सक्राइब रुखताएगा वीडियो को लाइक न रनों के लिए है क्या बेहत्रीन शॉट मिड़ बिकेट के ऊपर से एक बड़ा चक्का स्वान मार्स इंसाइड आउट शॉट और चैनल चली गई दर्चको द्रिखा में शेर रनों के लिए दोस्तों क्या लाजबा बल्ले बाजी यहां पर देखने को मिल रहा है इस चक्के के साथ ही स्कोर जो है बावन हो चुके है एक बिकेट गिरे है छे उबरो के स्मापती हो चुकी है शॉट मार्स ने 20 गंदो पर 29 रन बना चुके है शाम हार पर जो है वो 14 गंदो पर 20 रन बनाकर क्रिल्स पर मचूद है और अब भी बावन हो चुके है स्कोर एक बिकेट गि में शफल हो पाती है दोस्तों अभे भी देखना दिल्चस्प होगा हाला कि 52 है स्कोर एक बिकेट गिरे हैं 6 उपरो के सिमापती हो चुके है मार्स ने 20 गंदो पर 31 हारपर ने 14 गंदो पर 20 तरन बना कर क्रेस्पा मुझू था दोस्तों 22 है स्कोर एक बिकेट के लिए है 6 उपरो के सिमापती हो चुके है और कहें नहीं एक्स कोर गंदबाजी करने के लिए आ चुके है राइट आम ओर तो भिकेट जो कि पिसले ओवर में एक रंड करस किया था और एक महत्रजपोर बिकेट एक्स ब्रैट टेट को मिलता हुआ दिखाई दिया दोस्तों देखना होगा शाम हारपर और शान मार्स के चोड़ी जो है अभी भी अपनी टीम के स्कोर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाती हुद दिखाई देती है और कौन जिटीम आखिरकार आज के स्मैज को जीत पाने में सफलोपादी है देखना होगा दोस्तों क्या लग रहा है जहां से ये दोने ही बल्लेबास जो है वो कितनी तेजी के साथ रनों की कती को बढ़ाती हुद दिखाई देती है तो जहां से अभी ये दोने ही बल्लेबास के जोड़ी जो है वो देखना होगा कितनी थे जी के साथ रनों की गती को बढ़ाती हुद दिखाई देती है लगातर हमारा साथ तने दे दोस्तों धेर साला प्यार जो हुद देत रही है चनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है चनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरू कर लजएगा वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को सा 777 हो चुकी है है स्कूर 1, 2 फिरू कि समाप्ति हो चुकी है मार्स न एक इसकदों पर 37 साम Bears आंद पार सतुद के यह तो स्कैला जब तक ही ढ़ंड को फिल्ड कै जाता एक रन और दढ़ करदों नहीं बल्लेबाज ने पूरा किया और इसी एक रणों के साथ हैं ठावन हो चुके हैं स्कोर एक बिकेट किरा है छे दश्मरों तीन उफ्रों के समापती हो चुके हैं मार्स ने भी 22 गंदों पर 34 वही हारपर ने 15 गंदों पर 21 रन बना कर क्रिस परमजुद है और तोर चनल को सबसक्राइब दो कर लिजएगा वीडियो को दोस्तों बिडियो को लाइक चριूं कर लिजएगा दोस्तों तकि आने वाले हर क्मेस कि कमेंधर जबस और आट लाटना ने उगले गयंद करने के लिए फिरक मारकें बात टोड़ना स्टार्ट किया गयंद और इस तो मैं रन जो हो लेने काभी भी कोई मौका नहीं था दोस्तो तो वीडियो को भी लाइक नहीं किया दोस्तो वीडियो को लाइक करना ना भूलेगा चनल को भी भी सब्सक्राइब नहीं किया है चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा दोस्तो ताकि आने वाले हर एक मैंच की कॉमेंटरिज जो होगा सबसे पहले इस चनल के माद धिम्चाब आप तभी के साथ लागातार लाते रहेंगे दोस्तों सुनात रहेंगे मैं आनिके दगश्वामी तहे दल शेब बहुत स्वागत करता हूँ धन्य बाद करता हूँ देखना होगा कि क्या जहां से ये दोने ही बल्लेबाज अभी अपनी टीम के स्कोर को कि दिनी तेजी के साथ बनाते हुदी दिखाई देते हैं इसे बीजी सुपर के अगली गैंद फिर एक बार इसके इंद को देखा बल्लेबाज सुना चात्मा गंदाश फिर एक बार खेला रंड जो है वो लेने का कोई जहां पर अबापकर जगा एक रंड तोड़कर दोने ही बल्लेबाज उन्हें पूरा कर लिया देखना होगा दोस्तों क्या लग रहा है जहां से तोड़े ही बल्लेबाज जो है वो कितनी अतेजी के साथ रंडों को बढ़ाते हुए दिखाई देती है और कौन सी टीम आखिरकार आज के स्मैल्स को जो है वो जित दर्जिगर कर बाने में श्रफल हो पाती है लगातर हबारसाथ बने रहने के आप सुद्रिशकों का मैं अनिकेद गुस्वामी तहे दल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ धन्य बात करता हूँ अगली गैन पर बारस के इन को देखा बल्लेबाज हलके हाँ तो फिर एक मार खेला यहाँ पर और रन जो है वो लेने के स्कोर को कितनी थेजी के साथ बढ़ाते हो दिकाई देते हैं और कौन सी टीम आखिरकार आज के स्मैज को जित पाने में सब अलो पाती है लगातार हमारा साथ बने रहने के लिए आप सुद्रिशकों का मैं अनिकेद वश्वामी बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ धन् के सिमापती हो चुचके है श्याम हार पर 17 गिंदो परवाईश मार्स ने 30 गिंदो पर 35 तीस रन बना कर घ्रिस परमजुद है सीवी सिवर के अगली गयांत करने के लिए प्रक्मार जॉन्चन जो है वा त्यार होंगे शाम ना करेंगे मार्स ने इस गिंद को देखा हलके हा दस रन खरच किया है कोई बिकेट जो है वा जॉन्चन को मिलता हुआ दिखाई दिया नहीं है दोस्तो तो देखना होगा आखिरकार ये दोनों ही बल्ले बाद जो है अभी भी अपनी टीम के स्कोर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाते हुए दिखाए मैं आ गया हूँ फैंट जाने के लिए फ्रकबार जॉन्चन की एक हैं ती एक जोन्चन की और इस केंट को देखा बल्ले बाद ने सुरा चाथ मा कंधाशे फिर एक पार खेला था और रण जो है लेने का कोई मौका नहीं था एक पिकेट गिरा है साथ-दश्मल्वरो दो बुरू किसमापती हो चु लिगेंद करने के लिए प्रकबास जॉंसन जो हो दोड़ना स्टाट किया हरबर के ले गेंद होगी और यहां पर हरबर जो हो बला जरूर चलाया था दोस्तो लेकिन गेंद और बल्ले में कोई संपर्क नहीं और घेंद चले गई बिकट की परके हाथों में रन जोह लेने का क में जो हम सबसे पहले हम आप सभी के साथ लगातार लाते रहेंगे दोस्तों सुनाते रहेंगे दोस्तों मैं अनिक एदगर श्वामी बहुत बहुत श्वागत करता हूँ अपने योट्यूब चैनल पे दोस्तों और अभी यह तो नहीं बल्ले बाजी करते हुए दिखाई तर्ड मैन के दिसामें ये गेंध गई थी और जब तक की फिल्ड कर जाता एक रन और दोड कर दो नहीं बल देबाचों ने पूरा किया कुल में लाकर 62 हो चुके है स्कोर एक पिकेट किरा है 7.4 अफरो के समापती हो चुके है मार्च ने 24 गंदो पर 36 हारपर ने 20 गंदो पर 22 रन बना करें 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 समचुद है जॉंसन ने 1.4 अफरो की गंद बाजी की है 10 रन खरस किया है कोई बिकेट जो है अभी तक चॉंसन को मिला नहीं लेकिन अभी भी वासट है स्कोर एक पिकेट किरा है दोस्तो इसी भी सुवर के अगले गंद करने के लाए फरकपार चॉंसन दोड़ना स्टाट किया गंद को उठाकर ज़रूर खेला था दो रन और तेजी के साथ दोड़कर ये दोने ही वल्ले बाजों ने पूरा किया इस दो रनों के साथ ही 64 होजगे है स्कोर एक बिकेट किरे है साथ दश्मलों पांच अबरों की समापती होजगे है दोस्तो जहां से अभी भी देखा जा दोस्तो तो ड्रिंक्स प्रेक में 13 किंदों का खेल बचेगा और आने वाले 13 किंदों पर मेलबॉन रैनिगेट्स की टीम जो है वो आखिरकार जहां से कितनी तेजी के साथ रनों की गत्ती को बढ़ाएगी हाला कि ये दोनों ही बल्ले बाज ब फ्राइब किया बल्ले बाज ने एक रन और दोडकर दोने ही बल्ले बाज़ोंida पूरा किया और इसे एक रनों के साथ ही 65 हो चुके है स्कोर एक बिकेट गिरा है एक बिकेट की डिशा बिकेट गिरा है मेलबॉन रैनिधेटक्र की टीम Tages जा दोस्तों तो आपको क्या लग रहा दोस्तों कमेंस बॉक्स में जरू बताएगा अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भूलेगा दोस्तों ताकि आने वा प्रोकी गनबाजी की है नौर रुन खरस किया और एक बिकित अभी तक एक स्प्रैटलेट को मिलता हुआ दिखाई दिया है दोस्तों तो अभी भी 65 है स्कोर एक बिकित गिरा है आठ ओवरू की समापती हो चुगी है दोस्तों ने गनबाज अब देखना होगा कौन से जो के दोरा पहली गनब इस गनब को देखा वल्लेवाज हलके हाँ तो उस खेला चब तक गनब को फिल्ड कर जाता एक रन और दोड़ कर दोने ही पल्लेवाजन पूरा किया और इस एक रनों के साथ 66 हो चुगे है स्कोर एक बिकित गिरा है आठ दिशमलों एक उफ्रो की सम आपती हो चीगे दोस्तों आपको क्या लग रहा है दोस्तों यहां से यह दोने ही पल्लेवाजों की जोड़ी जो है अभी भी अपनी टीम के स्कोर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाती विदिकाए देगी और कौन सी टीम आखिरकार आज के इस मैच को जितपाने में सफल कर पवेलियन लौट चुके हैं 21 केंदों पर 22 रण बनाकर फाइनले के दिसा में इस स्केंद को स्वीप किया था बल्यवाजने हाला कि फाइनले के दिसा में फिल्डर ब्रॉन मोजो थे और स्केंद को कैस कर लिया गया और 66 के योग पे मेलबॉन एनिगेर्स की टीम का दू है वो कहीं न कहीं 40 रण बनाकर क्रेस्प मजूद है दोस्तों और हमी भी जहां से हाला कि विक्टो का पतन लगातार नेमी तंतराल पे होता जा रहा है और हमी भी देखना होगा दोस्तों कि क्या इस रोमान चक और संदार मुकाबले को कौन सी टीम जीत दरजगर पाड़े म 8.2 बुकी समापती होती हुए दिखाए दी है और तोनों ही बल्लेबाद जो है अभी भी बेहतरीन बल्लेबाद जी करते हुए दिखाए दे रहे हैं और कहीं न कहीं जहां से ये दोने ही बल्लेबादों की जोड़ी जो है वो देखना होगा कि जनी तेजी के साथ रहनों की गती को बढ़ाती हो दिखाए देती है और को उन्सी टीम आखिरकार आज के इस मैच को जीत दर्ज करपाने में सफल हो पाती है लगातार हमारा साथ बने रही है धिर सारा प्यार देते रही है और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों चैनल को की लाई सीविच अटिया कषेक देखाए दोस्तों यह सबस्क्राइब देखा चैनल करण देखाए और चारणतल कर छान बocaळा सब्सक्राइब promotes आइब दो ढेकर चांतल किया है अब्रेट लेगा जाए say जहां से देखना होगा ब्रेट यह सोबर की अगली गेंद, अरुन फिंस के लिए गेंदों की देखना होगा, अरुन फिंस इसकेंद को उठाकर खेला है, हवाओं में गेंद, और यहापर, गेंद चली गई बाउंडर लाइन के बाहर, चार रड़ों के लिए, कदमों का इस्तमाल किया था, मिड बिकेट के दिस वही अरुन फिंस दो गेंदों पर चार रन बनाकर क्रिस्प मवजूद है, और अभी भी सत्तर है स्कोर दोस्तों, दो विकेट गिरा है, आठ देशिमलों चार, अबरु की समापती हुचकी है, दोस्तों, क्या लग रहा है, बच्छी हुद दो गेंदों पर और कोई बड़ बासल के हाँ दोस खेला, रन जो हब लेने का कोई मौका नहीं था, सत्तर है स्कोर दो विकेट गिरे हैं, आठ देशमलों पांच अबरु किसमापती हुचकी है, दोस्तों, तो देखना होगा दोस्तों, अभी भी बिज़तों नहीं बलने पाजों की जोड़ी जो है, अभी गैकवार जी हमार साँ जुड़े हुए हैं, बहुत बहुत दने बाद आप सभी का, स्कोर जो है सतर है, दो विकेट गिरे हैं, आठ देशमलों पांच अबरु किसमापती हो चुकी है, दोस्तों, वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को दोस्तों लाइक जरू कर ले गा, इसे भी जोर की आखरी गैंद फिर रखवार अच्छी गैंद थी, और एंफिंस ने इस गैंद को देखा जरूर था, और कट किया था बैकवर पॉइंट के दिसामें सीधे, फिल्डर के हाथों में गैंद, रन जो हो लेने का कोई मौका नहीं था, स्कोर है सतर रन, दो मुकाबला जो है, बहतरीन हो रहा है, दोस्तों मुकाबला जो है, वह संदार हो रहा है, मुकाबला जो है, रोमान्चक और जंदार हमें देखने को मिल रहा है, दोस्तों और देखना होगा कि क्या इस रोमान्चक और जंदार मुकाबले को, बहतरीन और जंदार मुकाबले क कौन सी टीम जित दर्जगर पाणे में शफल हो पाती है जबी देखना दिल्चस्म होगा आपको क्या लग़ा है कॉमेंस बॉक्स में बताना ना भूलेगा और चनल पे दोस्तों अभी भी नए है चनल को जो है वो सब्सक्राइब करना ना भूलेगा वीडियो को लोस्तों ला अभी भी यहा किया है अभी भी भी यहाषन ने चनल किया है कोई बिकट जो है अभी भी हासल नहें किया पिर अपर आप छी गेंथी स्केंद को देखा बल्ले बाद सुरा चात मकंदा से खेला रंजो हम लेने का कोई मौका नहीं था दोस्तों और अभी भी स्कोर है कत्तर अंदो बिकेट गिरे हैं नौद श्मलों ती रफ्रों के समाप्ती हो चुकी है क्या लाजबाब गंद बाज दूसरे टपा में हलाकि मापकेज़े का दो रंद वाड़कर पूरा गया था जहां पर ये दोने ही बल्ले बाजों ने एक वक्त ऐसा लग रहा था कि गेंड जो है वो चौके के लिए चले जाएगी लेकिन चौके के लिए गई नहीं और अभी भी जो है ये दोने ही बल्ले दोस्तों तकी आने बले हरक मैस की कमेंट फ्रेज जो हम सबसे पहले शनल के बाद देमचा हम आप सभी के साथ लगाता लात रहेंगा चौका जी हां क्योंकि जब गेंड प्रकड रहे थे तो जूता चो है वो सट्ता हुआ दिखाई दिया था और चौका यहां पर मिल चुक है दोस्तों शौन मार्स अठाइस खेंदों पर 41 रंबना चुके है वही एरोन फेंस आठ खेंदों पर 9 रंबना कर रगस पहुचुद है कोहन मैन एक देश मलों पांच अपरो की गनबाजी की है 22 रंखरस किया है कोई बिकेट जो है वह को मिलता हुआ दिखाई दिया नहीं अतीजी के साथ अरणों की गती को बढ़ाते हुँ दिखाए देते हैं और कौन सिटीव आखिरकार आज के इस मैच को जीत तरजगर पाने में शफल हो पाती है लगातर हाबारा साथ बनेरे दोस्तों धेर सारा प्यार जोह देत रही है और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब रूख जाएगा वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक शरूर कर लजाएगा दोस्तों ताकि आने वाले हरक मैस की कमेंट फ्रेज जो हब सबसे पहले इस चैनल के माध्यम साम आप सभी के साथ लगाता रहेंगे दोस्तों सुनाता रहेंगे मैं अनिकेद को स्वामी तहे दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ धन्यबाद करता हूँ अपने यूटीब चनल के माध्यम से दोस्तों और अभी भी देखा जाए यहां से यह तो नहीं बल्लेबाद कितनी तेजी के साथ रनु की गति को बढ़ाते हो दिखाए देते हैं और कौन सी टीम आखिरकार आज के स्मैच को जीत दरजगर पाने में सफल हो पाती है मैं अनिकेदगश्वामी तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ धन्यबाद करता हूँ अपनी यूटीब चनल पर दोस्तों और देखना होगा कि क्या इस रोबांचक और संतार मुकाबले को कौन सी टीम जो है वो जीत दरजगर पाने में सफल हो पाएगी जबी द दोस्तों और चनल को सब्सक्राइब करना ना भुलेगा और वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किया है अब वीडियो को दोस्तों लाइक करना ना भुलेगा 47 है स्कोर दो विकेट गिरे हैं 10 ओबरो की सबापती हो चुकी है मार्च ने 29 गिंदो पर 42 वही एरुन फिंस ने 8 गिंदो पर 9 रन बढ़ा कर क्रेस्पर हो चुदा और मैथू कुहन मैन दो पर की गनबाजी की है 23 रन खरचकिया और कोई बिकेट जो है वो मैथू कुहन मैन को मिलता हुआ दिखाई अदिया नहीं है दोस्तो इसकोर है 47 अभी भी दो विकेट गिरा है 10 ओपरो की सबापती के बाद मार्च और फिंस के जोड़ी क्रिस पर मदूद है और दोने ही वल्ले बाद जो है अभी भी देखना होगा जहां से कितनी तेजी के साथ रनों की गत् सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब रोक जाएगा और वब दिखना दोस्तों All को सब्सक्राइब जब हम आपकर सबसे पहले अब सबस्ब से हां सबसे हैं डिएमी के आइठिया मा All तो सब्सक्राइब आप sm gefragt स्कूर जो है वो देखा जाए अभी भी जहां से देखना होगा कि जिदोने हीवले बास जो है वो देखना होगा कि जिदनी तेजी के साथ रणों की गती को बढ़ाते हुए दिखाए देते हैं हाला कि अभी भी भी स्कूर जो है वो देखना होगा आज के इस मैच में कौन जी ना भुलेगा दोस्तो अ बेटी के नहीं किया है और कौन जिटी माखर कार आज केश मैंच को इत्पाणे में सब हुलो पाती है इस वह ठिका हुआ है इसकोर डोबी के लिए हैं दस अश्मलों दो फिरो अगली गेंद करने के लिए प्रकबार जाम स्वाजली के आगेंद और स्केंद को देखा वल्लेबास और चात मकंदास से खेला रंज वह लेने का कोई मौका रहे था तक्तर है स्कोर दो भी किट गिरे हैं दस तश्मल दो बुरुके स्माप्ती हो चुगी है दोस्तों स्केंद करने के लिए प्रकबार जाम स्वाजली दोर्ना स्ट्राट के आगेंद अचिगेंद को देखा वल्लेबास स्वराच शात मकंदास से खेला रंज वह लने का कोई मौका नहीं है दो दो बिकेट गिरे हैं दस तसमलों तीन व्रोकी स्वापती होजगी है दोस्तों मुकाबला जो है बहतरें शंदार रोबान शक और चंदार होना दोस्तों अभी भी मार्स ने 30 गंदों पर 43 वही एरुन फिंच ने दस गंदों पर 9 रूर रण मना कर रुकिस मौझूद है जैनस वाज ने एक तसमलों तीन व्रोकी स्वापती होजगी है पंदरह करस किया है कोई बिकेट जो है अभी तक जैनस वाज नी को मिना नहीं अभी भी अठटर है स्कोर दो बिकेट गिरे हैं स्कोर दो बीकिर गिरे हैं 10.4 उब्रों की समाप्ती हो चुकी है लगातार आवारा साथ बने रहने के लिए आप सुदर्जकों का मैं अनिकेद को स्वामी तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं धन्य बात करता हूं अपने जियो ट्यूट्यूप चैनल पर दोस्तों बना करके समचूद है दोस्तों अगली गेंद फिरकबार सकेंद को देखा बल्लेबाद शुरा चात मगंजार शेफिरकबार खेला रंच वह लने का कोई मौका नहीं था स्कोर जो है अभी भी दिका हुआ है डटा हुआ है रुका हुआ है और ये दोनों ही बल्लेबाद जो हर एक मैस की कमेंटरे जो है वो शब्से पहले चनल के माध्वें से हम आप सब इक साथ लागा तर लात रहेंगे दोस्तों सुनात रहेंगे सकोर जो है वह लागा तर बढ़ता जा रहा दोस्तों और अभी भी दोने ही बल्ले बाज जो है वो देखना होगा कि कितनी तेजी के स जातर रनों की गतिव को बढ़ाती वरी खाय देती है लगाता रहा बार साथ बने धेर सारा प्यार जो है वो दितर है और चनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों चनल को सब्सक्राइब रुखज़गा इसे भी जोर के अगली गेंद करने किला त्यार पिर एक वार एक गे क्रिस मोजुद है जैम्स वैसली दो भूखिकन बाजी के 17 खरच गिया है और कोई बिकेट जो है वो जैम्स वैसली को मिलता हुआ दिखाई दिया नहीं है दोस्तों अभी बताना चाहूँगा दोस्तों की 80 है स्कोर दो भी किट गिर है 11 अबरो के समापती होचकी है मार्स ने 32 गिंदो पर 44 वह अरुन फिंस ने 11 गिंदो पर 10 रन बना कर क्रिस मोजुद है और वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं क्या दोस्तों वीडियो को लाइक और चनल क दोस्तों अभी भी सब्सक्राइब नहीं क्या दोस्तों चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा ताकि आने वाले हर मैंच की कमेंटर जो हब सबसे पहले इस चनल के बाद देम आप सभी के साथ लगाधार लाथे रहेंगे दोस्तों सुनात रहेंगा मैं आनिकेदक श्व और अभी भी देखा जाए तो यहां से यह दोनों ही बल्ले पास जो है वो देखना होगा कि कितनी तेजी के साथ रणों की गत्थी को बढ़ाते हो दिखा देते हैं आपको क्या लग रहा है कॉमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जो है वो देना ना भुलेगा और चैनल पे पूरा कर लिया और इसमयेट्छ को जित पाने में सफ़न हो पाएगी कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएगा और चैनल पे दोस्तों ने है चलन को दोस्तो शब्सक्राइब जरू कज़एगा वीडियो को लाइक नहीं कहा दोस्तो वीडियो को लाइक जरू कज़एगा दोस्तो तो जी भी देखना दिल्चस्प होगा इसी बीचे गैंद और असी के साथ ही एक और बना भी केंट जी हां दोस्तों मीट आफ में इस केंद को केंज कर लिया गया और और एक्यासी के योग पे मैलबॉं डेंगे अर्स के टीम का तीसरा जटका एरोन फीन्च बारह गेंद बना कर आउट होकर पविलियन लौट ते हुए THE दिखाए जा रहे हैं तो एरोन फिंस जो है वा बारह गंदों पर दस रन बना कर आउट होकर पबिलियन लौट चुके हैं और मेचल नियासिर को मिलता हुआ पहली शफलता दो दश्मलों दो खुरो की गंदबादी के बारह रन घर्ज किया मेचल नियासिर ने और हलकी सी पटकी हुए गेंद थी औ इस गेंद को डिप कफर के उपर से उठा कर खिलना चाहते थे बल्लेबाज लेकिन गेंद और बल्ले में कोई खास संपर्क हुआ नहीं और जहां पर आउट होकर पबिलियन लौटते हुए दिखाई दे रहे हैं बल्लेबाद की बात कर दोस्तों ते एक बड़ा बिकट का पतन हो चुका है जियां दोस्ते एक बड़ा बिकट का पतन जो है वह हो चुका है और विक्टो का पतन लागातार जारी है दोस्तों और देखना होगा कि क्या जहां से अभी वे जदो नहीं बल्लेबाजों की जोड़ी जो है वो कितनी तेजी के साथ रनों की गती को बढ़ सुनाते रहेंगे मैं निकित को श्वामी तही दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूं धन्यबाद करता हूं अपने योट्यू प्यानल पर दोस्तों और देखना होगा कि क्या जहां से अभी वे जदो नहीं बल्लेबाज अपनी टीम के स्कूर को कितनी तेजी के साथ का नहीं था दोस्तों तो स्कूर जो है वह अभी देखा जा दोस्तों अच्छा वल्लेबाज जहां पर करते हुए दिखाए द रहें यह दोने ही वल्लेबाजों की बात करें लगातर हवारा साथ बने रहनी करता हूं धन्यबाद करता हूं बित्व का पतन जो है वह लागात देखना होगा मिशल मार्च ने इसकेंद को टाकर खेला गेंद गई बांडर लाइन के बाहर चानरों के लिए देखना होगा मिशल मार्च ने इसकेंद को टाकर खेला मिशल मार्च ने इसकेंद को टाकर खेला मिशल मार्च ने इसकेंद को टाकर खेला खेला गेंद गई बाहर चार रनों के लिए दोस्तों अलगी सी पैरोपी अगेंद थी और फिर एक बार जैसी गेंद वैशा अंजाम गेंद चले गई सरपड तोड़ते हुए मेड बिकेट आपकर जगा फाइन लेक के दिसा में चार रनों के लिए और चोखे के साथ ही स्कोर की बात करते हैं 90 हो चुके हैं स्कोर तीन बिकेट गिरा है 12 अबरो की समापती हो चुके दोस्तों विडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों विडियो को लाइक जरू कर लजएगा चनल को दोस्तों ही सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों चनल को सब्सक्राइब जरू कर लजएगा ताकि आने वाले हरक-पैंस की कमेंटरेज जो हब सबसे पहले चनल के मात देमसाथ आप सभी के साथ लगातार लाते रहेंगे दोस्तो जुनाते रहेंगे दोस्तो मैं निकेत गश्पामी तहई दिल शे बहुत बहुत स्वागत करता हूं धन्य बात करता हूं अपने YouTube चैनल पे दोस्तों और अभी भी देखा जाए यहां से यह दोने ही बल्लेवाजों के जोड़ी जो है वो कितरी तेजी के साथ रणों की कती को बढ़ाते हैं और कौन सी टीम आखिरकार आज के समयच को जीत तरजगर पाने में शफल हो पाती है जब दोस्त नहीं है चनल को सब्सक्राइब रुकर जेगा आप वड्यो को लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक जरू कर लजगा ताकि आने वरे हर्क मैंस की कमेंटर जो हब सबसे पहरे समयच के माद नम से आप आप सभी के साथ लगातार राते रहेंगा दोस्तों सुनाते रहेंगे दोस्तों मुकाबला जो है दिल्चस्प संदार रोबांचक और जंदार हो रहा है दोस्तों और देखना होगा कि क्या इस रोबांचक और संदार मुकाबले को कौन से टीम जिद्र जिकरपाणे में जो है वो सफल हो पाती है जबी देखना दिल्चस्प रहे चाहिए भी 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 देखा जाए न्बहे हो चुके है स्कोर 15 मी के डिगे दोनो ही बल्ले बात जो है अभी भी अपनी टीम के स्कोर की गती को जो है वो कितनी तेजी के साथ बढ़ाते हूँ दिखाई देते हैं और कौन सी टीम आखिरकार आज के स्मेंच को जीत दर्जगर पाने में शफल हो पाती है दोस्तों बकाबला जो है दिलचेस्प संदार, रोमांचक और जंदार होरा दो तो देखना होगा इसे बीचे गैंद और स्केंद को फिर एक बार खेला बल्ले बात ने शफीदे बल्ले शेर रन जो हमले लेने का अभी भी कोई मौका नहीं था स्कोर जो है अभी भीटी का हुआ है, डटा हुआ है, रोका हुआ है दोस्तों और दोडो ही बले बाद जो है, अभी भी देखना होगा खिद इतजी के साथ रनों की कठी को बनाते हुआ दिखाए देते हैं 90 हो चुगे हैं स्कोर 3 गेंद ग्रें वारा चीज वुड़ हैं मार्स्ने 35 गंदों पर 53 गंदों पर एक रण बनाकर ग्रेश मुजूद है जॉन्सन गिंपाजी करें अगली गेंड पर अच्छी गेंद थी स्किंद को देखा वल्लेबाद चौन चन ने सुराचात मकंदाशे फिर एक बार खेला रन जोहव लेने का कोई मौका नहीं था नब्बे है स्कूर तीन भी किट गिरे हैं बार हज़श मलो तीन उब्रो किसमा आपती खुची किया दोस्तो तो आपको क्या लग रहा दोस्तो यहां से अभी भी बच्चे हुए रनों को कितनी खेली के साथ बनाती हुए दिखाए देगी यह तोने ही वल्ले बाद की बात के जाए कमेंस बॉक्स में अपनी राय जोहवे लिखना ना पुलेगा और चैनल पे दोस्तो नय है चैनल को सब्सक्राइब करना ना पुलेगा दोस्तो इस एक रन जो है वो हाला कि कही ना कही देखे तो साथ दश्मनों एक एक रन प्रती ओपर के हिसाब से Brisbane hit के सामने जो है वो रेनिगेट्स की टीम बल्ले बाजी करें अगली गेंद बहुत ही लाजबाब ये गेंद थी दोस्तों और इस गेंद पर बल्ला ज़रूर चलाया बल्ले बाज गेंद और बल्ले में कोई संपर्क नहीं और गेंद चली गई बिकेट की परके हाथों में र बारा गेंद उपर दो चोख को कविलर दस रण बनाए और नैसर की गेंद थी और उश्मान ख्वाजा ने हलाकि कैस पकड़ा था और कहीं न कहीं आउट जो है वो कराकर पपिलियन की राह जो है वो दिखाए थे जहां पर उश्मान ख्वाजा की बात के साथ तो अभी भी यहां से जोनाथन विल्स आने बागी है जिनका एवरेज जो है वो 33 का राता है विल्स अदरलेन आने बागी है जिसका एवरेज जो है वो 15 का राता है टॉम रोजर्स आने बागी है जिसका एवरेज जो है वो 17 का राता है याने अभी भी बल्लेबाजी में कह सकते हैं कि ग को देखा बल्लेबाद हलके हाथों से फिल एक वार खेरा है और गेन जो है वो एक बाक्ता है शाल अग रहा था कि विकट की पर अगर चाहते तो इस खेंद को कैस कर सकते थे लेकिन बाल बाल पच्टी हुए दिखाए दिये और तरानबी के योग पर तीन भी केट किना है होगा आपको क्या लग रहा है सहां से यह दोने ही बल्लेबाजों के जोड़ी जो है अपनी टीम के स्कोर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाते में दिखाए देती है और कौन सी टीम आखिरकार आज के समयच को जित पाने में सफल उपाती है लगादार हमारा साथ बने लिए द ब्रोकी केंद बाजी के है 23 रन करज के अगरी गैन पर अकबार इस गेंद को देखा बल्लेबाज हलके हाथों खेला जब तरके गैन को फिल्ड कर जाता एक रन और दोड़ कर दोने ही बल्लेबाज ने पूरा किया दोस्तों इस एक रनों के साथ ही 94 हो चुचके हैं स्कोर 3 इन भी किट किरे हैं 13 हद श्मलोई कफरों के समापती हो चुची है मार्स ने 35 गंदो पर तरिपन क्रिस्टी ने 9 गंदो पर 5 रन बडाकर क्रिस्ट पर मजूद है दोस्तों आपको क्या लग़ा दोफ तो यहां से ये दोने ही वल्लेबाज कतनी तेजी के साथ रनों की अग के साथ ये नठान बे हो चुके हैं स्कूर 3 विकेट गरे हैं 13 दिश्मलो दो फ्रोकी सिवापती हो चुकी है मार्स ने 36 गंदो पर 57 क्रिस्ट ली जो है वो 9 गंदो पर 5 रन बडाकर क्रिस्ट में मजूद है बहुती लाजबाब जहां पर गिंद बाजी हालाकि जी करते हुए दिखाए देरे हैं और देखना होगा कि क्या ये दोने ही बल्ले बाजो के जोड़ी जो है अभी भी अपनी टीम के स्कूर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाते हुए दिखाए देए स्कूर जो है बलाकातार बढ़ता जारा दोस्तों आपको क्या लग रहा है जहां से दोने ही बल्ले पास कितनी तेजी के साथ रणों की गति को बढ़ाएंगे और कौन से टीम आखिर कार आज के स्मैच को जिद्धर जगर पाने में शफल हो पाएगी कोमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जो हो देना ना भूलेगा और चलब दोस्तों नेह दोस्तों चनल को सब्सक्राइब जरू करतेगा वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं क्या दोस्तों वीडियो को लाइक जरू करतेगा ताकि आने वाले हर एक मैस की कोमेंट्रे जो हो सबसे पहले चनल के बाद जमजम आप सभी के साथ लगाता लाते रहेंगे दोफ तो सुनाते रहेंगे मैं अनिकेद गश्वामी तहे दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ धन्यवाद करता हूँ आप सभी का अपनी योटीप चनल पे और अभी भी ये दोने ही वल्लेबाज जो है वो अभी भी गये दोरास गेंद को फिर एक बार खेला बन्यवाद जलके हां तो से जब तक गेंद को फ्ल्ट कर जाता एक रन और दोड़ कर दोने ही वल्लेबाज ने पूरा किया और इसे एक क्रणों के साथ ये स्कोर जो है अभी भी देखा जाए दोस्तों इस निन इन इन रख़िका ह होड़ा दोस्तों एक सो है स्कोर तीन बिकेट कि रहे हैं तेरह दश्मलों चार अप्रो के सिमाप्ती हो जगे हैं मार्स ने 37 गंदो पर ठावन क्रिस्टली ने दस स्केंदों पर छेरन बनाकर क्रिस्ट में मैथ्व कोहन मैं दो दश्मलों चार अप्रो के रहे हैं तो देखना होगा आपको क्या लग रहा है जहां से दोने ही बल्लेबाज अपनी टीम के स्कोर को कितनी तीजी के साथ बढाते हैं देंगे अगले ग करते दो करते एक रन और तोड़ कर दोने ही बल्लेबाज ने पूरा खर लिया दोस्तों गुल बिलाकर इसे कि दो जो रहनों के साथ अपनी टीम के स्कोर को लागाता है वड़ाते हैं यह दोनों ही बल्लेबाज की बात कर दोस्तों आज के समयस में और अभी भी देखा गते हैं वो आज के समयस में कैसी बल्लेबाजी करते हुए दिकाए देते हैं चनल को सब्सक्राइब जो के जगा वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक सिरूर कर देखा दोस्तों ताकि आने बाले हर एक मैस की कमेंट प्रिज जो हम सबसे पहले इस चनल के बा बाज अपनी टीम के स्कोर को कितनी त्यजी के साथ पढ़ाते हुदी घाई देते हैं लगातार हबारा साथ बने रिये दोस्तों धेट सारा प्यार देत रही है अभी भी चैनल पर दोस्तों नहीं है चैनल को सब्सक्राइब जो कज़एगा वीडियो को भी भी लाइक नहीं कि कि क्या जहां से कितनी त्यजी के साथ रनों की कत्ति को बढ़ाते हुद इखाई देते हैं लगातार हवेरा साथ बने दिये दोस्तों एक सुद्धो है स्कोर तीन विकेट गिरा है चौद अबरों के समाप्ति अगली गैन परकवार सकेंद को डाकर खेला बल्लेबाज गैन बाउंड लाइन के बाहर चे रनों के लिए बहुती संदार सोट मैथू क्रिष्टली के द्वारा देखने को मिला हलकी सी जो है वो कह सकते हैं दोस्तों की उबरपिस से गेन पाली थी बल्लेबाज ने और गेन जो है वो हलाकी हलकी सी उबरपिस थी और इस गेन को उठा कर खेला था बल्लेबाजने और गेन जो हो चली गए थी सीधे सीमा रिखा के बाहर छे रनों के लिए दोस्तों तो इस चक्के के साथ ही स्कूर भी जहां पर 108 हो चुके हैं स्कूर 3 बिकेट गिड़े हैं 14.01 के सवापती हो चुकी है जहां होता है जहां नहीं M कुमान का क्या ह मैं तो कुहन में इसी भी जवर के अगले गेन फिर एक बार स्केंद को उठा कर खेला बैक टू बैक डो सक्के दोस्तों यहां पर दो चक्के 144 1414 हो चुके है स्कूर 3 बिकेट गिरा है 14.02 ब्रुके स्वापती हो चुकी है बहुती बहुतरी इन्सोर्ट यहां पर देखने को मिला मैं तो क्रस्ट लोग बहुती लास पाप सो ठलके सी जो है वो प्रपेस केंद फिर पार कदमों का इस्तमाल किया था मिलिकेट के उपर से एक बड़ा चक्का और हमें देखने को मिला और इस चक्के के साथ ही 114 हो चुके है स्कूर 3 बिकेट गिरा है 14.02 ब्रुके स्मापती हो चुगी है तो आपको क्या लग रहा दोस्तो जहां से ये दोने ही बल्ले बाज जो है वो अपनी टीम के स्कूर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाते हुए दिखाए देंगे और कौन सी टीम आखिर का राज के स्मापती हो चुकी है यह से बीचे घरन और स्केंद को फिरएक kommen ऊठाकर खेला वल्लेबाज मैत्यू क्रिश्टली ने और खेंद चले गए सीधें मांड राइन के बाहर 4 रणों के लिए डीप एकफा कबर के दिसामें इस खेंद को खेला था मैंत्यू क्रिश्ट लेने और खेंद जो है वो चले गए थी बॉंड राइन के बाहर चार रनू के लिए दोस्तों और चोके के साथ लगाता रनू की गती जो है वो बढ़ते जा रहा है सर्च पावर प्ले ले लिया गया है या नहीं जी नहीं सर्च पावर प्ले अभी लिया नहीं गया है लेकिन रनू की गती जो है वो लगातार बढ़ते जा रहा है दोस्तों और देखना होगा कि क्या जहां से दो नहीं बलबाद अपνी टीम के स्कोर को कितनी तेजी के साथ बनाते ही दिखा जयते हैं राजुग एक्वार्ट जी हमारसाथ लगातार बने वूए है बहुत भूध धन्य बाद भाई आप सभी का हमारसाथ लगातार बने रहने के लिए धिर साना प्यार देने के लिए पावर सर्ज लिया गया है नहीं जी नहीं राजु गैकवार भाई पावर सर्ज नहीं लिया गया है लेकिन रन जो है वो बन तेजार है है इसी वी सुपर के अगली गैन पर अगली गैन पर इस गैन पर बल्ला जरू चलाया और गेंद जो है वो चले गए थी बैकवार्ट पॉइंट के दे सामें एक रन और जब तक की गेंद को फिल्ड के जाता है दो नहीं बले बाजों ने पूरा कर लिया तो दोस्तों कुल विलाकर इस एक रनों के साथ ही 119 हो चुके हैं स्कोर 3 बिकेट गिरे हैं 14.4 अबरो की सवापती हो चुके हैं मार्स ने 38 गंदो पर 69 रन मराया है वही कृस्ते ने 15 गंदो पर 24 रन मराया कर गिल्स मौझूद है और बैजली ने 2.4 अबरो की गंदाजी की है 34 रन करस किया है कोई बिकेट जो है वो जैम्स बैजली को मलता हुआ दिखाई अदिया नहीं हालाकि अभी भी 119 से स्कोर 3 बिकेट किरा है 14.4 अबरो की सवापती हो चुकी है आज के इस रोबान चक और संदार मकाबले को जीत दरदकर पाड़े में सफल हो पाएगी कोमेंस बॉक्स में अपनी राज सोहब देना ना भुलेगा और चनल पे भी नहीं है दोस्तों चनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक नहीं किये हैं तो वीडियो को लाइक क करते चाण का भी आज कौ को देखाब भिले बाँ सुरा चात Μगंदात से फीर धेन ला चाहते थे किन्द और बले में कोई समपर्क नहीं केंच चली गए बिकेट की परके हाथों में ओबर के समापती हो चुकी है और अभी भी स्कोर जो है वो लाकातार बढ़ता जा रहा है 15 ओबरो की समापती के बाद आज के समेच में 120 है स्कोर तीन बिकेट गिरा है मेलबॉन रेनिकेट्स के टीम का और 120 जी हाँ दोस्तो अब जो है वो लाकातार जहां से ये दोने ही बल्ले बाद जो है वो देखना होगा कितनी थे जी के साथ रणो को बढ़ाती हुदिकाई देती है और कौन सीटीम आखिरकार आज के समेच को जीतर जगल पाने में शफल हो पाती है लगातार हमारा साथ बने दिये दोस्तों धेर सारा प्यार जो हो देतर ही है चनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है चनल को दोस्तों सब्सक्राइब रुक जगा वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेज़ेगा दोस्तों ताकि आने वाले हर एक मैंच की कॉमेंट प्रिजो हब सबसे पहले इस चनल की माद्धियम जब आप सबी के साथ लगाता कर लात रहेंगे दोस्तों सुनाता रहेंगे मकाबला जो हो है। और बालो मलीज सब्सक्राइब की सामें खेला बल्यबाज और एक McN and reward कर दो बल्ले बाजों ने पूरा किया और इसे एक रनों का साथ है स्कोर जो है भी भी एक सुएक किसे स्कोर दोस्तों तीन विकेट गिरा है मार्स ने चालिस कंदो पर एक सट वहें क्रस्टे ने शौला किंदो पर चौबीस रमरा कर क्रेज़ पर मुझूद है और अभी भी भी दोस्तों पर बहुत ही बढ़ियां खेंट खाकर बाहर की और निकली बल्ला चरू चलाया बल्ले बास लेकिन गिंद और पल्ले में फीर एक बार कोई संपर्क नहीं तो देखना होगा दोस्तों लागातार हमारे साथ बने रहने के लिए आप फिवदर्जकों का तहे दिल से मैं अनिकेत को श्वामी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ धन्य बात करता हूँ अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किया दो तो वीडियो को लाइक ज़रूर रिज़रेगा 121 से स्कोर 3 विकेट गिरे हैं 15.2 बुरू की समापती हो चुगी है अगली गेंद करने के लिए फिल्डर के हाथों में गेंद होगी देखना होगा क्रिस्टली जो है इस गेंद पर फिर एक पार कोई बड़ा सोट के लिए जाते हैं या नहीं और देखना होगा कि क्या इस रोमान्चक और संधार मुकाबले को कौन जी टीम जीती है जब देखना दिल्चस्प होगा तो चनल पे भी नए हैं दोस्तो चनल को सब्सक्राइब रुकरता करता हूँ धन्य बात करता हूँ आप सभी को अपने यूट्यीव चनल पर दोस्तो औ और कहीं न कहीं यहां से यह दोनों ही बल्ले बाज जो है वो देखना होगा कि कितनी तेजी से रनों की गत्ती को बढ़ाते हुँ दिखाए देते हैं हाला कि मैथू क्रिस्टले पबेलियान लौट चुके हैं मैथू क्रिस्टले जो है वो पबेलियान लौट चुके हैं और अभी भी जहां से ये दोनों हिबल ने पास अभी भी देखना होगा कितनी देजी के साथ रणों की गत्थी को बढ़ाते हुए दिखाए देते हैं झावार सब्सक्राइब नहीं किया है चंनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है bीडियो कोFit रोक दोस्तों तरक जखी है उआने बाटी ऊफ्सकी की को कॉपनें टरये मेडा के साथ लाड़ी गर अच्छी गेंद को देखा बल्लेबाज सुराचात्मकंदा से खेला जब तक कि गेंद को फिल्ड के जाता दो रन और तेजी के साथ दोड़कर ये दोने ही बल्लेबाज ने पूरा किया तो क्या बात है दोस्तो जोनाथन विल्ड अभी भी आये नहीं है बल्लेबाज जी करने के लिए और कप्तान ने विल्ड सथरलेंड को भेज़ दिया है बल्लेबाज जी करने के लिए तो देखना होगा कि क्या विल सतरलेंड आज के इस मैस में अपनी टीम के लिए कैसी प्रोमेंस करते हैं हाला कि विक्टो का पतन जो है वा लागातार होता जा रहा है और अब भी देखा जा दोस्तों जहां से दोले हिबल लेबाद जो है वो कितनी थे जी के साथ रणू की गत पे मौचू था दोस्तों स्कोर जो है वा लागातर बरता जारा दोस्तों 124 से स्कोर चार बिकेट गरे हैं पंदरा दशमलों पांच अबर की समाप्ती हो चुगी है सौन मार्स चालिस गंदो पर एकशट सतर लेंड जो है वा दो गंदो पर तीन अनमना के रिग्रेस मौचू दा ब्रैटलेट ने तीन दसमलों पांच अबरो की गंद बाजी किया है अभी तक ब्रैटलेट को मलता हुआ दिखाई दिया है दोस्तों अच्छी गंद बाजी हलाकि ब्रैटलेट करते हुए दिखाई द रहे तीन दसमलों पांच अबरो की गंद बाजी अभी तक ब्रैटलेट ने किया है और अट्रा खरस किया है दोस्तों और तीन विकेट अभी तक एक्स ब्रैटलेट को हब लेते हुए दिखाई दिखाई द दे रहे हैं और निश्चित तोर पर दोस्तों इस मैट्स को जो है वो जीतने की जो है और अगर इस से तो होती ही दिखाई दे रही है दोस्तों जहाँ पर रेनिगेट्स की टीम अच्छी परफिविम्ट कर रही है एक सुचोबी से स्कोर दो तो चार्ट बिकित गरे हैं सोला अबरों के समापती हो चुकी है और दोनों ही बल्लेबाद जो है अभी बेहतरीन बल्लेबादी करते को दिखाई दे रहे और अभी देखना होगा जहां से ये दोने ही बल्लेबाद के दिनीटेजी के साथ रनों की गतिकों बढ़ाते हैं और कौन जीटीम आखिर कार आज के इस मैज को जित पाणे में सफल हो पाती है 124 से स्कोर 4 बिकेट गिरे हैं 16 प्रों के समापती हो चुकी है मार्स ने 45 गिंदो पर 62 सदर्लेंड ने 2 गिंदो पर 2 रन बरा चुके है मैट रेंच हो 0 गिंदो पर 0 खरच की है मार्स ने 42 गिंदो पर 63 सदर्लेंड ने 4 गिंदो पर 3 न बना आकर क्रिस पावजूद है मैट रेंच हो इस ओवर के अगली गिंद करने के लिए फिर एक बार दोडना स्प्राट के अगेंद अच्छी गिंद थे सकेंद को देखा बल्ले पास फिर एक बार हलके हां तो सखेला रन जो हवल ने का कोई मौका नहीं था अगली गिंद फिर अगबार डाउन दिले के गेंद नमबार का सारा वाइट पोल करार दिया किया है दोस्तों 16.4 अगरो के समापती हो चीकी है मार्स और सदर्लैंड के जोड़ी जो है वकरेस पर मजूद है 16.4 अगरो का खेल हुए 122 से स्कोर चार बिकेट गरा है और अभी दो गिंद इस वर में फेका जाना बाकि है और आने बाले दो किंदो पर देखता होका कि क्या सोन मार्स और सदर्लैंड के जोड़ी जो है वकदनी तेजी से रनों की कत्ती को बढ़ाती हुई दिखाई देती है दोस्तों अच्छी गिंद थी और इस गिंद को देखा वल्ले बास सुरा चात मगंदा से फीर एक बार खेला रन जो हम लेने का कोई मौका नहीं था इसकोर 128 रन चार भी किर गिरे हैं 16.05 उब्रोकी से बाप्ती हुच किया दोस्तों लगातार हवारा साथ बढ़िजे दुस्तों धेर सारा प्यार जो हो दितरी है सी बेचे गेंद और स्केंद को उटा कर खेला वल्ले बास गिंद गई बाउंड लाइन के बाहर 4 रनों के लिए दोस्तों बैकवर्ट पॉइंट के दिसा में इस केंद को कैट कट किया था वल्ले बास ने और घिंजो है वा चली गई थी बाउंड लाइन के बाहर 4 रनों के लिए और चावके के साथ ही 132 हो चुके हैं स्कोर 4 विकेट गरे हैं 17 ओब्रो की सिवापती हो चुके हैं मार्स ने 44 केंद पॉइंट करने के लिए फिर एक बास यार सकेंद को टाकर खेलना चाते हैं बले बास और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर देखना होगा कि क्या अज़ाहा पर 132 से स्कोर 4 विकेट गरे हैं 17 ओब्रो की सिवापती हो चुकी है मार्स ने 44 केंद दूपर 67 वही बि लगादार हमारा साथ बने रहने के लिए आप फिबरत को का मैं अनिकित गोश्वामी तहे दिल शे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ धन्य बात करता हूँ 132 से स्कोर अभी बिचार विकेट गरा है दो तो 17 ओब्रो की सिमापती हो चुकी है और देखना होगा कि क्या जहा क्या लग रहा है यहां से यह दोने ही बल्ले बाजों की जोड़ी जो है अभी भी अपनी टीम के स्कोर को कितनी तेजी के साथ बढ़ाती हो दिखाए देगी अगली गेंद करने के लिए फिरकबार कोहन में दो आड़ना स्केंद को अठार कर खेला बल्ले बाज गेंद गई और गेंद जो हब चले गई थी बाउंडर लाइन के बाहर चार रनों के लिए और चौके के साथ एकसु सेटी सो चुके हैं स्कूर चार बिकेट गिरा है सत्रह दश मलों तो व्रुकी समाप्ती हो चुके है दोस्तों क्या लग रहा है जहां से अभी भी यह दोने ही बल्ले आज अभी भी अपनी टीम के स्कूर को कितनी तेजी के साथ बढाते हैं देंगे कौन सी टीम आखिर का राज के स्मैच को दरजगर पाणे में शफल हो पाएगी कॉमेंट्स बॉक्स में शरूर बताएगा चैनल पे अभी भी नहीं है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक दरो कर जागा अगली गैन फिर अकबार इसके इन पर बल्ला जरो चलाया है स्कूर लेके दे सामें गई दो रन और तेजी के साथ दोड़कर दोने ही बल्ले बाज़न पूरा कर लिया कोल भी लाकर 149 होचके है स्कूर दोस्तों चार बिकेट गिरा है 17.3 उब्रो के समापती होचके है सात रन फिसली तीन गंदो पर यह दोनों ही वल्ले बाज़नों दोड़कर पूरा किया है कोहन मैं तीन द्समेलों तीन व्रो की गंदौ बाज़े की है 49 रन ख खलस किया है को और स्केंद को देखती ही लालत चरूराए थी उठा कर खेल ला चाते थे लेकिन यहां पर मार्स ने बला चरूर चलाया लेकिन एक रन और जोड़ कर दोने ही बले बाज़ोंन पूरा किया दूसरा रन हाला की लेना चाहते थे दूसरा रन भी पूरा कर लिया और 141 हो चुके है स्कोर अभी तक इस ओर में 9 रन आखरी के 5 गिंदो पर जो है वो खरच करते हुए दिखाए दिये हैं लेकिन अभी देखना होगा दोस्तों की आखरी के गिंदो पर और कितनी अतीजी के साथ रनों की गती को बढ़ाया जाता है और आखरकार कौन जी टीम इस मैच को जीत दर्जगर पाने में शफल हो पाती है जबी देखना दिलचस्प रहने बाला है दोस्तों एक सो एक तारिस है स्कोर 4 बिकेट गरे हैं 17 हतश मरों पांच अपरो की सिमाप्ती के बाद दोस्तों तो देखा जाए दोस्तो आखरी गेंद पर एक रन और तो और करतों नहीं पर लेवाचन पूरा किया और इसी एक रनों के साथ एक सो प्याली सोच चुके है स्कोर चार भी केट गिरा है अट्रा प्रो किसमा अपती के बाद क्या 12 गंदों पर दोस्तो 31 रन बनेंगे क्या क्या 12 गंदों पर 31 रन बनेंगे क्या कोमेंस बॉक्स में अपनी राय जो है वह लिखना ना भूलेगा देना ना भूलेगा और चैनल पर अभी नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक नहीं किये हैं तो वी ही बल्ले बाद अब भी देखना होगा यहां से कितनी तेजी के साथ रणो की गती को बढ़ाते भी दिखाए देते हैं और कौन से टीम आखिरकार आज के समयच को इद बाड़े में सफल पाती है कॉमेंस बॉक्स में अपनी रायसो है वो देना ना भूलेगा और चैनल पर अब भी क्या लग रहा है दोस्तों बचे हुए रणो को कितनी तेजी के साथ बढ़ाया जाएगा और कौन से टीम इस मैच को इद पाड़े में सफल पाएगी कोमेंस बॉक्स में बताना ना भूलेगा अगली गयंद करने के लाफ एक बार जॉन सना आए है लेफ्ट आम अब भी कुछ पूरा किया इसे एक्रणों के साथ 145 हो चुके हैं स्कोर चार बिकेट गरे हैं अट्रा दश्मलो दो फ्रोकी स्वाप्ती हो चुगी है मार्स ने क्याओन गंदो पर उन्याशी सदर लेंड ने छे गंदो पर पांच नव बना कर करस्प मुझूद है जॉन्सन ने तीन देश मलो दो फ्रोकी गंद बादी के अठार अकरज किया कोई बिकेट जो हो जॉन्सन को मिलता हुआ दिखाई अदिया नहीं है दोस्तो अभी भी 145 से स्कोर चार बिकेट गरे हैं अठरा दशमलो दो फ्रोकी सिवापती के बाद मार्श और सदलैंट के जोड़ी क्रस्प मुझूद है दस गंदो का खेल बचा हो और आने बाले दस गंदो पर आखिरकार कितने रन बढ़ेंगे दोस्तो आपको क्या लग रहा अगरी गंद करने के लिए परकबार श्वागत करता हूँ धन्यवाद करता हूँ अभी भी देखना होगा ये दोने ही बल्लेबाज अपनी टीम के स्कूर को किदनी तेजी के साथ बढ़ाते हो दे कहते थे हैं और कौन सी टीम इस मैच को जित पाड़े में सफोलो पाती अगली गेंद पर इस गेंद पर बल्ला श्वागत गिरा है अठरह दशमलो चार अबरो कि समाप्ती होचे है दोस्तो तीन दशमेलों पाच उबरों के गेंबाजी जॉंसन ने किया है 22 रन खरच की है कोई विकेट जो है वा जॉंसन को अभी तक मिला नहीं है लेकिन देखना होगा कि क्या आखरी गेंद पर क्या कोई विकेट जॉंसन ले पाते है या नहीं हलाकि अभी भी 150 हो चुके है स्कोर द विकेट गिरे है 19 सोबरों के समाप्ती हो चुकी है और देखना होगा कि बच्चे हुए रनू को अब जो है वो किदनीत्य जी के साथ बनाया जाता है और कौन चीटीम आगिरकार आज के स्मैच को जित्पाने में सब वह पाती है चैनल पर दोस्तों नहीं है चैनल को सब्सक सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भुलियेगा दोस्तों स्कोर जो है अभी भी देखा जाए नेगन बाज में सलने आशिराया है अगन बाज गरेकले पहले गेंट और अच्छी गेंट इस अदलेंड इसकेंट पर बला चरो चलाया रंजोह लेने का कोई मौकर है तो अभी भी 150 से स्कोर दोस्तों चार पिकित वीडियो को लाइक करना ना भूलेगा दोस्तों ताकि आने वाले हर पैस की कोमेंटर जो हम सबसे पहले चनल के बाद दिम्चे हम आप जबी के साथ लगाता लात रहेंगे दोस्तों सुनात रहेंगे अगली गेंट पर एक बार ये गेंट और स्केंट पर बला चलाया लेकि यहाँ पर कहा चावुट जी हाँ दोस्तों सदर्लेंड आउट होकर पविलियन लौटते हुए दिखाई दरहेंगे अपने ही फॉलत रूम में मिसल ने आसर ने सकेंट को कैस कर लिया और 150 के योग पे मेलबॉन रेनिगेट्स की टीम का पांचवा जटका लगता हुआ यहाँ दोस्तों जोनाथन वेल्स को कफ़तान ने भेज ही दिया दोस्तों जोनाथन वेल्स वन डाउन या फिर तीस चोथे या फिर पांच वेदान पे जो है वो अक्सर हमें खेलते हुए दिखाई देते हैं लेकिन आज के इस मैज में पता नहीं क्यों आप जो है वो बहुत ही जो है वो लेट भेजा गया जोनाथन वेल्स को अक्सर जो है जोनाथन वेल्स जो है वो चौके छके तो बड़े लगाने के लिए जाने नहीं जाते हैं लेकिन करने के लिए परकबार मैसल ने असर के गैंद और पहली ही अगेंद जोनाथन वेल्स ने इस गैंद को ठाकर जरूर खेला था और दो रन और तेजी के साथ दोड़ कर ये दो नहीं वल्ले बाचने पूरा किया कुल बलाकर 152 हो चुके है स्कोर 5 पिकेट गिरा है 19 तश्मरों 3 रुफरो के सिवापती हो चुके है मार्स ने 35 गैंद पर बरासी वेल्स ने गैंद पर दो रन वेल्स ने गैंद आ रहे ये बाउंड लाइन के तरफ जब तक ही दोड़ कराते फिल्डर फिल्ड करते त्रो करत क्यार केड़ के कर check कर लेकिन आकरी वक्त पर जो रुफिल्डर के पास नहीं पहुंच पाये थे नहीं उलाकर जहांपर अभी स्कोर के बात करते हैं 155 पिकेट गिरा है उननीश तश्मर चार इंधारों रईंधि जोनाथन वेल्स के लिए गेंद होगी और देखना होगा क्या यहां पर जोनाथन वेल्स ने इस गेंद को ठाकर जरू खेला था और दो रन और फिर एक बार कैज छूटता हुआ दिखाए दिया मिड़ बिकेट के जिसा में इस गेंद को कैज करना चाहते थे मोरुसलम चेन ल दोस्तों मार्च ने क्रिप्पन गंद उपर बिराशी जोनाथन वेल्स ने तिन गंद उपर छेरन बना कर ग्रेस में वजुद है अगले गंद करने के लिए परकमार मेंसलने अश्र दौर्णा स्टाट किया राइटा वह दो बीके दिखन बाजी करेंगे जोनाथन वेल्स क कर खेला गेंद कैसी मारेका के बाहर छेरनों के लिए दोस्तों इस चक्के के साथ ही 162 चुपे है स्कूर पांच पिकेट किरा है और 136 रनों का टार्गेट जो है वो दे दिया है मैल्मौन रेनिगेट्स की टीम ने दोस्तों नवसकार बहुत-बहुत स्वाकत करता हूँ मै अनिके दुश्मामी फिर एक बार अपने यूट्यूब चल पे दोस्तों तो मैल्मौन रेनिगेट्स और ब्रिस्पेंड हीट के दर्म्यान खेला जा रहा बिग बैस लिग तो 2022 तेज के मैस नंबर नॉकाउट में टॉस्तों है हाला के जीता था ब्रिस्पेंड हीट की टीम ने और पहले गन बाजी करने का फैसला किया था अमंत्र दिया था मैल्मौन रेनिगेट्स की टीम को पहले बल्ले बाजी करने के और निरधारीत बीस ओपरो में मैल्मौन रेनिगेट्स की टीम की तीम की बल्ले बाजी की तो मैल्मौन रेनिगेट्स की तीम की तीम की बल्ल गंधूपर बराजी, मंतिनकपकिल दो कंधूपर एक, शान मार्च, 21 गंधूपर दो चौकी और एक चौकी औशाँ पी ओडव गधलत 212, माकर जेक श्भयान हारपर, एरुन फींस, 12 गंधूपर दो चौकी और दो चौकी और दे शाट, मैथूर क्रिस्ट्दी, ह्ट्राक- पाइट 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 एक सो पचास की योग पे विल अस्ट लैंड के रूप में गिरा था दोस्तों बादगरे पाटनर्सिप की तो पाइट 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 फ्रडों का टार्गेट जो है वो Melbourne डेडिकेट्स के टीम कहीं ने कहीं Brisbane Heat की टीम को देती हुए दिखाय दी है तो आपको क्या लेगा दोस्तों क्या Brisbane Heat की टीम इस टार्गेट को चेस कर पाणे में सफल हो पाई गया नहीं कोवेंस भॉक्स में अपने rode जो है वो देना ना भूलेगा और चैनल पी दोस्तों नहीं Chill को सब्सक्राइब करना और वीडियो को दोस्तों लाइक करना ना भूलेगा दोस्तों मुकाबला जो है अश्कार बहुत-बहुत स्वाधत करता हूँ मैं अनिके दुश्मामी फिर एक बार अपने यूट्यूब चैनल पे दोस्तों तो मेलबॉन डेनिगेट्स और ब्रिस्पेन हीट के दर्मियान खेला जा रहा बिग बैस लिग तो हजार बाइस तेज के मैस नंबर नॉकाउट में टॉस हो है हाला के जीता था ब्रिस्पेन हीट के टीम ने और पहले गन बाजी करने का फैसला किया था मैलबॉन डेनिगेट्स के टीम को पहले बल्ले बाजी करने के और निर्धारित 20 ओपरो में Melbourne Renegades की टीम ने 162 रन बना ली है 163 रनों का टार्केट जो है वो Melbourne Renegades की टीम जो है वो Brisbane Heat की टीम को देती हुई दिखाई दिया दो बात करें Melbourne Renegades की टीम की बल्ले पाजी की तो Melbourne Renegades की तीम के दरब से Sean Mars ने संदार 9 गंदो पर 9 चोकी और 2 गंदो पर flight 2 गंदो पर 11 Martins Gapkill 2 गंदो पर Astron Mars 21 गंदो पर 2 चोकी और 1 चोकी बwerkर चोकी बदम अारव mismos माकच्जागा Gurashvyan Harper Aaron Fince 12 गंदो पर 2 चोकी 10 Matthew Crisley 18 गंदो पर 1 चोकी और 2 चोकी 1 vari well southern 10 गंदो पाजात और Jonathan well star karena 수as तो मिचल नियासिर ने ब्रिस्पेन हीट की दीम के लिए चार अफरों में तीस तीन अफरों में पैंथीज और विक्टो की पतन की बात कि जा दोस्तों तो पहला विकेट रेनिगेट की टीम काट के योग मर्टिन गटिल के रूप में गिरा था दूसरा विकेट शाम हारपर क के रूप में क्यासि चौथा विकेट मैथ्यो क्रिस्पली के रूप में 120 और आखरी विकेट 150 के योग पे विल सदरलाइन के रूप में गिरा था दोस्तों बात करें पार्टनर्शिप की तो शान मार्च और मतिन गप्टिल के विए आठ रडों की पार्टनर्शिप हुई तीसरे विकेट के लिए शान मार्च और एरोन फिन्स के बीच 15 रणों की पार्टनर्शिप हुई थी दोस्तों कोल बिलाकर 122 रण भराई है मैलबोर्न अनिकेट के टीम और 163 रणों का टार्ट चो है वो मैलबोर्न अनिकेट के टीम को देती हुई दिखाए दी है तो आपको क्या लग रहा दोस्तो क्या Brisbane Heat की टीम इस टारगेट को चेस कर पाड़े में सफल हो पाई गया नहीं कोवेंस बॉक्स में अपनी राय जो है वो देना ना भूलेगा और चैनल पर दोस्तो नहीं है चैनल को सबस्क्राइब करना और वीडियो को दोस्तो लाइक करना ना भूलेगा दोस्तो नवस्कार बहुत-बहुत स्वाकत करता हूँ मैं अनिके दुश्वामी फिड एक बार अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तो तो मैलबॉन डेनिकेट्स की टीम को पहले बल्ले बाजी करने करे और नरधारीत 20 ओपरो में मैलबॉन डेनिकेट्स की टीम ने 162 रन बना ली है 136 रनों का टार्केट जो है वो Melbourne Renegades की टीम जो है वो Brisbane Heat की टीम को देती हुई दिखाई दिया दो तो बात करें Melbourne Renegades की टीम की बल्ले पाजी की तो Melbourne Renegades की टीम की तरब से Sean Mars ने संदार नबाद 23 गंदो पर 9 चोके और 2 गगन चुम्बी चक्को की बिदला रिपन गंदो पर 82, मंटिन गब्किल 2 गंदो पर 1, Sean Mars 21 गंदो पर 2 चोके और 1 चक्को की बिदलाद 22, माकट जेगा श्व्यान हारपर, Aaron Finch 12 गंदो पर 2 चोको की बिदल 10, Matthew Chrisley 8 गंदो पर 1 चोके और 2 चक्को की बिदलाद 23, Will Sutherland 10 गंदो पर साथ और जोनाथन वेल सार गंदो पर 1 चक्को की बिदलाद 12 गंदाजी में देखा जाए, तो मिचल नियासिर ने Brisbane hit की दीम के लिए 4 अफरो में 33 रंदे कर 2 विकेट, एक्स ब्रैटलेंड ने 4 अफरो में 34 रंदे कर 3 विकेट, स्पांसर जॉन्सन ने 4 अफरो में 30, जैंस ब्रैजले 3 अफरो में 35, मैथू कोहनमें 4 अफरो में 45 और मैट फ्रैंसो ने 1 अफरो में 8 रंद करस किये, और विक्टो की पतन की बात किजा दोस्तों, तो पहला विके 150 के योग पे विल सदरलेंड के रूप में गिना था, दोस्तों, बात करें पार्टनर्शिप की तो, शान मार्च और मतिन गप्तिल के बेट 8 रंदों की पार्टनर्शिप हुई, दूसरे विकेट के लिए शान मार्च और शाम हारपर के बेट 15 रंदों की पार्टनर्शिप प्रिस्पेन हीट की टीम को देती हुए दिखाए दी है तो आपको क्या लगए दोस्तो क्या ब्रिस्पेन हीट की टीम इस टार्गेट को चेस कर बाणे में सफल हो पाई गया नहीं कोविंस प्लक्स में अपनी राय जो है वो देना ना भुलेगा और चैनल पर दोस्तों नहीं हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को दोस्तों लाइक करना ना भुलेगा दोस्तों नवसकार बहुत बहुत स्वाकत करता हूँ मैं अनिके दुश्वामी फिर एक बार अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों तो मेल्बॉन डेनिगेट्स और ब्रिस्पेन हीट के दर्मियान खेला जा रहा बिग बैस लिग तो हजार बाइस तेज के मैस नंबर नोकाउट में टॉस जो है हाला के जीता था ब्रिस्पेन हीट के टीम ने और पहले गन बाजी करने का फैसला किया था मैल्बॉन डेनिगेट्स के टीम को पहले बल्ले बाजी करने के और निरधारित बीस ओपरो में मैल्बॉन डेनिगेट्स की टीम ने 162 रन बना ली है 163 रनों का टार्क जो है वो Melbourne Renegades की टीम जो है वो Brisbane Heat की टीम को देती हुई दिखाई दिया दो तो बात करें Melbourne Renegades की टीम की बल्ले पाजी की तो Melbourne Renegades की तीम की तरब से निर SUR जो है वही गणबाजी में देखा चाए है तो मिचल निया सिर ने ब्रिस पेन हिट की टीम के लिए चार होरों तेह तीस रंदे कर दो विए एक सब्सक्राइब कर दो पहला विएट रेणिगेट की टीम काट के योग में मटिन गप्टिल के रूप में गिरा था दूसरा विएट शाम हार्पर के रूप में 66, तीसरा विकेट एरॉन फिंज के रूप में 84 विकेट, मैथ्यो क्रिस्टली के रूप में 120 और पांचपा और आखरी विकेट, 150 के यूग पे विल असतलाइन के रूप में गिना था, दोस्तों, बात करें पार्टनर्सिप की तो, शान मार्च और म शान मार्च और विल सादरलें के विए 29 और आखरी में 6 विकेट के लिए शान मार्च और जुनाथन विल्स के विए 4 गंदो पर 12 रनों की पार्टनर्सिप होई थी, दोस्तों, कोल बलाकर 162 तन दराई है मेलबोर्न एनिकेट्स के टीम, और 163 फ्रटों का टार्गेट जो ह वो मेलबोर्न एनिकेट्स के टीम, कहीं ने कहीं, ब्रिस्पेन लिएट की टीम को देती हुए दिखाय दी है, तो आपको क्या लेगा दोस्तों क्या ब्रिस्पेन हीट की टीम इस टार्गेट को चेस कर पाने में सफ़ल हो पाई गया नहीं, कोवेंस ब्लोक्स में अपनी खेला जा रहा बिग बैस लिग तो हजार बाइस तेज के मैस नंबर नॉक आउट में टॉस जो है हाला के जीता था ब्रिस्पेन हीट की टीम ने और पहले गन बाजी करने का फैसला किया था अमंत्र दिया था Melbourne Renegades की टीम को पहले बल्ले बाजी करने करे और निर्धारित 20 ओपरो में Melbourne Renegades की टीम ने 162 रन बना ली है 63 रनों का टार्केट जो है वो Melbourne Renegades की टीम जो है वो Brisbane Heat की टीम को देती हुई दिखाई दिया दो बात करें, Melbourne Renegades की तीम की बल्ले पाजी की, तो Melbourne Renegades की तीम की तरब से, Sean Mars ने संदार, नबाद द तरिपन गेंदो पर नो चोके और दो गगन चुम्बी चक्कों की बदलत, तरिपन गेंदो पर बरासी, मंटिन गब्किल दो गेंदो पर एक, Sean Mars एक तिस गेंदो पर दो चोके गेंदो पर दो चोके और दो चोके और दो चक्कों की बदलत, वेल सादर लेंड दस गेंदो पर चाहत और जॉनाथन वेल सार गेंदो पर एक चक्कों की बदलत, बार दर नबराए, वही गनबाजी में देखा जाए, तो मिचल ने आसिर ने Brisbane hit की डीम के लिए, चार अपर आट रंड कलस किये और विक्ट्टो की पतन की बात के जा दोस्तो तो पहला बिकेट रैनिगेर्स की टीम कार्ट के योग में अटिन गप्यूट के रूप में गिणा था दूसरा बिकेट शायम हारपर के रूप में ची के सथ्ष तीसरा बिकेट केलिए शान मार्स और श्याम हारपर के बीच और ठावन रनों के संदार पार्टरसिप हुई तीसरे विकेट केलिए शान मार्स और एर्ओन फिंस के बीच, 15 रनों की पार्टरसिप हुई थी तोस्तों तो आपको क्या लेग रहा दोस्तों क्या ब्रिस्पेन हीट की टीम इस टार्गेट को चेस कर पाणे में सफल हो पाई गया नहीं कोवेंस बॉक्स में अपनी राय जो है वो देना ना भूलेगा और चैनल पे दोस्तों नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को दोस्तों लाइक करना ना भूलेगा दोस्तों नवस्कार बहुत-बहुत स्वाकत करता हूँ मैं अनिके दवस्वामी फिड एक बार अपने यूट्यूब चैनल पे दोस्तों मैं मैलबॉन रेनिकेट्स की टीम ने 162 रन बना ली है 166 रनों का टार्केट जो है मैलबॉन रेनिकेट्स की टीम जो है ब्रिस्पन हीट की टीम को देती हुई दिखाई दिया दो बात करें मैलबॉन रेनिकेट्स की टीम की बल्ले पाजी की तो Melbourne Renegades की तीम के तरब से Sean Mars ने संदार नबाद द त्रिपन गेंदो पर नो चोके और दो गगन चुम्बी चक्को की बदलत त्रिपन गेंदो पर बरासी मंटिन गब्किल दो गेंदो पर एक Sean Mars 21 गेंदो पर दो चोके और एक चक्को की बदलत 22 Mark Zagashvian Harper Aaron Finch 12 गेंदो पर दो चोको की बदलत Matthew Chrisley 8 गेंदो पर एक चोके और दो चक्को की बदलत 22 Will Sutherland 10 गेंदो पर साथ और Jonathan Will चार गेंदो पर एक चक्को की बदलत 22 वहीं गेंदाजी में देखा जाए तो Mitchell Niasir ने Brisbane hit की दीम के लिए चार अफरों में 33 गेंदो बिकेट एक स्पांसर जॉंसर जॉंसन ने चार अफरों में 33 Matthew Cohenman 4 गेंदो और Matt Franson ने एक उफरों में 8 गेंदो और विक्टो की पतन की बात के जाए दोस्तों तो पहला बिकेट रनिगेट्स की टीम कार्ट के योग में मर्टिन गप्तिल के रूप में गिरा था दूसरा बिकेट शाम हारपर के रूप में 66 तीसरा बिकेट एरोन फिंच के रूप में 84 बिकेट Matthew Crispy के रूप में 12 और पांचपा और आखरी बिकेट 150 के योग पे विल सदरलाइन के रूप में गिरा था दोस्तों बादगरे पार्टनर्सिप की तो शान मार्च और मटिन गप्तिल के रूप में 8 रणों की पार्टनर्सिप होई दूसरे बिकेट के लिए शान मार्च और शाम हारपर के बीच और ठावन रनों के संदार पार्टनर सीप हुई तीसरे बिकेट के लिए शान मार्च और एरोन फिंच के बीच 15 रनों की पार्टनर सीप हुई थी तोस्तों कुल बिलाकर 162 रनों का टार्टनर सीप के टीम को देती हुई दिखाए दी है तो आपको क्या लगरा दोस्तों क्या ब्रिस्पेन हीट की टीम इस टार्गेट को चेस कर पाड़े में सफल हो पाई गया नहीं कोविंस ब्लक्स में अपनी रवाय जो है वो देना ना भुलेगा और चैनल पे दोस्तों नहीं हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को दोस्तों लाइक करना ना भुलेगा दोस्तों नवसकार बहुत बहुत स्वाकत करता हूँ मैं अनिके दुबस्वामी फिर एक बार अपने यूट्यूब चैनल पे दोस्तों तो मेल्मोन एनिगेट्स और तो देखा जाए दो तो यहां पर रिस्पेंट के दरम्यान खेलाता रहाँ आप दिखाई दरहें और देखना होग तो सुनात रहेंगे जबी चैनल और सकेंट को देखा बल्ले बात हलके हाँ तो खेला है रंज हवल लने का कोई मौका नहीं था और कहीं न कहीं अभी भी देखा जाए तो एक गंदो का खेल हो चुका है और जीरो है स्कोर बिना कोई बिकेट के दोस्तों तो अभी भी देख गंद करने के लिए फिर एक बार गंद बात तोड़ना स्टार्ट के अच्छी गंद थी और इस गंद को देखा बल्ले बात ने और फिर एक बार सुरा चात्मकंदाशे खेला है रंज हवल लने का कोई मौका नहीं था दोस्तों तो दो गंदो का खेल हो चुका है जीरो है स् कि अच्छानल को सब्सक्राइब रोगे लुट्भ के लिए पाज रश्मान ख्वाचा गेन गई बाउंट लाइन के बाहर चार रणों के लिए फैडल स्विप किया था इस खेंद को और खेंद जो है वो चले गई बाउंट लाइन के बाहर चार रणों के लिए और चौके के साथ ही चार हो चुके है स्कोर तीनगिंदों का खेल हो चुका है ब्रिस्पैन हीट बहुत ही लासवाब अबल्ले बाच जिए यहाँ पर करती हैं जितनी तीनगिंदों का खेल हो चुका है चार है स्कोर दोस्तों बीना कोई बिकेट के और अभी भी देखाजा आए जहां से ये दोनों ही बल्ले बाद जो है वो किदरी तेजी के साथ रणों की गती को बढ़ाती हो दिखाई देते हैं और कौन सी टीम आखिरकार आज के समैच को जित्पाने में सफल हो पाती है तो चैनल पर दोस्तो नहीं है चैनल को सबस्क्राइब जरू कर लजए prediction लाइक खने साथ चैनल के इस recur पहले देखितली जो है कौन से टीम इस मैच को जित्थी है अब भी देखना दिल चस्पोगा तो जरू कर आए चैनल को दोस्तो सबस्क्राइब नहीं किया दोस्तो जगा वीडियो को लाइक नहीं किया दो तो वीडियो को लाइक ज़रो करेंगे लिए पिर एक बार सके इनको देखा बलने बाद सुराच साथ प्रकंदाश रखेला रंजभा लने का कोई मौकर नहीं बहुत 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 धन्यवाद आप से मित्रों का लगातार हमारे साथ लिए एक शांदार मकाबला जांदार मकाबला होता हुआ नजर आ रहा है देखते हैं कौन सी टीम इस मकाबले को जीत कर यहां पर आगे की और जाती है मैलवन वर्सिस ब्रिस्बन की टीम के बीच खेला जा रहा है जा मकाबला पांच गेंदे हो चुकिया आट रंड बने है बिना किसी नुकसान के प्रिस्बन की टीम की अच्छी शुरुबात आज के दिन इस क्रिकेट के मकाबले में आप तभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवादा आप तभी लोग दूड़े रहिएगा इसी प्रकार से अपना क्यार देते रहिएगा मैं अगर वीडियो को ला बन चुके आउबर की आखरी गेन लांगाउंट की और खिला था बल्ले बाद ने एक रन और मिल जाएगा इस गेन पर भी जी हाँ एक रन के साथ यहां पर स्कोर आगे की और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जीती है और सी इसमे ल और जाती है और दने बाद एक और समाप्त हो चुका है नो रन बने है यह नो रन बन चुके है एक और की समापती के बाद एक और की समापती के बाद यहां पर नो रन बन चुके हैं जानदार यह मुकाबला जानदार यह मुकाबला देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जीद आगे की और बढ़ती है आप सभी लोग अपना प्यार देते रहिएगा वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को भी एक लाइक करते चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो चैनल को सब्सक्राइब करते दूसरे ओबर की शुरुबात होने वाली है तो देखते हैं द आपको सबसे पहले प्रवाइड करते रहें सी यूट्यूब चैनल के माधन से जिसका नाम है एजी स्पोर्स तो बहुत बहुत दने बाद आप सभी लोगों का मित्रों का लगातार अपने हमारे साथ बने रहने के लिए दूसर अबर की पहली गें थी और शांधार गें थी अगली गेंथी ओबर की अगली गेंथ उस्मान ख्वाजा के लिए पूरी जगा बनाई आउकसाइड डियॉफ गेंथी इस गेंथ पर बड़ा शॉर्ट केला और चोके में तबदीर किया इस गेंथ को जी यहां बड़ा शॉर्ट केले में कामिया बल्लेबाद और बड़े लोगों का बहुत बहुत दन्यवाद इसी तरीक से बने रहेगा चैनल को सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को भी एक लाइक करते हैं अगली गेंद के लिए त्यार वर्कार से बने रहने के लिए अगली गेंद प्ले तियार ओवर की चोथी गेंद बल्ले बाद रहेंगे तियार गेंद बाद रहेंगे तियार अगली गेंद का सामना करने के लिए क्या बल्ले बाज बड़ा शॉर्ट खेज दे हुए नजर आएंगे देखते हैं क्या होता अगली गेंट पर ओवर की चोथी गेंट बल्ले बाज के लिए राइट आम मरीम फास्ट गेंद बाज मोड़ी आये हैं अच्छी गेंद बाज ही करवाते हैं अगली गेंद देखते हैं सामना करेंगे ब्राउन देखते हैं क्या करते हैं अगली गेंद शाधार गेंद थी इस बार बल्ले बाज को कुछ समझ नहीं आय किस तना से इस गेंद्टों खेलें और यек तक बल्ले बाज इस गेंद्टों खेलने की कोशिश भी करते गेंद्ट सीधा वी कटकीपर के हातों में चली गई और दौट दौर्ट गेंट, एक दृशमलब, चार गेंद्टों खिसमापती, चोदा रन बन चुके हैं, चोदा रन इस तार देखने को मिलेका हमें देखते हैं टार्वर अब में पर क्या रहे गता है अग्त ये अगर कर स्ट्रेट डाउन के वहा चार अच्छा उपस्दयार चेसे चर्ल सर दीज कि ऑल गन दराउ cheme अच्छे शॉट लगातार लगाते रहना होगा इन डोनों बल्यवाजों को अगर मुकाबले को जीतना चाहती है जे टीम जिसका नाम है ब्रिस्बन हीट देखते हैं अगली गेंद के लिए त्यार ओबर की आखरी गेंद एक देशमलब पांच गेंद होई या और की अगली ग यह मुकाबला शांदार होता हुआ लाजवाब होता हुआ रोमान चक होता हुआ देखने हैं कौनसी टीम इस मुकाबले को जीत आगे की और बढ़ती है आप सभी लोग अपना ब्यार इसी परकार से बनाए रखिएगा प्रिस्बन हीट वर्सिस मेलबन रेनिगेट्स के इस स्पोर्स के यूट्यू चैनल के मात धंसे मैं आप सभी लोगों काता है दिल से धन्यावाद करता हूं मैं जाइन करने के लिए अगर अभी तक जाइन नहीं किया तो जाइन करने वीडियो को लाइक करने और जुड़े रहे हैं हमारे साथ इसी परकार से दो बरों किसमापत अच्छा रण बन चुके हैं अभी तक कर बात करें तो अगली गेंद और तीस रवर की पहली गेंद इसमाल ख्वाजा के लिए जए गेंद थी अच्छी गेंद नहीं थी पैट्स की और गेंद इस गेंद को दखेल दिया और गेंज चली गे बांजरी लाइन के बाहरे दिखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का हाला आप सभी लोग अपना प्यारी सी परकार से बनाए रखिएगा वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अगली गेंद के लिए त्यार रहेंगे और की दूस्टी गेंद के लिए जा करेंगे अगली गे अच्छा मुकाबला शांदार ये मुकाबला वीडियो को लाइक करें साथी में चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया ताकि आने वाले मैचिस के अब्डेट हम आपके लिए लेकर आते रहें इसी यूट्व चैनल के मार्धन से जिसका नाम है जी स्पोर् अच्छी द्वाजी लगातार करवाते रहें न होगाчи अगर मुकाबले को जीतना चाहती है जचेम येम मुकाबला में लगातार देखने को मिल रहा है देखते हैं कूंसी त्रिश मुकाबले को जीत पाती है दोद्चमलब तीन गेदे हो चूपी है इस मुकाबले में तेई स्रंड बने हैं तेई स्रंड दे चुके हैं और कोई विकेट नहीं जटका अभी तक बात करें तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ ख्यट करवानी होगी इन दो नो विलेजों के ओपर देखें दिया नहीं जटक बनाई रखने में तो होगो कामयाब रहते हैं और की यहां पर चार गेंद हो चुकी हैं चार गेंदे हो चुकी है इस ओवर की आप सब मित्रों का मैं तहीं दिल से दन्यवाद करता हूं अगर वीडियो को लाइक नहीं करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें अगली गेंद और इसी रुकावट खेल में फिल्डिंग में बदलाब किया जा जा रहा है जुड़ेंगेगा तब टॉट की जा रही है धीरे धीरे प्रैश्यवर बहुता है जैसे जैसे डॉट गेंदे होती ही जा रही है प्रिश्मन हीट अगली ओवर की, टीस्टे ओवर की, आखरी गेंद रहेगी, आखरी गेंद के लिए त्यार आखरी गेंद जॉसन ब्राउन के लिए अच्छी गेंद थी, भी बिल्कुल, बल्लेबाज ने अच्छा शॉट खेला, ता कावर्स के ऊपर से खेलने की कोशिश की थी बलेवाजने पर कामया भी नहीं मिली यह इसी था फिल्डर के हाथों में और तीसरा उबर भी हुआ इसी के साथ समापत हो गया है इस मुकाबले का अब टेस्ट बने हैं प्रैशर में आती जा रही है यह टीम जियां बिकेट गिर गया एक आदा तो पूरी तरह से मुकाब में चैनला को सब्सक्राइब ने किया क्या तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक ने किया यह टीम के दवरा अभी तक तक इस मुकाबले की बात करें तो एक शांदार मुकाबला चला है क्urousी टीम मुकाबले को जीत पाती है यह देखते है आगसFit window गो का बह लिए यहां पर बहुत खतरो चावित हो सकती है जह दोनों बल्ले बाजों के लिए तीमिल वेगए त्सब्स करें तो इस मुकाबले का अभी तक अच्छा चल्रहा है जे मुकाबला शानधार ज्यारा चल रहा है यहां पर फिर से अच्छी गेंड फिर से गेंड को खेला कट किया था इस गेंड को पर गेंड सीधा फिल्डर के हाथों में चली गई रन लेने का कोई मौका नहीं हर गेंड हर डॉट गेंड के साथ दीरे दीरे प्रैशर और बढ़ेगा देखने हैं आप सो भी लोग मारे टे अच्छी गेंड बहुत बहुत धन्यवाद आप समित्रों का लगातार बने रहने के लिए जीए हां बहुत बहुत धन्यवाद काफी सारी मुकाबले आपकी तरफ आ रहे हैं अगली गेंड यहां पर तीसरी गेंड इस भर बल्ले बाज ने नहीं बख्षा इस गेंड को जी काफी खूब सुरे शॉर्ट खेला वल्लेवाज ने इस गेंद पर और इसी के साथ एक और गेंद हो चुकी है स्मुकाबले की 27 रंड बने हैं प्रिस्बन हीट की टीम के द्वारा तीन देशंबर तीन अब रोक्षिस माफ्ती के बाद भी ना किसी नुक्सान के आप सभी लोगों का मैं तहीं दिल से धन्यवाद करता हूँ मारे साथ लगातार बने रेने के लिए अगर अभी तक वीडियो को लाइक ने किया तो वीडियो को भी एक लाइक कर ले चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को भी एक सब्सक्राइब करते हैं अगली के हैं यहां प्रवल्लेबास के लिए मूडी की अच्छी गेंद टपाकाने के बाद बिल्कुल 90 डिग्री पर नहीं इस पार सीधी रह गई यहां प्रवल्लेबास के बाद कोई मौका नहीं रन लेने का लगाता डॉट पे डॉट के इंदे होती जा रही हैं देखते हैं इस मुकाब यहां पर अच्छी गेंदि व्राउंड के लिए माफ की शुमान खाजा थे उस्मान खाजा काफी स्ट्रगल कर रहे हैं तो अच्छी वैले बाजी लगातार करेंगे उनके पास वो कला है कि वो अच्छी वैले बाजी लगातार करते रहें पर यहां पर ब्राउन को भी थोड़ा बहुत साथ देना होगा डाट गेंदे कम से कम खेली होगी अगर इस मुकाबले को जीतने की चाहरती है जी टीम जिसका नाफ है बिस्पन हीड अगली गेंड ओर की चोती गेंड पावर प्लेड की रहेगी आखली गेंड अच्छी गेंद के साथ ही एक और अबर समाप्ट हुआ लगातार मुकाबला रोमान चब शांदार रुला जबाब होता हुआ हमें नजर आ रहा है देखते हैं कौंसी टीम इस मुकाबले को जीत पाती है आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा अपना प्यार देते रहिए चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को भी एक सब्सक्राइब कर दें विडियों के साथ बने रहिए गा ताकि आने वाले मैचिस की लाइक स्ट्रीमिंग हम आपको प्रवाइड करते रहें इसी यूट्यूब चैनल के माधदिन से इसका नाम है जी स्पोर्स बहुत ब दने वाले मैचिस की लगाता लाइक स्ट्रीमिंग हम आपको प्रवाइड करते रहें इसी यूट्यूब चैनल के माधदिन से बहुत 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 दन्यवाद आप सब्सक्राइब करता हूँ आप हमारा जितना साथ ए रहे हैं इस चैनल को इतना सपोर्ट कर रहे ह हैं तो आपको बहुत बहुत दन्यवाद चार दशमल वे गेंद अगली गेंद विल्स अदर लेंड की पट की हुई गेंथी अपील की है यहापर कैच बिहाइंड की क्या बाइट की उमली खड़ी होगी ची नहीं पाइस ने नाट आउट का डिजीजन दिया काफी करीबी म कामला था हम पाइच ने नाट आउट गिया और रब्यू भी नहीं ले रही हैं अगर आप इतने ही शूर है तो रब्यू ले सकते हैं पर इन्हों ने रब्यू लेने का फैसला नहीं किया जिसके खारे निक और गेंद वह चुकी है अच्छा मुकाबला ला जबाब जबाब को मिल सकते हैं और कुछ पैसे ही मुकाबले हमें लगातार देखने को मिल रही है तो इसी तरीके से अपना प्यार देते रहिए गा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक वीडियो को लाइक भी करन कि यहां पर बात करें तो बिना किसी नुक्सान के बात करें तो इस मुकाबले की अगली गेंद ब्राउन के लिए जे गेंदी आगे बढ़कर शॉट केला ब्राउन ने विल से दे लैंड के विल कुल सर से गेंद उपर से टिकल गई बहुत बड़ा च्छका जियां बहुत कि बंड्वाजी करते रहे तो यह इंक मुकाबला जल्दी मुझे लगता है कि जीतने में कामियाप हो सकती है जिस्का नाम है प्रिस्ट वनहीं अब जो पर जितने शर्ट कम कहें हैं मुस्मान खाजा की बल्लेबाजी के लिए इतने कम है कि आप बल्लेबाजी कर रहे हैं आज के सीजन में पिछले मुकाबलों से टैस्ट मुकाबले हो जाए टी-टोंटी जो भी मुकाबला इनको मिलता है उसमें अच्छा का सा परफॉर् में अच्छे बल्लेबाज बल्लेबाजी करें और आपकी टीम को खत्रे से वहार निकालें तो देखते हैं कि अब कैसे टीम को पिछला मुकाबला इन बाग कर एक रन और चुडा लिए दीरे जहां पर मुकावला अच्छा हो रहा है शांदार हो रहा है अच्छा हो रहा है रूमान्च चुक हो रहा है आप सभी लोग अपना प्यार इसी परकार से हमें प्रोवाइट करते हीएगा चैनल उसस्क्राइब ने कि तो चैनल को भी सस से करते हैं बल्ले बाजी गेंद बाजी मापकी देगा बल्ले बाजी तो ठीक ठाक की ती इनों ने अच्छी खासी बल्ले बाजी की थी आज के दिन अगली गेंद बल्ले बाजी हैं त्यार गेंद बाजी हैं त्यार अगली गेंद के लिए चार देशम्डब चार गेंद हो च चक बनाना है इस मुकाबले को तो अच्छी गेंदवाजी करवानी होगी यह बहुत गंदी गेंदवाजी हो रही है समय बहुत रन बढ़ चुके हैं आपको और विकट भी आपने कोई नहीं लिया है विकट भी नहीं लिया और यहाँ पर अगर आप एक्स्ट्रा में रन देत फैस गेंद पर और गेंद चलीके सीदा प्रिल्लर के हाथों मियुमात र करेंगे जी नहीं बिल्कुल सीदी के अंत ही बहुत स्लोर वान गेंद का इस्तमाल कर रहे हैं के साथ एक और गेंद हो चुकिया स्मोग और की और की वी समापती लगातार मुकाबला शांदार रोमान चक एक दम कड़ा मुकाबला दोनों टीमों के लिए जो भी टीम इस मुका जो टीम चू बीट है सीजन पिछले कुछ सीजनों से पर्थ कोचर का डामीनेशन देखने को मिला है हमें किया सीजन भी ट्यापर स्वार्चर की टीम जो फाइनल में पहुंच चुकी है वो टीम यहां पर इस वार भी इस मुकाब इस सीरीज को अपने नाम करने में कामयाब मिलता है और मारे टेली ग्राम के साथ जूज़ जाई का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, बहुंपर हम आपको ड्रीम टीम प्रोवाइट करते हैं, पिछले कुछ मुकाबलों से, मारे टीम ट्रीम से, काफी जाए लोगों ने काफी सारे इनाम जीते हैं, और हम खड़े और की सुर्वात होचके चटवर की पहली गेंट पर वाले बाजे चैजित अच्छा चेला था और इसी चाठ के साथ एक और एक मकाबला शान ता यह मकाबला लगा था हुए— को मिल रहा है कौन सी टीमिस में मेरे कामयाब रहेगी देखते हैं आप तो भी लोग अपना प्यार इसी प्रकार से देते रहिए का चैनल को सिल्स्काइब करते रही याग्ड करते रहीगा अगर अभी तक नहीं किया अने बहले मैं जिसकी लैब भी आ रहा है अगर इसी तरीके से मकाबला होता रहा तो देखने वाड़ी बात रहेगी कौन सी की जीते की एकली गेंट यागे बढ़कर शॉट के लाफाद है मस्कीस गेंट पर बल्ले बाद ने गेंद फिल्डर ने कैट को ड्रॉप कर दिया है क्या यहां पर यह क्या कर दि की गेंट के साथ मुकाबला अच्छा होता हुआ शांदार होता हुआ देखने वाली बाद कौन सी टीम इस मुकाबले को जीत सी जिसमें लीड बनाने में काम्याव रहती है आप सभी लोग अपना प्यारी सी प्रकार से लगातार हमें अरी यूट्री चन को देते रहेगा अ मुकाबला जीतने में जादा परिशानी होगी नहीं इस टीम को अगली गेंटी अच्छी गेंटी जहां पर बल्ले बाद ने और इस को पैट्स क्यों गेंट को दकेद या पाउंट इन क्यों जाती गेंट पर जी नहीं फिल्ट टेपी वाटफोर्स को लाइकी और एक पिल् करें इसी यूट्यू चैनल के मादिम से जिसका नाम है एजी स्पोर्स एजी स्पोर्स के यूट्यू चैनल के मादिम से हम आपको सुभी को धन्यवाद करते हैं आप सभी लोग हमारे साथ चुड़े रहिएगा साथ ही साथ वीडियो को भी लाइक करते रहिएगा चैनल को स बहुत बहुत दने बाद आप सभी मित्रों का लगाता रंबारे साहथ बने रहेने के लिए आप लोग उमारा प्यार इसीत्रीकाइस से देते रहिए पिञेए आप सभी लोगों ने अभी तक हमारा साथ नहीं निभाया है अब सभी लोग अमारे साथ चुड़ सकते हैं हम आपको इस्ट्रीमिंग की अपने टेलीग्राम के साथ तो हमारे साथ जुन्ना न भूलिएगा वीडियो को इसाथ बने रहिएगा चैनल को सस्क्राइब करते हैं चटे अबर की दूसरी गेंथी अब दीरे दीरे प्रेशर बढ़ता जा रहा है इन बल्ले बाजों के अपर प्रेशर बढ़ता जा रहा है जैसे जैसे मुकाबला रोमान्चक हो रहा है दीरे दीरे इन दोनों बल्ले बाजों के अपर प्रेशर बढ़ रहा है ओ ओ ओ ओ लगातार प्रैशर बढ़ता जा रहा है इन दोनों बल्ले बाजों के ओपर देखने वाली बात कीजे प्रैशर कब तक नाए रखने में जो दोनों बल्ले बाज कामियाब रहेंगे अगली गैंद के लिए त्यारोबर की दूसरी गैंद थी और यहां पर बात कर ली जाए एक और बार यहां पर एक और गैंद हो चुकी है जहां पर लगातार खुब चुरुत मुकावला हमें देखने को मिल रहा है इन दोनों टीमों के तवरा देखने हैं कौँछी तीम उस मुकावले को जीत पाती है अब सभी लोग गवगा बहुत बहुत चार रनों के लिए अच्छी बल्यवाजी शांदार ये बल्यवाजी लाचवाब ये बल्यवाजी हमें इन दोनों बल्यवाजों के द्वारा देखने को मिल रही है अगर चल्दी से चल्दी इन दोनों का विकट नहीं लिया इन दोनों बल्यवाजों ने तो मुकावला जह पर विकेट नहीं लेंगे जे दोनों बल्लेवाज तो प्रैस्चर बहुत हो जाएगा इन दोनों बल्लेवाज ओपर और प्रैस्चर में कभी-कभी जहां पर बल्लेवाज अब गलतियां कर देता है तो देखने वाली बात होगे अगली गेंद हावा में शौर्ट छे रन के ल मकाबले को आप सभी लोग जुड़े रहीएगा हमारे साथ जुड़े रहीएगा क्यूंकि मुकाबला रोमांचक हो रहा है शानदार हो रहा है और रोमांचक और शानदार मुकाबले की लाइब स्ट्रीमिंग आपको देखने को मिले रही है सिर्फ हमारे यूट्यूट चै लाकर दिया पूरी की पूरा आठा नहीं पूरा आठा इक्राव कर दिया जे क्या कर दिया तुमने जी हाँ मल्ले वाजने मोगागवाद ही या इसीके साथ एक और जाएगा साथी में विडियो को एक एक लाइक ठोके जाएगा ताकि हमें आप मोटिवेशन मिलता रहे कि हम आपके लिए खुछ अच्छा काम कर रहे हैं और आपके लिए लगाता रहा है और भी एच्छी लाइफ स्ट्रीमिंगां परवाइड कर रहे हैं इस चैनल के साथ अच्छा मुकावला फहाद अंध उल्गें लीए बाजट को कामियाब एक और उन्होंट के जहां पर बात करें तो अकॉम पदम व Pan में उस चूरत लगाता है ने लोगातार एक नग्यानगां दौने बद्वाजियों के दवरा हां देखने को मिल रही है देखने वाली बात होगी कि उन्ची टीम इस मुकाबले को जीत पाती है अगली गेंट फाहद अहमत की अच्छी गेंथी पीछे की और गए और एक बड़ा हुत बड़ा च्छे रन बहुत बड़ा चकाप दीरे-दीरे मुकाबले में पूरी तरह से आगे डिकल चुकी है ब्र अगली गेंट अच्छी गेंट यहां पर विकट विकट गेंट बाजी देखने को मिल रही है अगर इसी तरीके से बल्ले बाजी होती रही जहां पर इन दो नो बल्ले बाजो के द्वारा तो मुकाबला जीतने में ज्यादा समय लगे का नहीं तो आप सो भी लोगो लोग हम इसी परकार से देते रहिएगा वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक वीडियो को कर देखने वाली बात की अब इस मुकाबले को कब तक की ती अगली गेंट स्टेट डाउंड चॉट केले की कोशिश्टी बल्ले बाज के दोरा बल्ले के अंदरूनी किनारे पर लगती हुए गेंट सीदा विक्ट कीपर के आतों में एक और बार रनलने का कोई मौका नहीं और एक और गेंद हो चुकी है एक और गेंद हो चुकिया इस मुकाबले की बात करें तो जहां पर अच्छा मुकाबला शांदार जे मु लगतार खुब्चूरत बल्ले वादिया में इने दोनों बल्ले वादियों पर देखने को मिलती हुई नजर आ रही है पूर्द बहुत धन्यवाद आप सब्सक्राइब का लगाता है हमारे साथ बने रहेने के लिए हमारे साथ इसी परकार से बने रहीएगा साथ ही में अपना वीडियो को लाइक करते रहीएगा चैनल को सब्सक्राइब करते रहीएगा अगर अभी तक नहीं किया ताकि है आने वाले मैचिस की आपको लाइब स्ट्रीमिंग हम प्रोवाइट करते रहे हैं यूट्व चैनल के माद्दिन से जिसका नाम है एजी स्पोर के लिए चानल को सब्सक्राइब करते रहने के लिए फिर्थ लाइक करते रहें के लिए एक्षान्दार और ये मुकाबलवा धिर्थ जब्स्याइब माई उपर टोड़ा ब्लबाग इंडर कि तुरा बहुत बहुत अन्यवाद आपका हमारे साथ चुड़ेते रहने के लिए चुड़े रहिएगा चैनल को सुस्क्राइब करते रहिएगा अगर अभी तक नहीं किया कोनों टीमें अच्छा मुकाबला देती हुई देखते हैं को सी टीम मुकाबले को जित पाती है मुकाबला काफी मुकाबले को जीत पाती है आप सभी लोग बने रहिएगा अगली गेंद अबर खिले करा रही है मुडी अबर की अगली गेंद अब ऑली गेंद थी पुलकी आज गेंद को पीछे फिल्डर मजूद अब जहां पर कुछ खास करके दिखाना होगा गिनवाजी थी और बल्ले बाजी दोनुस गिनवाजी से अच्छा कुछ खास प्रफॉर्मेंस करना होगा अगर मुकाबले को थोड़ या सा और रोमांच चक बुनाना चाहती है जिटी देखने हैं किस तरह का अंजी बहुत बहुत धन्यवाद आप समित्रों का लगातार बने लेने के लिए अपना प्यार दे दे ये गा चैनल को सब्सक्राइब करते रहे हैं युटी को लाइच कर दिया जॉन इतने अच्छी फिल्डिंग क्या कर दिया लोगों वावर प्ले का पूरा इस्तमाल कि आ शॉट कहला बूल शॉट खिला था और गेन चली के बनी कर ब Mu का बनाया था और उसकी ऊंच से मुखर पर और नहीं मार पायAy ऑफ में अगली गेहं दो और बड़ा चेरन ये शट्र को बढ़़ सके लिक गेंद एक और बार जी नहीं कार्ड को पकड़ लिया है माफ कीजिएगा काज क को पकड़ लिया है इस साथ एक और विकेट गि wiring चुका है जहां पर गेंद काफी मुंखी चली गई थी एक समय लग रहा था कि यहां पर गेंद इस एक python डलिया गया है और इस गेंट पर बाहर की और जाते हुए नज़ा रहे हैं इसी के साथ एक और पारी की समाथ ती अच्छी पारी खेली जा उसर ब्राउन ने अच्छा साथ में बाया और एक अच्छी सदी वी शुर्बात थी पर पर अपनी सदी शुरुबात को कारियों नहीं कर पाई पर अपना विक्ट कबा कर बाहर की उड़ाते हुए इसके साथ मुकाबला शानदार होता हुआ रोमान चुक होता हुआ लाजवाब होता हुआ देखते हैं कौन सी टीम मुकाबले को दीतने में काम्याब रहती है आप सो भी लोग हमारे साथ इसी परकार से बने रहिएगा अपना प्यार इसी परकार से हमें देते रहिएगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करते रहें बहुत बहुत दन्यवादा आप सब मित्रों का लगातार हमारे साथ बने रेंड़े के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते रहे हैं वीडियो को लाइक करते रहे हैं ना मैं खाली गेंड पर बिकेट लिया था मकावला रोमान चुकोच पिछली गेंड पर विकेट गिरने के साथ अगली डाउन दिला घुए एक मैंड नहीं हो जीए अगर मुकावले को आप जीतना चाहते हैं अगर थोड़ा बहुत भी जीतने की सोच आप रखते हैं तो तिन देखते हैं इस मकावले में क्या होता है या अपसे भी लोग अपना प्यारी सी प्रकार से लगाता है हमें फुर्वाकट करते हैं रूहें चैनल को सब्सक्राइब करते रहें वीडियो को लाइट करते रहें और गी अगली गेंद भल्लेवाज मैद करने के लिए डेस्ट बड़े प्लेयर है जिये अगली गेंद थर्ड मेंड की उर्गिलाइश उट लिया एक और रन बटोरा धिरे दिरे एक एक रन से स्कोर बोर्ट को आगे की और बढ़ाए आज आ रहा है छी हां एक एक रन से भुन जुरूरत नहीं है अब देखने वाली बात कीजिए बल्लेवाज अब तक बल्लेवाजी करकर इस मकाबले को अपने नाम करते हैं तो नहों टीमों के बीच खेला जा रहा है यह मकाबला शांदार होता हुआ लाजबाब होता हुआ रोमान्च होता हुआ जी यहां जो बात कर लें दूसरा मकाबला जो चल रहा है इंग्लैंड वर्सेस होट व्रीका के बीच उस मकाबले में क्या हाल है यहां पर बहुत बुरा हाल बहुत मार रहे हैं यहां पर इंग्लैंड भालों की विट्टे भी गिर रही है पर साथ साथ में पिटाए भी करते ह वे नज़रा रहे हैं अब अगला और बहुत महत्रपून इस मुकाबले का अगली गेंद अच्छी गेंद थी पीछे की और भी आकर बैक फूट की और याकर बहले बाद मानुशला मुझे ने इस गेंद को केला फिल्डर के बाद से अब तक गेंद जाती जहां पर एक रंड और बतोगा एक एक रंड के साथ मुकाबला रोमान चक अब बची हुई कुछ गेंदों पर ज्यादा रनों की जरूरत नहीं है पिछले और में जो फाहाद आमने कैश डॉप किये था अगर वो कैश पकड़ा भी जाता तो मुकाबला और ज्यादा रोमान चक हो जाता पर उ डोकनी है जहां से भिकली लेनी हैं दोनों कारें ने और अगली अच्छी एंदो देड़न पर यहां पर यहां पर रखशा पर कांना आँ है रकते हां है सेनाय क्वे फिर्टा पर रस्टंपींग करना ही है कि चोटे कज़ेंगर के यहां पर चुके किया है यहां पर這्प कि कि अ पीड़ तो की है स्ट्रnor कैश्ट कि यहां पीड पर कामिया भूंगे जा नहीं देख झान होता है अपील पर जी णा थर्ड मपार के पास पैसला जरूर इया है एक समय के लिए ठोड़े के समय के लिए फाइट के पास पैसा जरूर तिया थर्ड पार के बास रवियू लेते हुए ने जरा रहे हैं कि यह रवियू तो लिया है क्या रवियू सक्सेस्फूल होगा जहां सक्सेश्फूल आपकी करीबी मामला लगता हुआ इस समय जी नहीं जी नहीं oh yeah oh yeah यहाँ पर बाल बाल बच गए वे ख्याल से थोड़ा सा लेट कर दिया सेम आपने कोशी जरूर की थी दोनी की तरा स्टंपिंग करने की पर दोनी की तरा स्टंपिंग कर रहें पाए जी यहाँ इसके साथ एक और गेंद हो गेंद गैप में गई जरूरती पर पीछे की और फिल्डर मजूद जिसके कारण गेंद को पकड़ेगा आप इस पुकेट की पर के हाथों में प्यांके का जब तक कोई रन लेने क्रिचली की केंद ओपर तो क्रिचली को कुछ खास करके दिखाना होगा जब बलेवाज यहां पर कोई रिस्क नहीं ले रहा है तो आप थोड़ा सा गेंद को गुमाईए गुमूईए कुछ करिए यहां पर कुछ करके दिखाईए जहां पर क्यूंकि अगर आप अभी कुछ नहीं करोगे तो मुकाबला आपकी टीम लग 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 बखार जाएगी अगली गेंद क्रिचली की जाते हुए क्या इस गेंद पर विकेट आएगा देखते हैं आप सबी लोग हमारे साथ जुड़े रहीगा बास्त गेंदों पर असी रण ही चाहिए बास्त गेंदों पर सब्सक्राइब करें लाग हैं अंतिजाती वाणी लाइन की और तेजी से पर टॉम रोग बसने गेंद को पकड़ा और पापीस विकेट की प्रफातों में पैंका जब तक के लिए एक ही रण मिलेगा बल्लेवाज को नाकाउट का जे मुकाबला चलता हुआ इस मुकाबले म आप सबी लोग अपना प्यारी प्रकार से हमें लगातार प्रवाइट करते रहें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें एजी स्कोर्ट यूट्यूब चैनल को बहुत अन्यवाद आप सब में त्रोका 92 लाइक हो चुके हैं 100 लाइक के बि कितना जिन्स प्रेक के बाद कावर सच लेती है जिए टीम माप किजएगा ब्रिस्पन हीट की टीम जहां ऐसे ही बल्लेवाजी करते हैं जिए दोनों बल्लेवाज देखने वाली बात रहीगी आप सब लोग जोड़ते रहीएगा कि प्रेंस पर एकाज हमें होता होगा मैदान के ओपर पानी कुनी पीने के लिए खिलाडी त्यार हो चुक्त में फिर से कि आप जुड़ते रहिएगा हमारे साथ कि अगर अभी तक वीडियो को एक लाइक ने किया तो वीडियो को भी एक लाइक करना ना भूलिएगा आप दूर्मिट्रों का लगातार अपना प्यार आप देते रहने के लिए पूद बहुत दन्यवाद दिया मुकावला शांदार होता हुआ यह जवाब होता हुआ दिल चस्प होता हुआ जे मुकावला देखते हैं कौन सी टीम इस मुकावले को चीट आगे कि देखिए और बढ़ती है कि अब देखने वाली बात रहीगी अभी तक ये मुकाला पूरी तरीके से पकड में बनाके रखा है कि यहां पकड़ में बनाके रखाये मुकावला गली के का समय समाप्ट होता हुआ मेनेजर आ रहा है यह दोनों बल्लेवाज किस तरह से बल्लेवाजी करते हैं अब एक बचे हुए कुछ ओवर में कि अब आप लाशान दारो रोमान चकोता हुआ कि अब लिंग्स प्रेक के बाद क्या परफॉमन्स देखने को मिलता है दोनों टीमों के द्वारा देखने वाली बात इसी के साथ ड्रिंग्स प्रेक का समय समाप तर पहली के अंद करवाएंगे ड्रिंग्स प्रेक के बाद पहली के अंद अची गेंद थी बैक फूट के और पिल लिवाज ने चानी से एक रन बटो बल्लेवाज अच्छी बल्लेवाजी लगातार करते हुए नजरा रहे हैं अगर इसी तकी केसे लगातार अच्छी बल्लेवाजी करते हैं जो दोनों बल्लेवाज तो मुकाबला जीते में ज़्यादा समय लगाए का नहीं दोनों बल्लेवाज आप समित्रों का आमता है दिल से धन्यवाद करते हैं हमारे साथ लगातार बने रहने के लिए बने रहिएगा साथी में वीडियो को लाइक रिए अगली गेंट बैक फूट की और गए इस गेंट को हवा में खेला फिल्डर बाल बाल बचे बाल बाल बचे जहां पर बल्ले बाज बल्ले बाज बार बार अपनी विकेट गवाने ही बाले थे पर जी नहीं बार बार बचे इस गेंट पर बड़ा शौट खेले में नाकामिया अगली गेंद मानुसा मुचलिन के लिए गेंदी इस गेंद पर बल्लेबाज ने बड़ा शॉट खेली की कोशिश की पर ना खाने आप एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर भी धीरे धीरे मुकाबला मुकाबला रुमान चको और शांदार हो रहा है देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जीत पाती है अब भी लोग बना प्यारी सी प्रकार से में बनाए रखिएगा यूग लाई करते रहिएगा मुकाबला शांदार हो रुमान चको होता हुआ इस रारा अगली गेंद गेंद भाग की थे जिसे बाउंडी लाइन की हो और जब तक फिल्डर इस गेंद के पास बिल्कुल पहुचते ये इनको बापिस व्यांगते विकेट कीपर के हातों में एको रुमान लिने का मौकार दिये दिये यहां पर शांदार रुमान चक और लाजबाब मुकाबला बेखी को मिलता हुआ में दोनों टीना के बीच इसी तरीके से अपना प्यार बढ़ादे रखिए का अगली गेंद बल्लेवाज के लिए अच्छी गेंदी बल्लेवाज ने इस गेंद को मोड़ा विकेट कीपर के हातों में जब तक गेंद बापिस आती फिल्डर के हातों म के लिए अच्छी गेंद थी डाउन दी लाग जाती हुजी गेंद बिकेट कीपर के हातों में नहीं जाएगी धर्ड मैं के वेल्डर के बाद तो में यह गेंद बहुत बहुत दन्यवाद आप सब मित्रों का लगातार हमारे साथ बने देने के लिए अगर अभी तक वीडि करते हैं अपने यूटीग आनले में जिसका नाम है इजी स्पोर्स कर दो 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 बहुत बहुत धन्यवाद आप समय द्रोगा लगाता है हमारे साथ बने देने के लिए दुस्मान पाजा के लिए जगेंद इस गेंद पर स्ट्रेट डाउन दी ग्राउंड शॉट के लवल ले बाज ने के चली गेंद बाउंडरी लांड के बाहर चाहर रणों के लिए बहुत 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 धन्यवाद आप समय द्रोगा लगाता है हमारे साथ बने रहिए गार चैनल को सब्सक्राइब करते रहेगा वीडियो को लाइक करते रहेगा अगर अभी तक नहीं किया है तो अच्छा हम काबला अच्छी गेंद ती पहली गेंद पर भी चौका बटॉल आज के लिए ओ बहुंसर गेंद ती हलमट पे जाकर सीधा गेंद लगई तो थोड़ा साब चैक अप भी होगा इनका जी नहीं आज के दिन यहां पर केंड रिचरट्सन मुकाबले में नहीं खेल रही है तो ही मैं को हूँ मुकाबले में केंड रिचरट्सन को भी तक लग गई चैक अप होता हुआ अब यह चैक अप हो रहा है उस्मान ख़ाजा का कि कहीं गेंद हलमट पर तो नहीं लग गई है थोड़ा सा खेल में रुकावटा आ चुकी ऐसी के साथ आप सब विडियो का अब मारे साथ इसी परकार से बने रहीएगा ड्यूबर लाइक करते रहीएगा चैनल को सब्सक्राइब करते रहीएगा पाकि आने बाले मैचिस की भी लाइव स्ट्रीमिंग हम आपको प्रवाइड करते रहे हैं इसी यूट्वी चैनल के माद दिन से अचा काच बराओ अचे करिकर स्टेडियम अगली गेन विल से दर लैंड भागते हुए अच्छी गेंथी ओहो फिल्टर के सरक्यों पर से गेन चारन के लिए चली जाएगी इसे के साथ एक और बार बड़ा शॉट खेले में कामे आप क्या मुकाबला शांदार शे मुकाबला अजिल चस्वी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद तुम्हार साथ बने रेने के लिए अच्छी शॉट और पूरी तरह से पावर सर्च का इस्तमाल करते हुए जो दोन बल्ले बाज अगली गेंड बिल्स अदर लैंड की अच्छी गेंड डाउं डी ग्राउंड शॉट खेला बल्ले बाज ने की बल्ले बाज बाल बचे एक तो यहां पर बहुत जादा ही कमजोर है गेंदवाजी मेलवन रेनिगेट की जो केम रिचर्सन थे वो भी अब बाजी नहीं करवा रहे हैं तो जिसके कारण बिल्कुल ही कमजोर हो चुकी है जे गेंड बाजी जिसके कारण जहां पर थोड़ा सा मदद मिलती हुई हमें नजरा रही है बल्ले बाजी टीम को अगर यहां पर केंड रिचर्सन होते तो इस मकाबले को जीच सकती थी जहां पर मैल्बन रैनिगेट्स की टीम आवर की अगली गेंड हवा में गेंड को खेला जरूर तापर फिल्डर पीछे मजूद जिसके कारण बल्ले बाज मातर एक रन बट और पाएंगे जिसके कारण एक और गेंड होई और एक और अबर की समाब तीसके था जाता समय तक इस ख मुकाबले में कभी भी कुछ भी हो सकता है तो उस कुछ भी होने से बचना है आपको जी यहां अभी तक तो मुकाबला वान साइड़ होता हुआ नजरा रहा है हमें आप सभी लोग बने देएगा पारावर हो चुके नाइंटी एट हैसकोर फिकेट चाहिए अब एक अदा तो मुकाबला फिर से यहां पर पकड़ में आ जाएगा यहां पर यहां पर यहां पर मुकाबला काफी कड़ा होता हुआ नजरा रहा है समय तो खुद बदने बाद जुड़े रहिए का अपने हमारे साथ चैनल को सब्सक्राइब करते हैं अगली गेंट वहाद अमद का काफी बड़ा ओबर है यह पहली गेंटी बैक फूट की और गए बल्ले बाज ने शौट बड़ा खेलने की कोशिश की पर नाकामयाब रहे बल्ले फिर से बैक फूट कियो जाकर पर इस बार बल्ले बाज कामयाब अगली गेंट अगर इस गेंट पर विकेट ले लेते हैं तो मुकाबला पूरी तरीके से विकेट ले आजाए का भी नहीं ऊपर से निकल गई है जिए गेंट बिल सद लैंड गेंट के पीछे भागते हुए और यहां पर बल्ले बाज आसनानी से दो लर्न मिल जाएंगे दीरे दीरे प्रेशन में आती हुई जे टीम जिसका नाम है मैलवन रेनी गेट्स यहां विकेट चाहिए अब जहां से मैलवन रेनी गेट्स की टीम को अगर मुकाबले में जीत हासिल करनी है तो कि अगली गेंद के लिए थिया रहेंगे बहने बागले बागा अगली पत्रम चे लीएक यूरिंप की अगली बाउंस जी नहीं पिल्लर्स के सीदा हाथ हों में गेनन चली गई एक और बाय मातर दो औरन मे लेंगेम समचन पर भी कर बदने बाद आप सब मित्रों का लगातार हमारे साथ बने देने के लिए अगली गेंद बल्यबाज बैक फुट की और जाकर अच्छा शॉट के ने की कोशिश में काम्याब रहे को रन बटो रहा कि लगातार अच्छी बल्यबाजी इन तोनों बल्यबाजों के द्वारा हमें लगाते रहना होगा बहुत बढ़ा चक्का बहुत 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 जादा बढ़ा चाहिए इसी चक्के के चलते हैं यहां पर स्कोर और भी बढ़ा हो चुका मुकाबला बरोमान चक्को होने की स्कीति में पराया है देखते हैं अब कौन सी टीम जीद पाती है और चक्के ने पूरी तरीके से मुकाबले में लगाता आ गया आकर खड़ा कर दिया है जहां पर प्रिस्वन हो अब देखने बादी बात की कौन सी टीम इस मुकाबले को आने रहेगे का व्यड़ियो करते रही है चैनल को सब्सक्काब करते रही है अगर अभी तक नहीं किया थे अब एक बुदुनck को पछी रिए कर्क्राद के आफ्पों जुक्रों को Кар Schools का मी ये मुकाबला हार जाएगी मानुस्लाम उचेंड के लिए गैंथी फुल टॉस गैंथी स्ट्रेट डाउं दी ग्राउं शॉट के लाव ले बाद ले बाद लेगा रन तो एक ही मिलेगा इस गैंद पर बढ़ा शॉट के लिए की कोशिश में जुरूर थे बल्ले बाद पर काम कुछी टीम जीत पाती है इस मुकाबले को हम देखने वाली बात रहेगी कि फोड़ा सब खेर में रुकावट किंदी फिल्टिंग में बदलाग किये जा रहे हैं बार-बार आपके लेगा अगली गेंद पिले दियार उस्मान को आज आग ले गेंद रिवार शॉट के अगली गेंद अच्छी गेंद कर दिया इस गेंद को पर पीछे की और फिल्डर मजूद के कारण मात्र एक रन आएगा इस गेंद पर एक एक रन से स्कोर बोड को आगे की और लेका जा रही है जेटी आज की दिन मेलबर्न रेडिकेट्स के होम ग्राउंड पर मुझे लगता है उनको करा ली हरका सामना करना पड़ेगा और सीजन की समापती हो जाएगी उनके अब जुड़े रहीगा हमारे साथ अगली गेंद अच्छी गेंद अपील करी है काच पिहांड की यह पर पाइंट्स ने कहा जी नहीं और पापी चाहिए आप अपने मार्क की और इसके साथ एक और गेंद हो गई इस ओवर की अब सभी लोगों का मैं धन्यवाद करता हूं हमारी यूट्वी चैनल के साथ बने रहने के लिए अगली गेंद अबर की क्यास गेंद पर ब्ला शॉट अगली गेंद स्टेट डाउंड तीर की तरा सीधा शॉट पर पीछे फि करने के लिए कि देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का हाल आप भी लोग पने लिएगा इसी परकार से ना एक महत्तपून लाइक हमें देते रहिएगा चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा अंडर लाइक्स तक हमें जल्दी से जल्दी पहुंचा दिए अगली देवाज ने गेंद गैप में जुरूर है पर फिल्डर जब तक गेंद को पकड़ते हैं एक रन और बटोर आईसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग हमारे साथ ने जुड़े हैं उनका और आने वाले लोगों का जो जुड़ेंगे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा विडियो को लाइक करके जाएगा ताकि आने वाले हर मुखावले की लाइश्टेमिंग आपको मिलती रहे हमारे यूट्यूब चैनल के मार्दिम से बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मित्रों का लगातार अपना प्यार देते रहने के लिए साथी में वीडियो को भी लाइक करें वीडियो को भी लाइक करें चैनल को भी सब्सक्राइब करें प्लेयर आफ दी मैच इशान किशन पावर और सजटेकन अभी तक तो नहीं लग रहा है तीन अभी यहां पर बिकेट आ जाए तो मुकाबला रोमान चुक हो जाए पर यह वह वह विकेट आ सकता है जान नहीं देखने वाली बात रहीगी आप सभी लोग जोड़ते रहीगा अपना प्यारी सीपरकार से देते रहीए क चैनल को सब्सक्राइब करते रहीगा विल सदर्लेंड बीबील दोफ़जार बारा इस सीजन में काफी सारा अच्छा प्रफारमेंस किया अगली गेंड विल सदर्लेंड ओपर की पहली गेंड लेकराएंगे पहली गेंड फुल टॉस गेंड थी ओहो फिल्टर के सीदा हाथ आटा वेंड गेंड चली गई और रन आउट का कोई मोका नहीं था इस बार मोका बना था चोटा सा मोका पर उस मोके पर चोका नहीं लगा पाई बले बार अब भी इसाथ एक और बिंद भू चुकिया इस मुकाबले की अच्छा मुकाबला शानधार ये मुकाबला रोमानी चप्चे मुकाबला हमें देखने को मिलता हुआ पहली गेंट डॉट गेंटी अबरकी दूसरी गेंट विलसाद लैंड की अच्छी गेंटी एक और वार ओहो क्या गेंट बाजी देखने को मिल रही है डॉट पे डॉट गेंट बाजी अभी तक यहां पर देखने को मिलती हुई नजरा रही है यहां पर विल्स अदर लैंड काफी बड़ी कड़ी है इस मुकाबले को गर जीतना चाहती है जे टीम बहुत बहुत अन्यवाद आप समित्रों का यहां पर काफी खचाखच बरा हुआ जिपकर स्टेडी विल्स अदर लैंड बात चीत करते हुए अरेंड फिंच के साथ अरेंड फिंच बताते हुए कि अगर एक दो डॉट और गेंदवाद गेंद करवा दी आपने तो पूरी तरीके से प्रैशर में आ जाएगी जे टीम जिसका नाम है यहां पर बात करें तो ब्रिस्बन हिट अगली गेंद अच्छी गेंद थी दोट गेंदो हो अब गरीबी में आता नहीं प्रैशर में आता गिला हो रहा है जी हाँ जी हाँ दवाब में बड़े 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 दवाब में कुछ नहीं कर पाते हैं और वोही दवाब नजर आ रहा है हमें आज के दिन जी हाँ, वही दवाब हमें नजरा रहा है बल्ले बाज़ के उपर, क्या बल्ले बाज़ इस दवाब से बाहर निकल पाएगा जां है अगली गैन लेकर आएँगे, अगली गैन थी, जी नहीं, जगा बनाए, पुल शॉट के लाब पल्ले बाजने पर रन मात्रे मिलेगा क्या ओबर देखने को मिल रहा है क्या शानदार ओबर हमें देखने को मिल रहा है जहां पर अच्छा ओबर देखने को मिल रहा है इन दोनों टीमों के बीच खिले जा रहे इस मुकाबले की बात करें तो जे मुकाबला खिला जा रहा सीजन को हमें जल्दी से जल्दी अच्छा सीजन था ठीक ठाक पर्फॉर्मंस अभी लाड़ियों का देखने को मिला एक बड़ा रंचेस भी देखने को मिला इस सीजन अगली गेंड यहां पर पांच भी गेंड इस गेंड पर पुल शॉट केला बल्ले बादे गेंड गयाप म यहां पर थोड़ी सी कमजोर कड़ी यहां पर फिल्डिंग में नज़र आ रहे हैं अगर इसी तरीके से फिल्डिंग करेंगे तो काम नहीं चलेगा इसी के लिए आपको अच्छा पर्फॉर्मंस करना होगा आप सभी लोगों का मैंता ही दिल से धिन्यवाद करता हूं लग पर आखरी गेंद होगी ओन दी माइक एरन फिंच 116 रण पर एक विकट गिरा है और खी गेंद पर बड़ा शॉट हमें देखने को मिलेगा देखने हैं अगली गेंद पर क्या होता है अगली गेंद यहां पर अच्छी गेंदी डाउन दी लैक जे गेंद इस गेंद पर भी तो अब देखने वाली बात अब देखने वाली बात रहेगी कि कौन सी टी मुकाबले में बाजी मारती है अब यह मुकाबला 50 50 हो चुका है तो आप सभी लोग मैंरे साथे इस परकार से बने रहिए गा साथ जो मैं वीडियो को लाइक करते रहिएगा चैनल को ससक्राइ करते रहीएगा कि आने बारे मैं जिसकी लाइब स्ट्रीमिंग आपको प्रवाइड करते हैं इसी यूट्वी चैनल के मार्धिन से जिसका नाव है एजी स्पोर्स यहां खूब सुरज यह मैलबन का क्रिकेट ग्राउंड और पावर सर्च हाज बिन ठेकन जो नाव हाव यहां पर यह दो बड़े ओवर देखने को मिलेंगे हमें यहां पर मुकाबलाब आर यहां पार का हो चुका है मुकाबलाब आर यहां पार का हो चुका है यह मुकाबलाब शाहंदार होने की उमीद है देखते हैं पावर सर्च में का था पावर सर्च हाज बिन ठेकन जी जा गया और गेंद बाजी के लिए आ चुक्त में हैं टॉम रोगर्स टॉम रोगर्स को अपने काईजर की सबसे अच्छी गेंद बाजी करते नहीं होगी आज के दिन पहली गेंद लेकर भागते हुए किया पहली केंद पर बड़ा शॉट खेले में कामयाव रहेंगे पहली गेंद लेकर अपील किया जहां पर रोग वाइड गेंद दे दी हुआ होय्ष आरु prosper पर भी बंदान मिल चुका है क्या रव्यू का मामला बनेगा क्या रव्यू का मामला बनेगा कि देखते हैं क्या होता है रव्यू का मामला तो नहीं बन रहा है पहली गेंदी सोबर की वाइड गेंद के साथ क्या रव्यू लेंगे क्या रव्यू लेते हुए ने जराएंगे क्या रव्यू लेंगे देखते हैं क्या होता है इस गेंद पर कर्मागर्मी बेदान के अपर बढ़ती हुई ने जरा रही है थोड़ा सा रुकावट खेल में थोड़े समय के लिए डिया रेवीऌ ले लिया गया है इर हिंच के द्वारा हिए थे लिया है जिया है शिर बढ़ी लिया गया है यहां बड़ा शॉट खेलिकी कोशिश थी बल्लेवाज के द्वारा यहां पर क्या रवियू सुपसेस्पुल होगा सब्सक्राइब करेंगे क्या वाइड का सिगनल चेंज करेंगे अपना देखने हैं हाफी महत्रपून हो चुका है पहले वाइड गेंद क्या वापिस लेंगे कि वाइड गेंद नहीं दी जाएगी वाइड गेंद को बापी स्थीद लिया है तो लिया था और काम्यापीद देखने को में दे पों मजाक देखने को मिल रहा है मैं क्या मजाक देखने को मिल रहा है लिगेंट तॉम रोगा सोबर की दूसरी गेंट फुल टॉस गेंट स्ट्रेइड आउ दी ग्राउंड शॉट खेला खुब चुरे शॉट गेंट एजी से बाउंट वी लाइन के और भाग की और खुब चुरे शॉट था खुब चुरे शॉट केले की जुरूरती नहीं थी क्योंकि फुल टॉस गेंट एदी थी फुल टॉस गेंट पर आपने क्या करना था सिर्फ बल्ला लगाना था और वह बल्ला लगाने में बले बाच कामियाब और एक शांडार चोका देखने को मिल गया इस गेंट पर इसी के साथ एक और गेंट होई इसी के साथ आप से भी लोगों का बहुत बहुत अन्यवाद करता हूँ मैं एजी स्पोर्स के यूट्यू चैनल के माधिन से शक्की का जमिला ब्रूच की ये गेंद बाजी आप सभी लोग मायर साथ इसी तरीके से बने देजिएगा अगली गेंट टॉम रोगस ओवर की लेकर आते हुए अगली गेंद ओफिट से डाउन दी लाग ये गेंद कैज की कोशिच और कैज को पकड़ लिया यहां पर बड़ा विकेट है जे मुकाबला इदर का उदर हो जाता है जब दिनका विकेट लेने में बल्लेवाज कामयाब रहता है तो देखने वाली बात रहीगी कि बल्लेवाज ने ये विकेट लेकर क्या अपनी टीम को लगबग मैच में आगे की और कर दिया है तो आप सभी यूगो भी लाइक करते रहीएगा चैनल को भी सस्काइब बरते रहीएगा अगर अभी तक नहीं किया तो ठीया बहुत बड़ा विकेट बहुत बहुत बड़ा विकेट एक और बार गिर गया है अब इसमान फाजह पिछले कुछ मुकाबलों में अकेले दम पर अपनी टीम आप मुकाबला रोमान चुक्त हो चुका है अब देखने वाली बात नहीं कि अगले कुछ ख़गरों में ये दोनों बल्लेवाज किस तरह से बल्लेवाजी करकर मुकाबले में इदीम को आपे की और अगला बल्लेवाज आ चुका मैट ट्रैंचो मैट ट्रैंचो पे ठीक था बल्लेवाज है अच्छे खासी हिट लगा लेते हैं देखने वाली बात कि आज कि दिन किस तरह से बल्लेवाजी करते हैं आप सब लोग चुलते रहिए का इसी प्रकार से अपना प्यार देते रहे हैं अगली गेंद और टॉम रोगलस के ओबर फी लेकर आए बैट देखने को मिल रही है यहां पर इन दोनों बल्लेवाजों के दोरा देखने हैं कौंसी टीम इस मुकाबले को इतने में काम है अब रहती है अभी टक तो पूरी तरह दे डॉमिनेट किया हुआ नदरा रही है मैलमन की टीम को माध किजीए गा यहां पर पूरी तरीके से डॉ ओहो यह क्या गेंती अहिEX हमें बता दी यह चया गेंती कुछ गेंट सिरस्ट बनती है कि अब प्रफेशनल काम क्यों नहीं करते हैं जब आपको पता है कि बॉलिंग करवादी में चीर आप पर कुछ नहीं करने हैं तब भी आप वाइट बहुत फैंकते जा रहे हो जो विकेट गिरा था वो भी आप लखी थे आपको विकेट मिल गया उस गयन पर विकेट बनना बनता तो नहीं था वाई काफी गंदी गयन थी वो पर विकेट मिल गया तो आपकी गयन अच्छी होगी इसे के साथ एक और गे दो चुकी अबर की अगली गें लेकर आएंगे सामने होंगे बल्लेबाज जमान उसलाम उचेने अगली गें पुल शोट अब आमें गें दो छे रंड के लिए चली जाएगी गेंदी नहीं आप सभी लोग अपना प्यार इसी प्रकार से देते रहेएगा चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करते रहेए वीडियो को लाइक करते रहें अगली गेंदमान उसलाम उचेने की लेकर आएंगे अगली गेंद फिर से टाउन भी लाग जाएंगे दोर एक और वार वाइड का अलका सिंगनल क्या गेंदमाजी देखने को मिले क्या गंदी गेंदमाजी बन कर रहा है तो पकड़के मारना चाहिए आज्ट क्या गेंदमाजी कर वारे आप यहां पर जरूरत नहीं वाइड ख्वाजा आउट हुए गेंद पर आपको विकेट मिल जाब उसके इंद पर भी एक छक्काई लिखा था अगर अगली गेंदमाजी को खड़ा कर दिया टॉम रोगस ने ओक्या आज को क्या पकड़ पाएंगे बल्ले बाज और गुपटी ने क्याज को पकड़ा विकेट ए मुकाबले में अभी भी जान बची है रोमाच बचा है शांदार तरीके से एक और विकेट और माटिन गुपटी ने कैच को पकड़ा और माटिन तिल के इस कैच पकड़ने के साथ ही एरन फिंच जानते हैं मुकाबले में बापसी कर ली है इस मुकाबले में बापसी कर ली ह है जिस टीम का नाम है यहां पर मैलवन रेनिगेट्स बापसी हो गई है इस मकाबले में जाए हां शांदार बापसी देखने को मिलती हुई मैलवन रेनिगेट्स के द्वारा पिछले अबर में दो विकेट गिरे पावर सर्च का अबर चाहपर काम्याब रहा आदिया जी हां बहुत अच्छा मकाबला लगाता हमें देखने को मिलता जहारा है दोनों की मौके बीचे देखते हम कौन सी टीम इस मकाबले को जीत पाती है आप सब집 लोग अपना प्याल इसी परकार से देते रहेगा चैनल को सब्सक्काइब नहीं कि तो चैनल को सब्काइब करते रहेग बहुत बहुत दिने बाद आप समित्वों का लगाता है अपना प्यार इसी प्रकार से अब महारी यूचु चैन को देते रही कि अगली गेंद लेकर आते हो बेल सद लैंड ओबर की पहली गेंद ओर ओहो बिल्कुल सर के ओपर से गेंद खेल केला कैच करने का मोका था और जह ही बड़े बड़े शॉट लगाना शुरू कर दिया है इसी के साथ एक और गेंद हो चुकी है समुकाबले की पहली गेंद पर पहला बड़ा शॉट हमें देखने को मिल चुका है पहली गेंद पर पहला बड़ा शॉट आउबर की अगली गेंद लेकर आएंगे बल्ले पर तो क्या पता मौका बनता पर क्या पता से कुछ नहीं होता ना इसके साथ एक और बाल किसमापती आप सबी लोग अपना प्यार इसी प्रकार से में प्रोवाइट करते रहें इंफॉमेशन को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक वीडियो को भी लाइक करें ताकि आने वाले मैचिस की लाइफ स्ट्रिमिंग हम आपको प्रोवाइट करते रहें इस यूट्यू चनल के नादें से जिसका नाम है एजी स्पोर्ट्स बहुत बहुत दन्यवाद आ को अच्छे तरीके से खेलने में कामया रहते हैं एक और गेंद हो चुकी है इसके साथ एक और गेंद के समापती हुई जहां पर बल्ले और बल्ले और गेंद के बीचे कड़ा मुकाबला हमें लगाता है देखने को मिला है आप सो भी लोग अपना प्यारी सी प्रकार से विच्छा रहेंगे बल्ले बाज और गेंद बाज अगली गेंद फुल टॉस गेंद डाउन दी लागज यह एक दी बल्ले बाज नेजगेंद पर फुल-चॉट-के लिकी कोश्वरों हो थोड़ी सी यहां पर फ्रिल्डिंग में थोड़ी सी हिच्छ के चाहट हुई और द नहीं मिला तो मुकाबला हाँ जाएगी जेडी विकेट की जुरूरत है मुकाबले को जीतने के लिए अगली गेंद पुल शॉट केला खूप चुरा शॉट और गेंच चली गई छे रनों के लिए अब ये मुकाबला लग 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 मैलवन रेनिगेट्स के कबजे से नि पुल शॉट खेला था जहां पर बल्ले बाजने और गेंद बाउंडरी के बाहर चली गई जहां पर चोके के लिए जहां आप सभी लोगों का बहुत बहुत दिन्यवादी सित्री के से मार्चा तर लगातार बने रही के लिए चल्कु स्काइक पर तरहें वीडियो को लाइ ले लिया बल्ले वाजने और विल्स अदर लैंड एक रन आउट का मौका छोड़ते हूँ अपनी टीम के लिए इसके साथ एक और गेंद की समापती से मुकाबले की बात करें तो आप सभी लोगों का मैं तरहें देल से धन्यवाद करता हूँ मार्च साथ लगतार बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते रहे साथ ही में वीडियो को भी लाइक करते रहे अगर अब इसकत नहीं किया है ताकि आने बाले मैंचिस की लाइव श्यूमिंगम आपको प्रोवाइट करते रहे सी यूट्वी चैनल के साथ अब कुछ ही केंदे वची है कुछ ही केंदों के बाद इस मुकाबले क्या समापन हो जाएगा तब तक के लिए आप तभी लोग हमारे साथ बने रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर तरह वीडियो को लाइकन तेरे हिसास इसी मुकाबला शांतार हो रहा है रोमांट चक हो रहा है लाचबाब हो रहा है तेकने वाली बात है कुछ सी प्रीमिस मुकाबले को जीत पाती है तो लोग हमारे साथ बने रहे हैं गा कि क्या शॉट खेला है कि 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 अब दन्यवार आप्सबी लोगों का मारा साथ दिनी पहली के इंद् Pharisee पर सुफ चौर खेले में ऐक की वाहर रहा हो चो के के लिए इने जली गए ऑंजी लाइंड के वाहर किसी के साथ एक और बांजी बटोरने में बल्र कसगा मिया जी यहां मेर्बन रेनिकेट्स की टीम लगभग लगभग इस मुकाबले को हार चुकी है हार चुकी है इस मुकाबले को अब थोड़ा सा स्टेंप लगना बागी है इस मुकाबले में हार की बागी तो लगबग हार की और बढ़ रही है जे टीम अगली के लिए रन्च आक लिए रन्च बदलेबाद पीछे की और गए आगे रहे आकर बड़ा शौट के ला बलेबाद ने और इसके साथ जहांपर आसानी से बलेबाद ने दो रन चुरा लिए तीरे तीरे आप सभी लोग वडियों को भी लाइक करते रहीएगा साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करते रहीएगा ताकि आने वाले मैस्टीज की लाइव स्ट्रिविंग अपको प्रवाइड करते हैं इस यूट्व चैनल के मात दिन से जिसका नाम है एजी स्पोर्ट्स अगली गेंद पले बाद ब्रैक फूट की और जाकर बड़ा शॉट केले की कोशिश में थे जरूर परगना कामिया इसके साथ आप सभी लोगों का मैं तहीं दिल से करता हूं हमारे साथ बने लेने के लिए अगर अबी तक वीडियो को लाइक नहीं के तो वीडियो को भी लाएक करें चैनल को आपको हुआ साइब करें ताकि आने वाले मैच चीज की लाइब स्ट्रीमिंग हम आपके लिए लेकर आते रहें इस यूट्यू चैनल के मादम से जिसका नाम है एजी स्पोर्ट्स अगली गैंदर रैंच्शॉ के लिए अब ये मुकाबला लगबग लगबग जीत चुकी है जे टी तो दने बाद आप तो मित्रों का लगातार अपना प्यार देते लेने के लिए तो दने बाद बाद में तसरे की यूइस इस मुकाबले को अपने नाम करने के लिए अरण फिंच को मुकाबला अच्छा देखने को मिला पर इस मुकाबले को जीत ती ने जड़ा रही है पर इस मनीज़ की टीम इसी के साथ एक और बाला सानी से बले बाद ने भाग कर दो रन बुरे किए देरे देरे दो दो रन तिन तीन रन एक एक रन भटोरते जा रहे हैं बले बाद और जीत किये रोपनी टीम को अगरसत करते जा लिए अगली गेंद बले बाद के लिए अच्छी गेंद थी एक और बाद बले बाद ने बड़ा शॉट के लिए की कोशिश की पर नाकाम्याब रहे बले बाद जीसी के साथ एक और गेंद हुई लगातार मुकाबला रोमान्चक और शांदार और तिल चस्प होता हुआ नजर आ रहा है यह मुकाबला मुझे लगता है कि जहां पर जीतने में काम्याब रहेगी एक जिसका नाम है लगातार मारा साथ देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें विडियो को लाइक करें अगर अभी तक नहीं किया ताकि आने वाले मैचिस की लाइफ स्ट्रुमिंग हम आपके लिए लगातारी सिप्टिया अनलों के मात दिन से लेकर आते रहें इसका नाम है एजी स्पोर्ट्स खुद बहुत अन्यवाद आप से मित्रों का लगातार अपना प्यार देते लेने के लिए अगली गेंद के लिए त्यार बल्ले बार अगली गेंद अच्छी गेंदी बैक फूट के और जाकर बल्ले वाजने असानी से बल्ले वाजने इतरन बटोरा इसके साथ एक और रन हो चुका है इस गेंद पर भी कि सिंगल सिंगल से मकाबला अपनी तरफ खींचती हुई ने जरा रही है जे टीम अब ये मकाबला लग लग जीत चुकी है जे-टीम अब थोड़ा से समय के बाद आपको मकाबला समापत होता ओगा ने जरा लिए गेंद यहां पर अच्छी गेंद यहां लिक प्र शॉट लगाने की कोशिज में वह लेवाज एक ही रन मिलेगा एक और बेंद हुई इसी के साथ आप सभी लोगों का बहुत बहुत दिने बाथ लगातार अपना प्यार दे दरेने के लिए अगली गेंद के लिए तयार अगली गेंद हाव वाली गेंद इस गेंद को पूल शोट खेलना है चाहते थे बल्ले बाक कर बल्ले और गेंद के बिच कोई अगर आप लगाता होती रही तो प्रैशर में आ जाएगी जेटी आप तभी लोगों मेरे साथ लगातारी से बने रहीएगा विडियो को लाइक करते रहीएगा चैनल को सिस्क्राइब करते रहीएगा अगर अभी तक नेकी है ताकि आने वाले मैं जिसकी राइश्ट्रिम बहुत बहुत दन्यवाद आप तभी लोगों का अगली गेंथी इस गेंथ पर हॉप वाली गेंथी बड़ा शॉट केली की कोशिश करते जब तक एक रन और मोटोर अब आठ गेंदों पर तीन रन चाहिए मुकाबले को अपने नाम करने के लिए देखते हैं मुकाबला कब अब तक अपने नाम करने में कामयाब रहते हैं जब लिए बाद मुकाबले को अपने नाम करने के लिए विकेट अब एयार बिल्कुल बहुत बहुत दन्यवाद एक् willen पांच लायक सो फूथ चुके हैं बहुत दन्यवाद आपको गाविकश का मिंटर बढ़ाते रही इसे के साथ चोप सर्काइब करते रहे साथ वीडियो को लाइक करते रहे हैं अच्छा मकावला शांदार ये मुकावला दिलक्स्प उत्री शुरी की टीम जीट सबसे बनीघरिस सीजन आगे की और बढ़ रहा है अच्छी के लिवाजी कर रही है जे टीम और इसी के साथ इस मकाबले को भी जीत लिया है इस टीम ने और इसी के सात मुकाबले में श्यां दाल टीके से मुकाबले को साथ फिक्टों से और साथ गेंदे रहते मुकाबले को बरिस्मन की टीम ने जित लिया लगतार ऐची परफॉूमेंस हमें देखने को मिलती हुई अगर इसी तरीके से जहां पर मुकाबले हुए तो जहां पर काफी अच्छा सीजन होता हुआ नजर आएगा हमें इसी के साथ इस मुकाबले को जीत लिया है जिस टीम ने जिस टीम का नाम है है ब्रिजबन हीट अच्छी पर्फॉर्मेंस वनसाइड़ी इस मकाबले को जीत कर जीत चीन कर लेकर आगए हम ऐसा कह सकते हैं आप वह खार के मुझसे यहां पर जीत को चीन कर लेकर आगए है एक समय लगने लगा ता की क्या पता इस मकाबले को ना जीत पाए जे टीम पर यहां पर असानी से आखिरकार बल्ले बाजिच वाली टीम ने इस मुकाबले को जीत लिया और इसी के साथ सीरिस में काफी बड़ी पाक्रण नाली आप चुब लोग जुड़े रहिएगा साथी में दूसरी वीडियो को जान कर लें तो दूसरा मुकाबला चल रहा है हमार दूसरे यूटिव चैनल पर उसको जान करने हैं बहुत बहुत दन्यवाद आप समीत्रों का लगातार अपना प्यार देते रेने के लिए फाइनल फाइफ में चगा बनाई उपर स्कॉच इसके साथ आप सभी लोगों का बहुत बहुत दन्यवाद चुलत रहिएगा आप स अगले कुछ अगले मुकाबलों है अगले मुकाबलों है झाल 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 झाल